मॉर्निंग भाई, सुबह सुबह तो यार एनर्जी होनी चाहिए क्लास में। और कैसे आप सब? चलो कितने, चलो थोड़ी सी देर चिट चैट कर लेते। कितने बच्चे यहाँ पे फाउंडेशन के हैं? ये फाउंडेशन पास आउट कितने डायरेक्ट एंट्री वाले? हाँ नहीं, डायरेक्ट एंट्री वाले भी हैं। हाँ, सारी फाउंडेशन के। चलो जी, तो ऐसे 60-40 या 70-30 का रेशियो हमारे यहाँ पर चल रहा है। और जो फाउंडेशन वाले उनके लिए तो एक बढ़िया बात है, फाउंडेशन में आपने लॉ पढ़ा होगा तो आपके तो लॉ के बेसिक्स क्लियर है एंड हम सीधा एडवांस लेवल पर जा सकते हैं इंटर में। ये डायरेक्ट एंट्री वाले नो बोल रहे हैं, फाउंडेशन वाले नो बोल रहे हैं? फाउंडेशन वाले नो बोल रहे हैं, डायरेक्ट एंट्री वाले सोच रहे हैं क्या डायरेक्ट एंट्री वाले लॉ पढ़े वैसे कॉलेज में? मतलब लॉ सबने पढ़ रखा है यहाँ पर। मतलब सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, थोड़ा सा शायद सुना सुना सा लग रहा होगा। चलो थोड़ा, this is CA Harsh Gupta and I am going to be responsible for your paper number 2, corporate and other laws at CA intermediate level. तो मैंने इस पेपर की जिम्मेवारी आपके बिहाफ पर उठाई है and I will be completely responsible for this exam. इस पेपर की खास बात क्या होती है, जब आप अपने 12th के बाद सीए फाउंडेशन की या let's say direct entry में कॉलेज की जर्नी स्टार्ट करते हो तो लॉ के पेपर को लेकर आपकी थोड़ी सी क्यूरियोसिटी होती है कि एग्जैक्टली ये पेपर होगा क्या, क्या ये कायदे कानून होते हैं, कैसे ये सब काम करते हैं। तो आप एक क्यूरियोसिटी के साथ अपनी क्लासेस करना स्टार्ट करते हो, अपनी जर्नी स्टार्ट करते हो। बट जनरली आपकी जर्नी कहाँ से स्टार्ट हो जाती है? Offer, acceptance, agreement, contract and कहीं ना कहीं वो curiosity back of the mind में फिर हमारी क्लियर हो जाती है कि अब सोचे तो आए थे कि लॉ क्या होगा, ये सीखने को मिलेगा, बट ये सीधा जर्नी यहाँ से स्टार्ट हो रही है। फिर हम कॉन्ट्रैक्ट पर आ गए, उस प्रोसेस में हम इतने ज्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं कि फिर हम उसी प्रोसेस को तरीके से याद करने में अपना पूरा समय व्यतीत कर देते हैं। वो क्यूरियोसिटी कहीं ना कहीं हमारी back of the mind kill रह जाती है यार एग्जैक्टली ये कानून है क्या, ये कानून काम कैसे करता है। तो आज की पहली वाली क्लास है तो बहुत ज्यादा तो पढ़ाई नहीं करनी चाहिए, हल्की फुल्की क्लास होनी चाहिए। तो आज की क्लास में बहुत ज्यादा हैवी स्टडीज तो हम लोग नहीं करेंगे। आज की क्लास का सिंपल सा टारगेट रखते हैं। आज की क्लास में हम सिर्फ दो टारगेट सेट करते हैं। दो टारगेट जो हम सेट करेंगे, पहला टारगेट तो बड़ा इजी है, आप सबका एक्सपेक्टेड भी होगा, अपने पेपर के बारे में जानना ऑब्वियसली ये पेपर नंबर 2 एग्जैक्टली है क्या, इसमें हमें क्या पढ़ना है, आईसीएआई हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है जिसके बेसिस पर हम पेपर में बढ़िया स्कोर कर पाएं। एंड दूसरा थोड़ी सी बातचीत इस लॉ के रिगार्डिंग कि अगर हमारी जो क्यूरियोसिटी है कि वो क्यूरियोसिटी कैसे थी, कैसे मीट होगी, कैसे किल होगी, उसको टारगेट आज की क्लास करेगी। और आज की क्लास की सबसे बढ़िया बात क्या रहेगी, चलो पेपर से रिलेटेड जो हो तो आप सीख जाओगे, उसके अलावा हम जितना पढ़ेंगे वो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला। अब मैं पहले आपको बता देता हूँ कि आज की जो क्लास नंबर 1 है ये आपके पेपर के लिए रेलिवेंट नहीं है। शायद जितनी भी बातें आज की क्लास में हम सीखेंगे आपको अपने पेपर में उसमें से एक भी सवाल देखने को नहीं मिलेगा। बट आज की इस क्लास इस मामले में बड़ी क्रूशियल होगी कि अगर आज की क्लास आप तरीके से करते हो तो पूरी CA inter law की जर्नी, सीए फाइनल लॉ की जर्नी या सीए बनने के बाद आपकी लॉ से रिलेटेड जो भी जर्नी है उसमें ये वाली क्लास बहुत ज्यादा हेल्पफुल करने वाली है, क्योंकि आपको वो बेस क्रिएट करेगी। एंड इसी वजह से आपसे भी मेरे को एक छोटा सा ओपिनियन चाहिए। आज की पहली पहली क्लास है, स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे ओपिनियन मांग लेता हूँ। मेरे पास दो अप्रोचेज हैं। पहला, मैं ये मानकर चल सकता हूँ आपने फाउंडेशन में लॉ पढ़ा है, बेसिक्स आपके क्लियर हैं, एक ठीक ठाक लॉ की नॉलेज आप कैरी करते हो, या आपने कॉलेज में भी लॉ पढ़ा है एंड एक बेसिक नॉलेज आपके पास है, सीधा हम नेक्स्ट लेवल से अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरा, मैं मान सकता हूँ मेरे पास सामने जितना भी बच्चा बैठा है ये सारा 12th पास है, मैं मान सकता हूँ 12th पास मतलब जिंदगी में आपने लॉ नाम का सब्जेक्ट कभी सुना ही नहीं है, कभी पढ़ा ही नहीं है, आपको पता ही नहीं है लॉ क्या होता है। एंड आज आप वो क्यूरियोसिटी के साथ एक क्लास स्टार्ट करोगे कि यार एग्जैक्टली लॉ क्या है। कौन सी अप्रोच ठीक रहेगी, फर्स्ट या सेकंड? कितने बजे फर्स्ट अप्रोच के साथ हैं? चलो दो तीन बच्चे हैं तो सही, चलो ठीक है। कितने बजे? नहीं सर सेकंड अप्रोच ठीक है, यही मान लो भाई 12वीं पास हैं। अच्छा अभी पास हुए, चलो मुबारक हो जी, आपने अपनी 12th पास कर ली है, उसके लिए मैंने कॉन्ग्रेचुलेशंस। चलिए तो don't worry, उसी अप्रोच के साथ हम अपनी क्लास स्टार्ट करेंगे, अपनी जर्नी स्टार्ट करेंगे। मैं यही मानूंगा कि यार टोटली नेव, आपको इस लॉ के रिगार्डिंग कुछ चीज़ें नहीं पता, एंड उसी बेसिक के साथ हम अपनी आगे की जर्नी बढ़ाएंगे और वो बेस बिल्ड होता हुआ आपको फील हो जाएगा। तो just give me few minutes. Very good morning everyone, जितने भी हमारे लाइव वर्चुअल स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, very good morning Apoorva, Salim, Vinay, आप लोगों को भी मैं बीच बीच में एड्रेस करता रहूँगा, बट हर समय मैं स्क्रीन पर नहीं देख पाऊंगा, तो आपके जो भी क्वेरीज मीन वाइल होंगे उन्हें थोड़ा सा होल्ड पर रखिएगा, जब भी बीच में पॉसिबल होगा I just look at the screen and आपके डाउट्स डेफिनेटली मैं रिजॉल्व करूंगा। चलिए बेटा, तो फिर करते हैं आज की अपनी ये CA inter की जर्नी स्टार्ट। एंड कितने टारगेट है आज के? अरे बता दो तो कितने टारगेट थे, क्या क्या टारगेट था? पहला, अच्छा थोड़ा सा पेपर के बारे में जानना, और दूसरा बस थोड़ा सा, तो ये जैसे ये दो टारगेट पूरे होंगे आज की क्लास खत्म, और जब तक टारगेट पूरे नहीं होंगे तब तक क्लास खत्म नहीं ऑब्वियसली, फिर तो it should be both ways ना। चलिए thank you अंकुर। तो करते बेटा फिर जर्नी स्टार्ट। सबसे पहले अपने लॉ के सिलेबस के बारे में थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। जो भी मैं यहाँ पर स्क्रीन पर आपको दिखाने वाले हूँ, जो भी डिस्कशन होगा, आपको कुछ भी नोट करने की जरूरत नहीं है, आपको जो भी बुक्स मिलेगी उसमें सब कुछ कवर्ड है। जब भी कुछ नोट करना होगा मैं आपको बता दूंगा कि ये नोट करना है। तो बिल्कुल ओपन माइंड से बस अपने सिलेबस का एक ओवरव्यू आप लीजिए कि CA inter में एग्जैक्टली आपसे क्या एक्सपेक्टेड है, आपको क्या पढ़ना है। तो बिल्कुल माइंड पे प्रेशर नहीं रखना है, लाइट माइंड से आप सारी डिस्कशन का पार्ट बनिएगा। संतोष, क्लास के बीच में एंड में बात करेंगे बेटा इसके रिगार्डिंग। चलिए मुबारक हो भाई, एक और 12th पास बच्चा आ गया हमारे पास। चलिए तो बेटा अगर CA inter की हम जर्नी की बात करें तो ये जो CA inter में आप अपना सिलेबस मेरे साथ स्टार्ट करने वाले हो, this is going to be आपका paper number 2 corporate and other laws. Weightage इसकी रहेगी 100 नंबर की। सर पेपर नंबर 2 मतलब, अरे पेपर नंबर 2 मतलब यार डिस्कशंस करते रहेंगे, ऐसे मैं थोड़ी ना बोलता रहूंगा हर समय, बीच में आप लोगों को भी बताना पड़ेगा। पेपर 2 बेटा जब आप CA inter का पेपर लिखने जाएंगे, this will be your paper number second. तो when we say paper number 2 मतलब ये दूसरा पेपर होगा जो आपको लिखना है। पहला पेपर एडवांस अकाउंट्स, फिर आपका लॉ आ जाएगा, एंड तीसरा पेपर आपका रहेगा taxation, that will be your group number 1। And then coming down to group 2, group 2 में भी आपके 3 पेपर आ जाते हैं, ऑडिट, कॉस्टिंग एंड FMSN। तो ये आपका ग्रुप 2 रहेगा। तो आपका जो CA inter की जर्नी है, CA inter टपाने के लिए आपको बस कितने पेपर क्लियर करने हैं?
6। उनको भी इंस्टीट्यूट ने दो ग्रुप्स में आपके लिए डिवाइड कर रखा है, ग्रुप 1 एंड ग्रुप 2। पहली क्लास है तो इसलिए मैं सारी बातें बताता हुआ चलूंगा, आपको पता है तो बहुत अच्छा है, नहीं पता तो क्लैरिटी मिल जाएगी। तो दो ग्रुप्स में आपके सिलेबस को डिवाइड किया गया। पहले ऑब्वियसली आप अपनी ग्रुप 1 के साथ जर्नी स्टार्ट करेंगे, जहां पर अकाउंट्स, लॉ एंड टैक्स तीनों का वेटेज रहेगा आपका 100-100 नंबर का। तो पूरा ग्रुप मिलाकर कितने नंबर का हो गया? 300। लॉ में बेटा अगर पास होना है तो कितने नंबर लाने पड़ेंगे, या किसी भी सब्जेक्ट में पास होना है तो इंडिविजुअली कितने नंबर लाने हैं? 40। 40 is your passing criteria. तो let suppose आपके अकाउंट्स, लॉ, टैक्स रिजल्ट आया, तीनों में 40 40 40 आ गए, पास हो गए? नहीं, एक और क्राइटेरिया है, वो क्राइटेरिया किस चीज का है? एग्रीगेट। कि भाई इंडिविजुअली तो आप 40 स्कोर करेंगे, पर जब तीनों सब्जेक्ट का मिलाकर एग्रीगेट स्कोर देखा जाएगा वो कितना परसेंट होना चाहिए? 50%। तो जो to just make thing simple, let suppose आप अकाउंट्स में 40 ले आए, लॉ में 40 ले आए, टैक्स में आप ले आए 60, ग्रुप निकल गया। अरे कैलकुलेटर है रखो, देखो ऐसे नहीं चलेगा। ग्रुप निकल गया 40 40 60। सर 40 40 60 पे चलो इजी करते हैं। 300 का ग्रुप है, पास होने के लिए कितने, 50% के लिए कितने नंबर? 150 चाहिए। तो 40 40 60 कितना बन गया? 140। तो 150 नंबर हमारे नहीं आए तो ऑब्वियसली हमारा ग्रुप नहीं पास हो पाया। That is individually हमने सारे सब्जेक्ट्स को क्रैक जरूर कर लिया, पर क्योंकि हमारा एग्रीगेट नहीं बना तो हमारा काम नहीं चलेगा। मतलब अगर आप अकाउंट्स में भी let suppose 40 number ला रहे हो बेटा, लॉ में भी आपके 40 आ गए एंड टैक्स में हमने प्रिज्यूम कर लिया आपके 60 आ गए थे, तो this will not make you eligible for passing out of the group. आपको फिर से अपीयर होना पड़ेगा because aggregate नहीं बना। पर यहां पर एक छोटा सा एडवांटेज आपके लिए इस स्कोर के अंदर है। अकाउंट्स में आप थोड़े से नालायक रहे, लॉ में भी थोड़े से नालायक रहे, टैक्स में आप थोड़ा सा अच्छा स्कोर कर गए यहाँ पर 60। तो इंस्टीट्यूट क्या कहता है कि अगर किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आप 60 या अबव स्कोर कर जाते हो, वो पेपर आपका क्या हो जाता है? एग्जाम। मतलब इसमें क्योंकि आपने एग्जाम्पलरी स्कोर कर दिया, अगली बार आपको ये वाला पेपर दोबारा से नहीं देना, अगली बार आप सिर्फ अकाउंट्स या लॉ का पेपर यहां पर क्रैक करेंगे, तो इसको हम क्या देते हैं? एग्जम्पशन। तो इसलिए ध्यान रखना कि आपको इंडिविजुअली 40-40 लाने हैं, एग्रीगेट में 50% लाना है, पर किसी इंडिविजुअल पेपर में अगर आप 60 या उससे ज्यादा ले आओ तो वो पेपर आपका एग्जाम्प्ट मान लिया जाता है, वो आपको दोबारा से देना नहीं रहेगा। तो यहां पर पासिंग के लिए अगर आप 40, 50 और 60 ले आओ तब क्या ग्रुप पास हो जाएगा? सर 40 50 60 पे 40 50 60, ये तो टफ टफ सर, पहली क्लास में तो टफ सवाल नहीं। 40 50 60 नलायक को कितना हो गया? 150। क्या ग्रुप पास हो गया? चलो मुबारक हो, आपका ग्रुप 1 यहाँ पर क्लियर हो गया। पर CA inter अभी क्लियर हुआ नहीं, क्योंकि अभी ग्रुप 2 भी है। ग्रुप 2 में भी सेम क्राइटेरिया है, 100-100 नंबर के 3 पेपर हैं, हर पेपर में 40 लाने हैं, एग्रीगेट में कितने लाने हैं? 150। तो let suppose group 2 में भी आपके आ गए 40 50 60 एंड अकॉर्डिंगली वहां भी आपने 150 स्कोर किया, तब जाकर के आपका ग्रुप 2 भी यहां पर पास हो गया। तो ये आपकी ग्रुप 1 एंड ग्रुप 2 की जर्नी रहेगी। अब सर इंस्टीट्यूट ने दो ग्रुप्स में हमारे इंटर की जर्नी को डिवाइड क्यों किया है? 6 के 6 पेपर इकट्ठे आ जाते हैं, वाई 2 ग्रुप्स? आपकी जर्नी को थोड़ा सा आसान बनाने के लिए। हमारा जो आईसीआई है वो बहुत ज्यादा दयावान है, तो बच्चों को क्या कह रहा है कि भाई आपको 6 के 6 पेपर्स का प्रेशर इकट्ठे लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो किसी भी पर्टिकुलर अटेम्प्ट में आप 3 पेपर दे दीजिए, अगले अटेम्प्ट में 3 पेपर दे दीजिए, तो आप ग्रुप वाइज अपने एग्जाम्स लिख सकते हैं। तो आप चाहें तो ग्रुप 1 एंड ग्रुप 2 अलग अलग भी दे सकते हैं, पर बेटा क्या हम चाहें तो इकट्ठे भी दे सकते हैं? Definitely yes. Sir जब अलग अलग का ऑप्शन है फिर इकट्ठे क्यों दें? अरे बताइए, जब अलग अलग का ऑप्शन है तो इकट्ठे दोनों ग्रुप क्यों दें? आसान रास्ता है तो जरूरी थोड़ी ना जबरदस्ती मुश्किल रास्ते पर चले, आसान रास्ते से पास कर लेंगे, क्या दिक्कत है। तो बेटा सबसे बड़ी चीज, आपने शायद एक चीज सुनी होगी, रैंक। शायद ये क्लासेस एनरोल करने से पहले हम भी थोड़ा सा मतलब करते रहते हैं, हाँ इतनी रैंक्स आ गई, सर की इतनी रैंक है, काउंसलर्स भी आपको बताते होंगे। तो एक रैंक जो आप कभी भी अगर सुनते हैं तो रैंक एक ऐसी चीज है जो इंस्टीट्यूट कब निकालता है, जब आपने दोनों ग्रुप इकट्ठे दिए होंगे। कितनी रैंक्स पैन इंडिया लेवल पर निकलती हैं? 50। बेटा रैंक एग्जैक्टली है क्या, आप ये समझ लेना। Let suppose आप सबका अटेम्प्ट मई 25 है, किसी का जनवरी अटेम्प्ट हो जनवरी 25, मई 25 कितनों का है और सितंबर 25 वाला भी कोई, चलो मैक्सिमम ऐसे मई 25 वाले ही यहाँ पर आ रहे हैं। तो मई 25 let suppose आपका यहाँ पर अटेम्प्ट आता है, उस अटेम्प्ट में CA inter का एग्जाम अगर इंडिया लेवल पर let suppose 50,000 बच्चों ने लिखा है, तो उसमें से इंस्टीट्यूट क्या कहता है, हम टॉप कितने बच्चों को आइडेंटिफाई करके बताएंगे, 50। तो जितने भी बच्चे उस पर्टिकुलर अटेम्प्ट में इंडिया लेवल पर, मैं स्टेट लेवल की बात नहीं कर रहा, पूरे इंडिया लेवल पर वो पर्टिकुलर अटेम्प्ट CA inter का जितने स्टूडेंट्स अक्रॉस इंडिया लिखने वाले हैं उनमें से टॉप 50 स्टूडेंट्स की एक लिस्ट इंस्टीट्यूट निकालता है जिनको रैंक का नाम दिया जाता है। और अगर आपको वो रैंक लानी है तो आपको प्रूव करना पड़ेगा कि आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रेशर हैंडल करने के लिए तैयार हैं, जिसके लिए आपको दोनों ग्रुप इकट्ठे ही क्रैक करने पड़ेंगे। तो अगर आप रैंक अचीव करना चाहते हैं, दोनों ग्रुप में ही रैंक आएगी, सिंगल ग्रुप में कभी भी रैंक नहीं आती। तो एक एडवांटेज तो अनडाउटेडली आपका रैंक का है। एंड दूसरा एक छोटा सा और एडवांटेज जो आपको मिल जाता है अगर आप दोनों ग्रुप्स इकट्ठे देते हो, वो क्या, let's suppose बेटा फर्स्ट ग्रुप में आपके नंबर आ गए थे 40, 60 और 60, मतलब 160 आपने यहां पर स्कोर कर दिया, तो आपका ग्रुप 1 तो पास हो गया। जब आपने ग्रुप 2 के 3 पेपर लिखे, आपका स्कोर आ गया let suppose 40, 40 और 60, ये कितना बना, 140। क्या बेटा ग्रुप 2 यहां पर पास हुआ? पर अगर आपने दोनों ग्रुप इकट्ठे दिए तो हम क्या मानेंगे, आपने 600 नंबर का पेपर एक साथ लिखा है और दोनों ग्रुप का मिलाकर आपका एग्रीगेट स्कोर कितना है। तो क्या हर इंडिविजुअल सब्जेक्ट में हमारे पास 40 है? यस। और क्या हमारा एग्रीगेट 50% भी बन गया? यस। इसको हम क्या कह देते हैं, सेट ऑफ का बेनिफिट। क्या आपने ग्रुप 1 में 150 की बजाय 160 नंबर लाए थे, तो ग्रुप 2 में जो 150 की जगह आपके 140 रह गए, वो सेट ऑफ आपका हो जाएगा और आपके दोनों ग्रुप को यहां पर पास मान लिया जाता है। तो इसलिए ये दो एडवांटेज आपके पास है, सेट ऑफ का एक एडवांटेज है एंड अनडाउटेडली अगर आप रैंक लाना चाहते हैं, रैंक आपकी एस्पिरेशन है, तब आपको दोनों ग्रुप इकट्ठे देने चाहिए। And given the point of time that we have, यहां से लगभग मई हमारे पास 9 मंथ्स का टाइम बेटा अप्रोक्सीमेट रहेगा, तो क्या दोनों ग्रुप प्रिपेयर हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। सिंगल ग्रुप मई के लिए टारगेट करना जायज नहीं होगा, because single group prepare करने में आपको 3 से 4 महीने का समय लगेगा। तो उसके बाद आप सोच रहे हो कि मई में हम सिर्फ सिंगल ग्रुप दें, वो वायबल नहीं होगा। बट गिवन the fact मैं आपको मई के लिए अगर दोनों ग्रुप कह रहा हूँ बेटा, वो जर्नी इतनी भी स्मूथ नहीं होने वाली, आप केयरलेस नहीं हो सकते, आपको कंसिस्टेंटली डे वन से एफर्ट लगाते हुए चलने पड़ेंगे, वरना लास्ट मोमेंट पर यही होगा, आपको लगेगा नहीं यार तैयारी पूरी नहीं हो पाई, अब एक ग्रुप दे देता हूँ या सितंबर में शिफ्ट कर जाता हूँ। बहुत बच्चों के साथ ऐसा होता है और वो तभी होता है जब आप from the beginning of your journey consistent नहीं रहते। सीए का कोर्स बेटा इतना आसान कोर्स नहीं है, सबको पता है। एंड आप यहाँ पर ये नहीं सोच सकते कि लास्ट के 1-2 महीने में हम मेहनत कर लेंगे और हमारा काम हो जाएगा, नहीं। तो आपको कंसिस्टेंटली फ्रॉम डे वन अपने एफर्ट्स डालते हुए चलना है। तो आप अपनी जर्नी स्टार्ट करो बेटा। पास्ट में आपका एकेडमिक क्या रहा क्या नहीं, बहुत ज्यादा ब्राइट थे, एवरेज थे, does not make a difference. आपके पास खुद को एकेडमिकली प्रूव करने के कितने मौके हैं? सिर्फ दो, CA inter and CA final. आप स्कूल में टॉपर थे, हमेशा फर्स्ट आते थे, आपने फाउंडेशन में बहुत अच्छा स्कोर किया, पर अगर आप इंटर और फाइनल उतने अच्छे से क्रैक नहीं कर पाए, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आपने अपनी पूरी स्कूल की जर्नी में क्या किया था। लाइकवाइज आप स्कूल में बहुत एवरेज थे, फाउंडेशन शायद दो बार में निकला, whatever was the case, अगर आप इंटर और फाइनल ये दो लेग्स पर बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाते हो, पास्ट को कोई ध्यान नहीं रखेगा, वो आपके करंट इंटर और फाइनल की जर्नी को देखेंगे। अनडाउटेडली हमेशा से टॉपर थे, कंसिस्टेंटली पढ़ते आए हो, वो आपकी इंटर और फाइनल की जर्नी में हेल्प करेगा, वो आपको ज्यादा जल्दी आगे लेकर के जाएगा। बट the point is कि आपको रेगुलरली एफर्ट्स डालते हुए चलने पड़ेंगे। तो from the beginning be very consistent. CA में दिक्कत यही आती है कि बच्चा लास्ट के लिए चीजें डेफर कर देता है, लास्ट में वो प्रेशर हैंडल नहीं होता। पर अगर आप शुरुआत से प्रेशर हैंडल करते हुए चलोगे तो प्रेशर इतना नहीं है, तरीके से आप अपनी क्लासेस चलिए, कंटेंट को कवर करते हुए चलिए, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। थोड़ा ये तो मैंने थोड़ा सा आपको बस ग्रुप का ओवरव्यू दे दिया, कैसा आपका पासिंग क्राइटेरिया वो आपको बताया। किसी को भी पासिंग क्राइटेरिया ग्रुप या पेपर्स के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो, वरना फिर अपनी जर्नी पर आगे चलते हैं। हाँ जी, एनी डाउट्स? चलिए तो बेटा हम अपने पेपर की बात कर रहे हैं, आज आते फिर अपने पेपर की बात पर, and that is paper number 2, corporate and other laws. Undoubtedly ये पेपर भी आपका 100 नंबर का ही रहने वाला है, जैसा हमने डिस्कस किया। पास होने के लिए भाई 40 चाहिए, बट एग्रीगेट में आपका 50 आना चाहिए, तब जाकर के आपका ये पेपर पास माना जाएगा। अब बेटा लॉ की अगर हम बात करें, पासिंग क्राइटेरिया वैसे बेयर मिनिमम 40 है, पर हमें अपने लिए मिनिमम पासिंग क्राइटेरिया कितना सेट करना चाहिए? देखो एक राय तो जो आपको स्टार्टिंग में ही दे सकता हूं, आप जब ये जर्नी स्टार्ट कर रहे हो फॉर एनी पर्टिकुलर सब्जेक्ट, आप अपना टारगेट वही सेट करना जो आप स्कूल में किसी भी पेपर का टारगेट जनरली सेट किया करते थे। क्या स्कूल में किसी भी पेपर में 90, 95, 100 स्कोर करना अचीवेबल आपको लगता था? लगता था, और आप उसके हिसाब से एफर्ट्स भी करते थे। सीए में आके कई बार ना हम खुद के माइंड को ऐसे प्रिपेयर कर लेते हैं कि वो 40 अचीव करना इतनी बड़ी बात है, पर आपको अपने माइंड को ऐसे चैनलाइज या वर्क नहीं कराना है। आपको कैसे चैनलाइज करना है कि यार मैं सीए में भी वही 90, 95, 100 का स्कोर करूंगा इन अ पर्टिकुलर पेपर, वही आपका टारगेट होना चाहिए, उसी के हिसाब से आप अपने एफर्ट्स करो। आंसर लिख लो, कहते हैं हाँ सर लिखेंगे, मैं कहा बेटा लिख लिया क्या? हाँ हाँ सर लिख लेंगे। तो बेटा वो सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अगर आपको वो लगता है कि वो आपका एक वर्किंग एरिया है, वहां पर आपको काम करने की जरूरत है, तो कंसिस्टेंटली धीरे धीरे डे बाय डे उस पर काम करते रहना। आप ये नहीं सोच सकते कि लास्ट में कुछ ऐसा हो जाएगा कि मेरे को लॉ लिखना एकदम से आ जाएगा, it's not going to happen. अगर आपको लगता है कि वहां पर आपको इंप्रूवमेंट रिक्वायर्ड है, तो शुरू से ही धीरे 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 धीरे, जब जब मैं आपको कहूँ कि बेटा एक क्वेश्चन लिखना है, आप लिखेंगे। एंड स्पेसिफिकली जितने हमारे वर्चुअल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ तो फेस टू फेस में जितने हैं उन बच्चों को तो मैं कान पकड़ के भी कहूँगा बेटा आंसर लिखो, आपके लिए आपका ये प्रैक्टिस आपके अपने हाथ में, क्योंकि मैं तो कैमरे पे बोल दूंगा बेटा आंसर लिख लो, घर बैठे बैठे आपके लिए आंसर ना लिखना एक बहुत ईजी ऑप्शन है, तो वो ऑप्शन आपको नहीं अपनाना है, क्योंकि अगर आपको अपनी बेटरमेंट है, इंस्टीट्यूट कह रहा है कि आपके पेपर में जो कॉर्पोरेट लॉज हैं वो वेटेज कैरी करेंगे लगभग 70 नंबर की, एंड जो अदर लॉज है वो आपका वेटेज कैरी करेगा 30 मार्क्स की। तो जो आपका ये पेपर है बेटा प्राइमरली दो सेगमेंट्स में डिवाइडेड है। पहले सेगमेंट में आपको कॉर्पोरेट से संबंधित कुछ कानून सीखने को मिलेंगे एंड वो आपका 70 मार्क्स की वेटेज रखता है। फिर कुछ अदर लॉज आप मिसलेनियस कानून पढ़ेंगे जो 30 मार्क्स की वेटेज रखेगा, एंड पेपर में इसी तरीके से बाइफर्केशन आपको क्वेश्चंस में देखने को मिल जाएगा। पर एक चीज का ध्यान रखना, आपका पेपर पार्ट ए और पार्ट बी ऐसे डिवाइडेड नहीं होगा, मतलब part A 70 number, part B 30 number नहीं। आपके पेपर में क्वेश्चन 1 अगर let suppose आ रहा है, उसी में कुछ क्वेश्चन कंपनीज एक्ट के होंगे, कुछ क्वेश्चन अदर लॉ के, क्वेश्चन 2 में कुछ क्वेश्चन कंपनीज एक्ट, कुछ क्वेश्चन अदर लॉ, तो मिक्स एंड मर्ज करके हर क्वेश्चन के अंदर सब पार्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो पेपर दो सेगमेंट्स में that way divided नहीं है कि आपको पार्ट ए अलग देखने को मिल रहा है, पार्ट बी अलग। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे हम पेपर्स की भी डिस्कशन करेंगे। मई 24 का पेपर अभी आया है, वो आपकी बुक्स में कवर्ड है, वो हम डिस्कस करेंगे। सितंबर 24 का भी पेपर आपके बैच के साथ साथ आ जाएगा, वो भी हम कवर कर लेंगे। आपको आइडिया लग जाएगा कि पेपर कैसे टेस्ट होता है। बट हाँ, पेपर में दो सेगमेंट्स आपको देखने को नहीं मिलते, हर क्वेश्चन में मिक्स एंड मर्ज कर कर आएगा। और बेटा हम अपनी जर्नी किसके साथ स्टार्ट करें, कॉर्पोरेट लॉ, अदर लॉ? चलो कॉर्पोरेट लॉ। तो कॉर्पोरेट लॉ के साथ बेटा हम अपनी जर्नी स्टार्ट करेंगे जो आपके लिए 70 मार्क्स की वेटेज कैरी करेगा। अब अगर कॉर्पोरेट लॉ की बात करें बेटा, तो कॉर्पोरेट लॉ के कुछ एग्जांपल्स, अरे लायको कोई कानून कॉर्पोरेट लॉ का एग्जांपल, क्या बात है, कंपनीज एक्ट 2013, ओके 2013 या 1956? 13 या 56 मेरा, अच्छा तो बेटा कंपनीज एक्ट 2013, what about 1956? वो तो पुराना हो गया, आज एप्लीकेबल है इंडिया में या नहीं? नहीं है। Bharti Airtel incorporated in the year 1995, one of the top notch listed companies of India. सुना होगा भारती एयरटेल, एयरटेल के सिम इस्तेमाल करते होगे, लिस्टेड कंपनी है, स्टॉक मार्केट पे भी लिस्टेड है, ठीक। 1300 रुपए के आसपास उसका एक शेयर ट्रेड करता है। इनकॉर्पोरेट हुई थी 1995 में। कौन से एक्ट में इनकॉर्पोरेट हुई होगी? 2013 में, 1956 में? कौन सा फॉलो करती है, 13 या 56? 13। अच्छा, एप्पल इनकॉर्पोरेशन शायद नाम सुना होगा, कितने बच्चे एप्पल के प्रोडक्ट्स यूज करते हैं? मैं तो नहीं करता, तो नहीं है यार बच्चे, चलो अच्छी बात है। तो बेटा एप्पल कहाँ पे इनकॉर्पोरेटेड है, यूएसए या इंडिया? एप्पल इनकॉर्पोरेशन, अरे आवाज नहीं आ रही, यूएसए या इंडिया? कौन सा कंपनीज एक्ट फॉलो करती है, 13 या 56?
बेटा फाउंडेशन में सीखा होगा कंपनीज एक्ट, थोड़ा थोड़ा तो फाउंडेशन में भी था। चलो एनीवेज, ये गेस तो आपका ठीक है कि बेटा one of the corporate law जो आपके सिलेबस का पार्ट है that is going to be Companies Act 2013। तो बेटा इंस्टीट्यूट ने ये एक्ट आपके सिलेबस में CA inter level पर रिटेन किया है। और बढ़िया बात क्या है कि आप ऑलरेडी फाउंडेशन में थोड़ा बहुत पढ़ करके आते हो। अगर मैं परसेंटेज वाइज कहूं, आप ये मान लेना CA inter में आपका जितना भी कंपनीज एक्ट है उसका समवेयर नियर अबाउट आप 10% के आसपास ऑलरेडी फाउंडेशन में पढ़ लेते हो। मतलब फाउंडेशन में जितना आपने पढ़ा है वो लगभग 10% ऑफ your inter syllabus रहेगा। बट don't worry, मैं यही सोचकर पढ़ाऊंगा कि आपने कभी भी नहीं पढ़ा, तो मैं फ्रॉम the basic आपको सिखाऊंगा। तो मैं ये मानूंगा कंपनीज एक्ट हमने कभी सीखा नहीं है, पर एक बेसिक नॉलेज आपको रहेगी। तो कंपनीज एक्ट 2013 ये पहला कॉर्पोरेट लॉ है जो आपके सिलेबस में इंस्टीट्यूट ने इंट्रोड्यूस किया है। सर पूरा का पूरा कंपनीज एक्ट सिलेबस में, कंपनीज एक्ट में कितने सेक्शन है, थोड़ा बहुत अगर कभी डिस्कस हुआ फाउंडेशन में, कितने? चलो बहुत अच्छे। तो ध्यान रखना बेटा, कंपनीज एक्ट का लास्ट सेक्शन नंबर कितना है? 470, 470। तो 470 सेक्शन क्या कंपनीज एक्ट में है? नहीं। क्या क्या बकवास कर रहे हो सर? लास्ट सेक्शन नंबर कितना है, पर टोटल सेक्शन कितने हैं? क्या 470 है? नहीं। एक चीज बेटा जो आपके सीखने की है, किसी भी कानून का अगर लास्ट सेक्शन नंबर 470 होता है उसमें 470 ही सेक्शन हो ये जरूरी नहीं होता। ये क्या बकवास कर रहे हो? लो बेटा, इस सवाल का जवाब भी आपको मिल जाएगा होपफुली आज ही की क्लास में, वरना नेक्स्ट क्लास तक तो पक्का, कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि अगर लास्ट सेक्शन नंबर 470 है तब भी टोटल सेक्शन 470 नहीं है, एंड कंपनीज एक्ट में तो नहीं है, ये तो मैं आपको बता सकता हूं। तो सर फिर ये 470 क्या? चलो अभी के लिए मान लेते हैं कंपनीज एक्ट में लास्ट सेक्शन 470 है, टोटल सेक्शन भी 470 है। क्या लगता है इंस्टीट्यूट को इंटर लेवल पर कितने सेक्शन आपको पढ़ाने चाहिए? आप खुद से डिसाइड कर लो। मतलब आप अपने मन से अगर बोलो कि यार चलो 470 है तो सारे के सारे हम इंटर में पढ़ा दें, या थोड़ा सा रिस्पेक्टेबल अगर पढ़ाने तो इतना पढ़ा दे जितना आपको। इंस्टीट्यूट बड़ा दयावान है, आपकी बात मान लेगा। क्या कहता है आपका दिल? कितने सेक्शन लगभग? आधे आधे बांट दें, आधे आधे लगभग कितने हो गए? 235 के आसपास। बट बेटा इंस्टीट्यूट तो बड़ा दयावान है, वो कहता है इतने भी नहीं बेटा, आप बस मोटे मोटे 150 सेक्शन पढ़ लेना बस, मतलब 150 भी नहीं। कितने सेक्शन है? सेक्शन 1 से लेकर 148, बस अप टू 148, सिर्फ इतने से सेक्शंस हैं जो आपको अपने CA inter level पर पढ़ने रहेंगे अंडर the companies act. पर इंस्टीट्यूट ने कहा यार थोड़ा सा मैं क्या ज्यादा दयावान हो रहा हूं शायद, हाँ। तो एक काम करते हैं, एक छोटा सा टॉपिक यहां पर और ऐड कर देते हैं एंड कुछ और सेक्शन इंस्टीट्यूट ने आपके सिलेबस में इंट्रोड्यूस किए हैं। Those are section 379 to 393A। ये जो लास्ट में आप सेक्शंस की सीक्वेंस देख रहे हो, आपने बचपन में शायद एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा फॉरेन कंपनी, पढ़ा था? फॉरेन कंपनी कुछ होती है, बाहर की कंपनी है, प्लेस ऑफ बिजनेस है, कुछ ऐसा कुछ कुछ होगा। चलो पढ़ा था या नहीं? तो ये फॉरेन कंपनी से कनेक्टेड एक चैप्टर है जो आपका CA inter level पर इंट्रोड्यूस्ड है। तो बड़ा लास्ट ईयर सीए का सिलेबस रिवाइज हुआ था, फॉर your knowledge, आप जो सिलेबस पढ़ रहे हैं नया सिलेबस है, लास्ट ईयर चेंज हुआ था। तो ये वाला जो टॉपिक है पहले सीए फाइनल में हुआ करता था, पर वहां से ड्रैग करके इसे इंटर में अब इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। तो फॉर the companies act आपको बस लगभग मैं कहूंगा इतने से सेक्शन पढ़ना है, 150 160 के आसपास आप कह सकते हैं। I guess that is pretty much justified कि अगर 470 सेक्शन है तो इतने आप यहां पर पढ़ लोगे, that will work. Sir बाकी के बाकी के फाइनल में बेटा लॉ का पेपर ही नहीं है। चलो, तो आपके कुछ सेल्फ पेस्ड ऑनलाइन मॉड्यूल्स हैं जो आपको CA inter के बाद करने होंगे, उसमें से one of the paper is of law. किसी को आइडिया है तो ठीक है, नहीं है तो जर्नी के साथ साथ मैं आपको बाद में बताता रहूंगा। अभी हमारा टारगेट इंटर है तो वहां पर फोकस रहेंगे, पर फाइनल में बाकी के सेक्शंस की नॉलेज आपको मिल जाएगी। तो इंटर में लगभग मैं कहूंगा ये 150 के सेक्शन आपके पास आपको पढ़ने रहेंगे for the purpose of corporate law. बेटा कॉर्पोरेट लॉ का और कोई एग्जाम्पल? एक तो कंपनीज एक्ट हमने बताया, और कोई एक्ट जो कॉर्पोरेट लॉ में आता है? एलएलपी। और कोई act? SEBI. SEBI is a corporate law. SEBI is a corporate law. बेटा what is a corporate law? Any law that deals with corporates या body corporates we can say. तो कोई भी ऐसा कानून जो बॉडी कॉर्पोरेट से डील करता है, तो कंपनीज एक्ट कंपनी से डील करता है, तो क्या कंपनी बॉडी कॉर्पोरेट है? हाँ, तो ये भी काइंड ऑफ कॉर्पोरेट लॉ हो गया। लाइकवाइज एलएलपी एक्ट एलएलपी से डील करता है, तो क्या वो भी एक बॉडी कॉर्पोरेट है? यस, हमारा इंस्टीट्यूट कहता है जी बिल्कुल, आपको एलएलपी एक्ट भी इंटर लेवल पर पढ़ना पड़ेगा। क्या सेबी भी कहीं ना कहीं बॉडी कॉर्पोरेट्स, लिस्टेड कंपनीज इनसे डील करता है? बिल्कुल, तो ये भी एक टाइप का कॉर्पोरेट लॉ है। और कोई एग्जांपल कॉर्पोरेट लॉ का? आरबीआई एक्ट आप कह सकते हैं, एलआईसी एक्ट आप कह सकते हैं, एसबीआई एक्ट आप कह सकते हैं, सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट आप कह सकते हैं, डिपॉजिटरीज एक्ट आप कह सकते हैं। तो n number of corporate laws are there. तो बेटा इंटर लेवल पर कितने पढ़ाने बनते हैं? अगर इतने सारे कानूनों के मैंने नाम ले दिए, क्या लगता है? इंस्टीट्यूट कह रहा है बस बहुत है, इससे ज्यादा क्या भी ठीक है, इंटर में तो है। तो बेटा कॉर्पोरेट लेवल पर या कॉर्पोरेट लॉ के लिए इंटर लेवल पर आपको सिर्फ ये दो कानून पढ़ने हैं। First is companies act and next is LLP act. और बेटा अगर आपने कंपनीज एक्ट तरीके से पढ़ लिया, ये मेरी गारंटी है कि जब तक हम कंपनीज एक्ट की जर्नी स्टार्ट या जर्नी खत्म करेंगे, अगर आपने इसको तरीके से पढ़ा होगा, एलएलपी एक्ट मेरे को आपको पढ़ाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं पढ़ाऊंगा पर जरूरत नहीं पड़ेगी। मतलब आप खुद से अगर बुक ओपन करके एलएलपी एक्ट पढ़ना स्टार्ट कर दोगे ना, वो पूरा एक्ट आप खुद से इंटरप्रेट कर जाओगे। Because LLP act जो ड्राफ्ट किया गया है, किसके बेसिस पर ड्राफ्ट किया गया है? कंपनीज के बेसिस पर भी। क्योंकि बेटा एलएलपी क्या होती है? It is a hybrid, hybrid of, अरे पढ़ा होगा बचपन में, एलएलपी एक्ट भी था, कंपनी एंड, तो बड़ा हाइब्रिड क्यों? क्योंकि इसमें कंपनीज के भी कुछ फीचर्स हैं, जैसे कि अरे कंपनी के कौन से फीचर होता है एलएलपी में? बॉडी कॉर्पोरेट है, सेपरेट लीगल एंटिटी है, परपेचुअल सक्सेशन है, ऐसे कुछ। एंड फर्म के कौन से फीचर्स होते हैं? अरे फर्म के कौन से फीचर हाइब्रिड है तो लिमिटेड लायबिलिटी, नालायक, फर्म में लिमिटेड लायबिलिटी होती है। हाँ तो वो फीचर कैसे? नालायक। हाँ सर ठीक, बात तो ठीक है। अरे कौन से फीचर है फर्म के? टैक्सेबिलिटी एक पॉइंट आया, चलो good point, I can take that, कि जब आप टैक्स सीखोगे, इनकम टैक्स आप सीखोगे कि फर्म और एलएलपी को टैक्स के पर्पस के लिए एक जैसा ही ट्रीट किया जाता है, तो जो टैक्सेशन ट्रीटमेंट एक फर्म पर लगता है वो एलएलपी पर लगता है। और कुछ म्यूचुअल एजेंसी, नालायक, बेटा ध्यान रखना, फर्म में तो म्यूचुअल एजेंसी होता है बट एलएलपी में म्यूचुअल एजेंसी नहीं होता। म्यूचुअल एजेंसी सर सुना से क्या होता है?
मतलब अगर हम दोनों आज फर्म बना लें और ये नलायक कुछ गड़बड़ी कर दे जिसके बहुत हाई चांसेस हैं, क्या मैं उसके लिए पर्सनली लायबल हो जाऊंगा? Because हम म्यूचुअल एक दूसरे के एजेंट हैं। म्यूचुअली एजेंट मतलब आज अगर वो कुछ काम करता है मैं उसका एजेंट हूं और मैं उस काम के लिए लायबल होऊंगा। पर अगर हम दोनों एलएलपी बनाकर काम करें तो बड़ा पार्टनर्स आपस में म्यूचुअल एजेंट नहीं होते। मतलब अगर इसने कुछ गड़बड़ी करी तो उसके लिए एलएलपी तो लायबल हो सकती है, पर मेरे पर्सनल एसेट्स लायबल नहीं होंगे। तो म्यूचुअल एजेंसी का फीचर तो नहीं है। और कोई फीचर बेटा पार्टनर्स जैसा आपको देखने को मिलता है, मतलब बिगेस्ट फीचर जो आपको मिल जाता है वो मिल जाता है फ्लेक्सिबिलिटी का, कि जैसे जब आप एक फर्म बनाते हो तो वहां पर एग्रीमेंट ड्राफ्ट करना, क्या प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगा, क्या सैलरी होगी, क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा, ये सब आपको डिसाइड करना अलाउड है। लाइकवाइज एलएलपी में भी ये सारी चीजें आप खुद से डिसाइड कर सकते हो, लॉ इसके रिगार्डिंग आपको कुछ भी मैंडेट नहीं करेगा, तो आप अपनी मर्जी से अपने हिसाब से अपना एलएलपी का एग्रीमेंट ड्राफ्ट कर सकते हो। That is why it is sort of hybrid. और अगर आपने कंपनीज एक्ट तरीके से पढ़ लिया तो एलएलपी में दिक्कत नहीं आएगी। तो बस ये थोड़ा सा आपका सिलेबस है 70 नंबर के लिए, बताओ मतलब अगर तरीके से पढ़ लिया तो इंटर तो यहीं से, मतलब लॉ की जर्नी तो आपको यहीं से पास हो जाएगी। पर फिर भी अभी आपके पास 30 नंबर और है, और बाकी 30 नंबर आपके लिए क्या आ जाएगा फिर अदर लॉज। और बड़ा अदर लॉज में इंस्टीट्यूट ने आपके कितने टॉपिक्स इंट्रोड्यूस करे हैं, चलो एक एक करके डिस्कस करते हैं। नंबर ऑफ टॉपिक्स नहीं पता था कौन कौन सा टॉपिक है, वो देखते हुए चलते हैं। सबसे पहला बेटा जो आपको टॉपिक यहां पर पढ़ना रहेगा कौन सा आ जाता है आपका, जनरल क्लॉजेस एक्ट 1897। मतलब बेटा बहुत पुराना कानून है, प्री इंडिपेंडेंस का ये कानून है, अंग्रेजों ने कानून हमारे देश में बनाया था जो आज तक चला आ रहा है, और ये कानून है जो आपको अदर लॉज में पढ़ना रहेगा। सर ये कानून करता क्या है? कितने बच्चों ने जीसीए या जनरल क्लॉजेस एक्ट का नाम या उसका काम पहले पढ़ रखा है या सुना हुआ है? किसी ने भी नहीं? आपको थोड़ा सा आइडिया बताओ फिर क्या करता है जीसीए? वो कह रहे सर उसमें ना जनरल टर्म्स हैं, जनरल के नाम में क्या जनरल क्लॉजेस, तो कुछ जनरल जनरल बातें हैं जो दूसरे कानूनों में एप्लीकेबल है, यही? अरे हाँ यही है। <laughs> सही कहा आपने एकदम। ये कानून भी बहुत ज्यादा आसान कानून है। मतलब इस कानून में जब आप बातें पढ़ोगे आपको लगेगा यार लॉ मेकर ने इसके लिए अलग से कानून क्यों बना दिया, ये तो हमारी जनरल अंडरस्टैंडिंग थी, ये तो इंप्लाइड था। पर फिर भी कोई डिबेट ना रहे, कोई लिटिगेशन ना हो, बेकार में कोर्ट्स का टाइम खराब ना हो, लॉ मेकर ने अपनी तरफ से कानून बना रखा है जीसीए, जो आपको पढ़ना रहेगा। ये भी बहुत ज्यादा आसान कानून होने वाला है। सर बात उतनी अच्छे से समझ में नहीं आई, कोई एग्जाम्पल? थोड़ा कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल जब आप जीसीए पढ़ोगे, let suppose एक एग्जाम्पल के साथ इसको समझते हैं। आज बेटा let suppose हमने कंपनीज एक्ट पढ़ा और कंपनीज एक्ट में हमने एक बात सीखी। वो बात जो कंपनीज एक्ट में लिखी थी वो क्या लिखी थी कि अ शेयर होल्डर, सुना होगा बेटा आपने term share holder, a share holder is a member of the company, कुछ कुछ सुना हुआ है? Let suppose बेटा लॉ के किसी सेक्शन में लिखा हुआ है, let's presume कि a share holder is a member of the company and he is entitled to Voting right. क्या बेटा मेंबर्स को वोटिंग राइट मिलते हैं? तो let suppose बेटा कंपनीज एक्ट के किसी सेक्शन में लिखा हुआ है कि a share holder is a member of the company and he is entitled to voting right, उसके पास वोटिंग का अधिकार है। तो आज पहली पहली क्लास थी, हम सब ने मिलकर बेटा let suppose एक कंपनी इंकॉर्पोरेट करी और हम सब उस कंपनी के मेंबर बन गए। मतलब मैं भी एक मेंबर हूं, आप सब भी एक मेंबर हो, और हमने एक कंपनी इंकॉर्पोरेट कर दी। बताओ क्या नाम रखे कंपनी का बढ़िया सा, अपने हिसाब से नहीं बताना, नलायक, चलो नलायक लिमिटेड। तो नलायक लिमिटेड करके हम सब ने कंपनी इंकॉर्पोरेट करी और बेटा हम सब उसके मेंबर हैं। और बेटा आज मुझे कंपनी बनाने के बाद एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना है। उस डिसीजन पर आप सबके पास वोटिंग राइट है, तो मुझे आप सबको उस डिसीजन के ऊपर वोटिंग करवाने के लिए बुलाना पड़ेगा। तो क्या मैं आप सबको कहीं बुलाऊंगा? कहां बुलाऊंगा? एक मीटिंग में। उस मीटिंग को क्या बोल देते हैं? General meeting. तो मैंने आप सबको एक नोटिस भेजा, मैंने कहा बेटा मेरी कंपनी में मेरे को ना एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना है, आप सबके पास वोटिंग राइट है, कृपया उस मीटिंग में आइएगा और अपना वोट कास्ट करके मुझे बताइएगा कि मैं ये काम कर भी सकता हूं या नहीं। तो बेटा let's suppose आप सभी उस मीटिंग में आ भी गए और आज हमें लेना है डिसीजन। तो बेटा पहले पहली क्लास है, सुबह सुबह का टाइम है, कई बच्चे नाश्ता भी नहीं करके आएंगे। कितने बच्चों का मानना है कि सर हाँ आज की क्लास में समोसे बट जाने चाहिए? चलो कितने करें? नहीं नहीं सर ऐसे आपको तकलीफ थोड़ी ना देंगे। चलो तो let suppose बेटा आज हमारी क्लास के मेजोरिटी लड़कों ने कह दिया सर नहीं आपको तकलीफ नहीं देंगे, और बेटा सारी की सारी लड़कियां कह रही नहीं नहीं हमें तो समोसे खाने हैं। मतलब लड़के कह रहे हैं हम इस डिसीजन के अगेंस्ट में, लड़कियां कह रहे हैं नहीं जी हमें तो समोसे खाने हैं सर, अब आपने डिसीजन लिया है तो लीजिए। मैंने कहा बेटा चलो ठीक तो है, पर लड़कियों आप सबका वोट वैलिड नहीं है। ये क्या बकवास हुई? लड़कियां सर ऐसा कैसे वैलिड नहीं है? मैंने कहा बेटा मैं क्या करूं, कानून में ये लिखा है, पढ़ो क्या लिखा है कि शेयर होल्डर कंपनी का मेंबर है। तो मैं कह रहा हूं लड़कियों आप भी शेयर होल्डर हो, आप भी मेंबर तो हो, पर जब वोटिंग राइट की बात आती है ना तो लॉ मेकर ने वोटिंग राइट सिर्फ किसको दिया है? एक मैस्कुलिन जेंडर को। मतलब सारे शेयर होल्डर मेंबर है, पर लॉ मेकर क्या कहना चाह रहे हैं कि भाई जब वोटिंग की बात आएगी, वोटिंग सिर्फ वही वाला मेंबर कास्ट करेगा जो एक मैस्कुलिन जेंडर है या मेल है, फीमेल्स को ना वोटिंग का अधिकार नहीं है। मैंने ये बात आपके आगे रखी, तो लड़कियों आप अपने पक्ष में कुछ कहना चाहेंगे? अरे लड़कियों को कहना तुम क्यों? हाँ जी, क्या आप अपने पक्ष में कुछ कहना चाहेंगे? जनरल बात क्या ही लिखा है वहां पे बेटा, ये कुछ जनरल नहीं होता। कोर्ट में ना ऐसी ऐसी डिबेट पहुंच जाती है, आपको पता भी नहीं कोर्ट में क्या क्या मैटर चले जाते हैं। मतलब जज साहब भी अपना माथा पकड़ लेते हैं कि यार क्या मैटर आ गया, मतलब ऐसे ऐसे केसेस कोर्ट में चले जाते हैं।
आपको यकीन नहीं होगा कि अगर ये मैटर भी कोर्ट में जाने लायक था, पर बेटा चला जाता है, क्योंकि लोगों के पास कई बार बहुत टाइम होता है, लिटिगेशन का बहुत स्कोप होता है। तो ये भी let suppose एक मैटर कोर्ट में चला गया, मैं तो जज साहब को कह रहा हूं देखो जज साहब कानून खोल के पढ़ो, यहां पर लिखा है he is entitled to voting right, तो यहां पर मैस्कुलिन जेंडर है। मैंने जज साहब को कानून का एक सेक्शन कोट करते हुए अपनी बात रखी। अब आप जज साहब को क्या कहोगे? ये नहीं साहब ये सब बकवास की बात है, ये तो इंप्लाइड ऐसे थोड़ी ना होता है, ये थोड़ी ना कर पाओगे कोर्ट में बेटा। तो आप अपनी बात पक्ष कैसे रखोगे? क्या बेटा आप सबको लग रहा है कि यहां पर फीमेल्स भी कवर्ड होनी चाहिए या कवर्ड है? कितने बच्चों को लग रहा है सर यहां पर फीमेल्स कवर्ड है? क्या देखो नहीं सर, आज तो पढ़ के हमें लग रहा है कि नहीं यहां तो सिर्फ मैस्कुलिन ही कवर्ड है। चलो एक बच्चे को तो लग रहा है। तो बेटा क्या एक बड़ी जनरल बात है कि यहां पर यह बात एक फेमिनिन जेंडर को भी कवर कर रही है? बिल्कुल। पर क्या फिर भी एक लिटिगेशन का स्कोप आ गया? अगर मेरे जैसा इंसान केस कर दे तो क्या सबका टाइम बर्बाद होगा, कोर्ट का टाइम बर्बाद होगा? बिल्कुल। तो ऐसा रूम ऑफ डिबेट ना रहे, बिना बात के मैटर कोर्ट में ना चले जाएं। तो इसलिए अगर किसी भी कानून में कोई बात ही के लिए लिखी है उसमें she covered माना जाएगा या फेमिनिन कवर्ड मानी जाएगी। ये बात हमने कहां पर लिख दी? जीसीए में, जनरल क्लॉजेज एक्ट, तभी उसका नाम है जनरल क्लॉजेज एक्ट। कि अगर आप कोई दूसरा कानून पढ़ रहे हो, उसको पढ़ते पढ़ते आप कहीं अटक गए, तो आप जीसीए में जाकर देख लेना, उसका जीसीए उस पर आपको क्लैरिटी प्रोवाइड कर दे, तो वो ऐसी जनरल जनरल बातें बताएगा। That is why GCA it's very easy. उसको पढ़ते पढ़ते आपको लगेगा ये बात यहां पर लिखने की जरूरत ही क्यों है, तो बस जरूरत सिर्फ इसीलिए है ताकि कोई भी रूम ऑफ डिबेट ना रहे, बिना बात की लिटिगेशन ना हो। तो वो भी एक बहुत ज्यादा सिंपल कानून आपके लिए है। एक और एग्जाम्पल ले लेते बेटा, आपने एक टर्म शायद सीखी होगी बचपन में, मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी है, सीखी हुई है movable and immovable property? Immovable property का कोई एग्जांपल? हाँ जी, okay, land and building. Let's suppose बेटा मैंने अनाउंसमेंट कर दी कि आज जो भी बच्चा CA inter law में 100/100 लाएगा, ये पूरी इमूवेबल प्रॉपर्टी जहां पर हम हैं वो स्टूडेंट के नाम कर दूंगा। ठीक, मेरे नाम पे यहां पर जितनी इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो सारी स्टूडेंट के नाम हो जाएगी। ये अनाउंसमेंट हो गई। एंड let's suppose बेटा तुक्के से किसी बच्चे के 100/100 लॉ में आ भी गए, तो क्या मेरे को अपनी कमिटमेंट पर रहना पड़ेगा या मैं अपनी बात से पीछे हट सकता हूं? चलो बेटा मैं अपनी बात पर तो अड़ गया, पर मैंने कहा बेटा मैंने क्या कहा था, आपके फेवर में मैं क्या करूंगा, इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो बेटा क्या ये जो लैंड एरिया है जिस पर ये बिल्डिंग टिकी हुई है, क्या वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है? अरे क्या है या नहीं? पर बेटा अर्थक्वेक में तो वो मूव कर जाती है, अर्थक्वेक आएगा तो धरती हिल सकती है ना, तो मूवेबल हुआ या इमूवेबल? इमूवेबल। अच्छा, मैंने कहा बेटा इस जमीन पर जो ये बिल्डिंग का स्ट्रक्चर खड़ा है ये मूवेबल है या इमूवेबल? पर आपने कभी वो एड देखा है, जैक से मकान उठवाएं?
देखा है कभी? तो फिर मूवेबल है या इमूवेबल? क्या है? कहीं ना लगे मूवेबल है, दोनों कहें मूवेबल है। देखो समझ लो, खुद से समझ लो क्या कह रहे हैं हम। कितने का सर मूवेबल है, it can be moved. कह रहे नहीं सर ये तो इमूवेबल है। अरे क्या हो गया, बाकी सबकी क्या सलाह बनी? <laughs> अरे बिल्डिंग मूवेबल प्रॉपर्टी है, इमूवेबल कैसे? नहीं, अमेरिका में आप देखो पूरे के पूरे घर एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो जाते हैं, पॉसिबल है, मतलब there is a possibility. अच्छा, प्लांट एंड मशीनरी मूवेबल है इमूवेबल? मूवेबल है इमूवेबल? अरे एम है आई है? एम है। अच्छा बेटा आपने कभी ये देखे जो टीवी टावर्स लगे होते हैं जहां से मोबाइल के सिग्नल्स आते हैं, ये एम है या आई है? ओके, ये तो मैंने कहा बेटा चलो बिल्डिंग को मैं आई मान लेता हूं, पर इन दरवाजों का क्या, इन चौखटों का क्या, इन शटरों का क्या, ये एम है या आई है? क्या एंट्री डाले अकाउंट्स में? मूवेबल है इमूवेबल है? चलो तो बेटा कई बार जो बातें सुनने में आसान लगती हैं, सिंपल लगती हैं, अगर थोड़ा सा ज्यादा डिग डाउन करें तो उसके अंदर भी कुछ पॉइंट्स निकल कर आ सकते हैं। तो कुछ डिबेट ना रहे इसलिए जीसीए ने ऐसी टर्म्स को भी डिफाइन कर रखा है। तो जब हम जीसीए पढ़ेंगे वहां आपको सीखने को मिलेगा कि मूवेबल क्या है, इमूवेबल क्या है। That is, क्या लॉ के लिए इमूवेबल का मतलब वो होता है जो मूव ही ना हो सके? शायद नहीं, ठीक, शायद वो डेफिनेशन सही नहीं है। लॉ के हिसाब से डेफिनेशन क्या है वो लॉ बताएगा, सीखेंगे। तो इसलिए इस टाइप की कुछ जनरल बातें आपको जीसीए में सीखने को मिलेंगी। तो ये एक अदर लॉ आपके सिलेबस में आएगा, जनरल क्लॉजेज एक्ट। अरे बनी कुछ बात, अरे बनी कुछ बात। चलो तो बेटा ये एक सिंपल सा कानून है जो आपको यहां पर पढ़ने को रहेगा। तो अदर लॉज की अगर हम बात कर रहे थे, अदर लॉज में हमने एक कानून जो पढ़ना है वो आ रहा है आपका जनरल क्लॉजेज एक्ट। दूसरा टॉपिक जो आपको पढ़ना है ये कौन सा आ रहा है आपका, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स। एंड बेटा ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग किस लिए है, because इसके आगे ना आपको एक्ट लिखा नहीं दिखेगा। अभी तक हमने देखा companies act, LLP act, GCA, general clauses act, पर इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स कोई कानून है ही नहीं। ये क्या है बेटा, ये बस इंटरप्रिटेशन करने के कुछ तरीके या रूल्स आपको सिखाएगा कि जब आप कोई भी कानून पढ़ते हो तो उसको इंटरप्रेट करने का तरीका क्या होता है, कैसे कानून को इंटरप्रेट किया जाए, उसके क्या रिपरकशंस होंगे। तो वो सब बातें आपको यहां पर सीखने को मिलेंगे। मतलब ये अपने आप में कोई कानून नहीं है, कानून को इंटरप्रिटेशन करने के कुछ बस तरीके आपको सिखाए जाएंगे। बनी कुछ बात? फॉर एग्जाम्पल बेटा आपने अकाउंट्स में शायद सीखा होगा plant and machinery depreciable asset है या नहीं? अरे is it a depreciable asset? तो प्लांट एंड मशीनरी पर हम डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं, राइट? तो बेटा आज मेरी एक कंपनी है, उसने ना 50,000 रुपए के पेड़ पौधे खरीदे हैं, पेड़ पौधे, उसको मैं रेवेन्यू की तरह पीएनएल में चार्ज करूं या plant and machinery depreciable asset हो तो डेप्रिशिएट करूं?
I have purchase some plants, हमने प्लांट्स खरीदे हैं, पेड़ पौधे, प्लांट्स। तो मेरे ख्याल से तो यार ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर था, पीएनएल में चला जाना चाहिए। पर एक बच्चा कह रहा नहीं सर ये तो प्लांट है, और प्लांट और मशीनरी तो डेप्रिशिएबल एसेट है। बेटा ये ना कोर्ट में हम ऐसे नहीं कर सकते, ये क्या बकवास है, ऐसे नहीं चलता। वो हमें पता होता है कि बकवास हो रही है, पर हमें बात तो लीगली रखनी पड़ेगी ना। तो क्या कहें, प्लांट एंड मशीनरी ये तो बात में दम है या बेकारी बात है? दम है तो मैं थोड़ा डिस्कशन को, बेकार है तो चलते हैं आगे। अच्छा बात में बेकार है, दम है, बेकार है, कितने बजे बेकार है, टाइम पास करें। कह रहे नहीं सर थोड़ा सा शायद दम है। बाकी की क्या सलाह बनी? क्या सर कौन सी आपको हमारी सुननी है, सोच के आप पहले से आए वो बताओगे। <laughs> चलो तो बड़ा कानून के अंदर कुछ रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन होते हैं, उसमें से एक रूल आपका आता है नसाइटर असोसी। अब उसकी स्पेलिंग क्या होती है बाद में जाएंगे, उसको बोलते हैं नसाइटर असोसी। वो क्या कहता है कि अगर कानून में आप कभी भी दो शब्द आपस में इकट्ठे पढ़ते हो, for example plant and machinery, तो यहां पर प्लांट का मतलब पेड़ पौधे नहीं होंगे। प्लांट अपना कलर या मीनिंग किससे ड्रॉ करेगा, समथिंग रिलेटेड टू मशीनरी। तो लॉ में जब दो शब्द आपस में इकट्ठे इस तरीके से लिखे जाते हैं, उनका इंटरप्रिटेशन इस प्रकार से होगा। तो ये कुछ इंटरप्रिटेशन कर देंगे, कायदे कानून आपको ये वाला लॉ सिखाएगा या ये वाला चैप्टर सिखाएगा। एंड इस चैप्टर की बड़ा सबसे बढ़िया बात क्या है, ये चैप्टर भी आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। मतलब ये बेटा एक ऐसा टॉपिक है जिसको अगर आप अलग से बैठ के अलग से रटने बैठ जाओगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, because ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको आप अप्लाई कर कर सीखोगे। तो पूरे लॉ की जर्नी में हमारा फोकस इंटरप्रिटेशन ही रहने वाला है। तो जब भी हम इंटरप्रिटेशन करेंगे किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन का, वहां पर इसके रूल्स हम इस्तेमाल करते हुए चलेंगे और अपने पूरी जर्नी को कंप्लीट करते हुए जब लास्ट में हम इस टॉपिक पर पहुंचेंगे, आपको ऑलरेडी लगेगा कि आपको 70-80% ये चैप्टर पहले से आता है, क्योंकि आप पूरे सिलेबस में लॉ को इंटरप्रेट करेंगे, सारे रूल्स खुद से अप्लाई करेंगे। तो एप्लीकेशन बेस्ड चैप्टर है, तो ये वाला चैप्टर भी आपका ऑटोमेटिकली पूरे सिलेबस के साथ कवर हो जाएगा। बट don't worry, last में हम पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है कि मैं कह दूंगा नहीं पढ़ेंगे तो सही, पर आपको ये चैप्टर भी पहले से आता होगा। तो ये अदर लॉ का एक टॉपिक है। एंड बेटा finally the last topic of your syllabus, that's it. ये आपका सिलेबस है। एंड वो टॉपिक कौन सा बेटा सुना होगा नाम? फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। पहले शायद आपने कोई कानून सुना होगा FERA, foreign exchange regulation act. उसको रिप्लेस या रिपील करके बेटा ये एक नया कानून हमारे देश में इंट्रोड्यूस हुआ था। अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार उस समय हुआ करती थी, तो वो हमारे देश में कानून लेकर के आए थे फेमा। तो फेरा को रिप्लेस करके एक कानून फेमा आया था। एंड ये एक बहुत इंटरेस्टिंग कानून है, एक बहुत बेहतरीन कानून है। एंड ये एक वन ऑफ those laws है जिसके ऊपर मार्केट में बहुत लिमिटेड लोगों की ग्रिप आपको देखने को मिलेगी। मतलब मार्केट में आपको टैक्स का काम करने वाले, लॉ का काम करने वाले बहुत लोग मिल जाएंगे, बट बेटा फेमा की एडवाइजरी करने वाले बहुत ही लिमिटेड लोग होते हैं, because ये कानून को बनाने का जो तरीका है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। अगर आपने इस कानून की ड्राफ्टिंग प्रॉपरली नहीं सीखी कि कानून बना कैसे है, फ्लो कैसे कर रहा है, कौन सी कैसी अथॉरिटी है, फिर इस कानून में आप जिंदगी भर स्ट्रगल करोगे। बट अगर आपने एक बार इस कानून को पढ़ने का तरीका सीख लिया कि जी इस तरीके से कानून बनाया जाता है, then it's going to be very easy for you. ये कानून भी पहले सीए फाइनल लेवल पर हुआ करता था, फर्स्ट टाइम है कि CA inter level के स्टूडेंट को फेमा पढ़ाया जा रहा है। और इसको अगर आप तरीके से पढ़ोगे बेटा, ये पूरे का पूरा FEMA as it is copy paste होता है फिर से सीए फाइनल में। मतलब जितना आप यहां पर पढ़ोगे वो फिर से कॉपी पेस्ट होकर सीए फाइनल में आएगा, तो वो आपको बाद में भी अपनी जर्नी में हेल्प करेगा। तो this is going to be a very very interesting कानून। तो फेमा ये कानून है जो हम यहां पर पढ़ने वाले हैं। जस्ट एक बेसिक डिस्कशन के लिए, क्या करता होगा ये कानून, क्या लग रहा है जी नाम से? फेमा फॉरेन एक्सचेंजेस को रेगुलेट करता होगा। तो सर आज अगर हमें घूमने जाना है, let's suppose बेटा आपने सीए करी, सीए बन गए, आज वो दिन है जब तुमने स्क्रीन खोली और स्क्रीन पर लिखा है सीए, तो फिर क्या उसके बाद घूमने जाना बनता है? कहां जाओगे घूमने? अरे सीए बनने के बाद कुछ तो सोचा होगा कि यहां घूमने जाएंगे, वैंकूवर। वाह वाह वाह। बेटा मेरे को एक चीज बताओ, ये सवाल मैं कई बैचेस में पूछ चुका और किसी भी बैच में कोई दूसरा आंसर क्यों नहीं आता? मतलब बच्चा वहीं पर अटका हुआ है। चलो let's presume बेटा आप थाईलैंड जाना चाहते हो, बच्चा थाईलैंड पे अटका हुआ है। Let's presume बेटा आपकी सीए हो गई, सीए होने के बाद आपने सोचा आप एक थाईलैंड का ट्रिप लगाएंगे, तो बेटा थाईलैंड अगर आप घूमने जाना, सॉरी थाईलैंड अगर आप घूमने जाना चाहते हैं तो बेटा क्या वहां पर आप इंडियन रुपया लेकर जा सकते हैं या वहां की करेंसी लेनी पड़ेगी? कौन सी करेंसी चलती है? ओह क्या रेट चल रहा है आजकल थाई बाट का? भाई पूरी research करके आया, कह रहे लो वो तो ठीक है, ये research ये होमवर्क मेरा कंप्लीट है। चलो तो बेटा वहां पर एक थाई बाट चलता है, थाई बाट हम बोलते हैं, BHATT, तो थाई बाट वहां की करेंसी है। तो अगर आपको वहां पर घूमने जाना है आपके पास वो करेंसी होनी चाहिए। तो बेटा क्या इंडिया में आपको थाई बाट मिल जाएगा? क्या पहले से ही यहां पर थाई बाट खरीद कर फिर जाएंगे? यस। तो बेटा लोग पहले से ही फॉरेन करेंसी अरेंज करते हैं। बेटा कहां मिलेगा? अभी नीचे निकल के बाजू में मिल जाएगा बुक शॉप पे। क्या वो थाई बाट बेच सकता है? क्यों नहीं बेच सकता? क्या दिक्कत है? अथॉरिटी नहीं है। अथॉरिटी कहां से मिलेगी? कहां लिखा है? फेमा में लिखा है बेटा। फॉरेन करेंसी का बिजनेस अगर कोई करना चाहता है, कौन फॉरेन करेंसी बेच सकता है कौन नहीं, ये फेमा बताएगा। क्योंकि यहां पर आप फॉरेन करेंसी से डील कर रहे हो और फॉरेन करेंसी हमारे देश के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। क्योंकि बेटा हमारे पास फॉरेक्स का बैलेंस बढ़ना चाहिए घटना चाहिए? बढ़ना। हमारा हमेशा कोशिश ये रहेगी कि फॉरेक्स का बैलेंस हमारा बढ़े, क्योंकि फॉरेक्स का बैलेंस बढ़ेगा तो क्या होगा? तो क्या होगा, वैल्यू बढ़ जाएगी। आज मेरे को फॉरेक्स क्यों चाहिए? मैं क्यों चाहूंगा कि मेरे देश के पास डॉलर सरप्लस में हो? वाई? बेटा डॉलर का सरप्लस बढ़ाने के लिए मुझे इंडिया से क्या करना पड़ेगा? एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट करूंगा तो मुझे बाहर से किस चीज की कमाई होगी? डॉलर की। डॉलर मेरे पास होने से क्या होगा? क्या बेटा कल को इंडिया में कोई ऐसा इंसान भी हो सकता है जो यूएस से कुछ इंपोर्ट कर रहा हो, और अगर आपने इंपोर्ट किया उसको पेमेंट किसमें करनी पड़ेगी? अगर मैंने एक्सपोर्ट करके डॉलर कमाया था तो क्या इंपोर्ट के लिए मैं डॉलर की पेमेंट देश से कर पाऊंगा? पर अगर मैंने एक्सपोर्ट करके डॉलर नहीं कमाया और मैं सिर्फ इंपोर्ट कर रहा हूं, फिर भी क्या मुझे डॉलर चाहिएगा? तो बेटा मेरा देश उस डॉलर का अरेंजमेंट कहां से करेगा? क्योंकि हमने तो एक्सपोर्ट करके कमाया नहीं। तो बेटा क्या मेरे को इंटरनेशनल मार्केट में जाकर डॉलर परचेज करना पड़ेगा?
तो क्या वहां पर मैं अपना रुपया सेल करके इंटरनेशनली डॉलर खरीद रहा हूं? तो क्या डॉलर की डिमांड बढ़ रही है और रुपए की सप्लाई बढ़ रही है? तो बेटा क्या रुपया नीचे जाएगा और डॉलर मजबूत होता जाएगा? तो that is how foreign currency works. तो ये सब चीजें हम फेमा में सीखेंगे कि ये सब काम कैसे करता है। तो बड़ा फेमा इसलिए कानून बनाया गया है जो फॉरेन करेंसी की ट्रांजैक्शंस को रेगुलेट करेगा। One of the most interesting of the laws, इसको भी पढ़ने में आपको काफी मजा आया करेगा। तो बस ये आपके CA inter का सिलेबस रहने वाला है फॉर 100 मार्क्स। अगर पूरे सिलेबस को हम समअप कर दें, बेटा कितने नंबर का पेपर है, फटाफट से आंसर आना चाहिए, बहुत टाइम लग गया। बस 100 नंबर का पेपर है। कॉर्पोरेट लॉ की वेटेज कितनी है इसके अंदर? 70 नंबर की वेटेज आपकी कॉर्पोरेट लॉ की रहेगी। कॉर्पोरेट लॉ में आपको दो ही टॉपिक पढ़ने, कंपनीज एक्ट और एलएलपी। किसी को ध्यान हो कंपनीज एक्ट में लगभग कितने सेक्शन थे? 150, 140 एंड फिर 379 से लेकर 393, ये वो लिमिटेड से सेक्शंस हमारे और आ गए थे। तो बस ये हमें 70 नंबर के लिए पढ़ना है। एंड 30 नंबर के लिए हमें क्या क्या पढ़ना है? अरे क्या क्या पढ़ना है? जीसीए और इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स और फेमा, that's it. तो बड़ा क्या लग रहा है कि सिलेबस अचीवेबल है? बिल्कुल। तो ये सिलेबस बिल्कुल कवर हो सकता है अगर हम तरीके से चले, बिल्कुल ये सिलेबस हम समा सकते हैं। तो ये इसको अचीव करना हमारे लिए काफी आसान होगा। तो हमारा इंस्टीट्यूट बड़ा दयावान है, इंटर का लॉ का सिलेबस उन्होंने बहुत आसान बनाया है। और बड़ा थोड़ी सी दया की कृपा और बरसाते हैं। इंस्टीट्यूट कह रहे हैं जी और आसान आपके लिए चीजों को कर देता हूं। कैसे? इंस्टीट्यूट ने कहा जी 70 और 30 कॉर्पोरेट और अदर लॉ तो हो गया, पर इसको मैं आपके पेपर में इवेल्युएट कैसे करूंगा? बेटा फाउंडेशन में भी आपने लॉ का पेपर लिखा होगा, वहां पे सब्जेक्टिव था ऑब्जेक्टिव था, पर यहां बेटा इंस्टीट्यूट आपके लिए चीजों को बना रहा है आसान, क्योंकि इंस्टीट्यूट क्या कर रहा है, आपका जो 100 नंबर का पेपर है इसमें से सिर्फ कितना पेपर सब्जेक्टिव आएगा? 70। बाकी पेपर आपका कैसा होगा? एमसीक्यू बेस्ड। और 30 नंबर के बेटा एमसीक्यूज आपके पेपर में आएंगे, और अगर आपने अपने एमसीक्यूज तरीके से कर लिए, मतलब मैं कहता हूं बेटा एमसीक्यू में let suppose 30/30 नहीं 25 एंड अबव तो आप स्कोर बिल्कुल कर सकते हो, क्योंकि एमसीक्यू में क्या आपको कोई रीजनिंग देनी है या सिर्फ ओएमआर शीट में सर्कल फिल करना है? तो क्या 30 नंबर के लिए लॉ लिखने का डर खत्म हो गया? क्योंकि वहां पर लॉ ही नहीं लिखना, 30 नंबर में तो सिर्फ सर्कल फिल करना है, रीजनिंग तक नहीं देनी, तो वहां पर कोई रीजनिंग नहीं देनी, सिर्फ आप सर्कल फिल कर आओगे। अगर आपने 25 नंबर भी इसमें अचीव कर लिए तो बड़ा बाकी 70 में से पास होने के लिए बेयर मिनिमम जो 40 का क्राइटेरिया, और कितने चाहिए? ये टफ क्वेश्चन है। इसमें 25 आ गए तो नालायक, उसमें कितने चाहिएंगे? 15। तो बेटा क्या 70 में से इतनी तैयारी तो तुम अगले 8-9 महीने में कर लोगे कि 15 नंबर आ जाए। और बेटा क्या तैयारी वो 15 नंबर के लिए होनी चाहिए, थोड़ी सी ज्यादा के लिए होनी चाहिए? अनडाउटेडली ज्यादा के लिए। तो जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, अपने माइंड से वो फियर निकाल देना यार 40 कैसे अचीव होगा, कैसे पास होंगे। अगर वही फियर लेके आप पढ़ते रहोगे ना तो आपके एफर्ट्स भी वो 40 के हिसाब से ही लगेंगे। मतलब अगर आपने डे 1 पे सोचा ना कि मेरे को 40 या 50 लाने हैं, तो आप अपने एफर्ट्स भी उसी हिसाब से लगाते चलोगे, ठीक है यार पास ही तो होना है, हो जाएंगे, एवरेज एफर्ट्स पुट करते नहीं। आपका टारगेट हमेशा हायर होना चाहिए, तो इसलिए बड़े टारगेट्स के साथ आप अपनी पढ़ाई करिएगा। It is very much achievable because यहां पर आपके लिए एमसीक्यू आ गया। और बेटा सबसे बढ़िया बात, नए सिलेबस में एमसीक्यू सिर्फ लॉ में है या 6 के 6 पेपर्स में? बेटा 6 के 6 पेपर्स में है। CA inter के 6 के 6 पेपर में, सीए फाइनल के 6 के 6 पेपर्स में भी है, फाइनल के भी 6 के 6 पेपर्स। और बेटा फाइनल का छठा पेपर तो ओपन बुक है, मतलब आप अपने साथ किताबें लेकर जा सकते हो। और पास्ट का एक्सपीरियंस जो हमें सिखाता है, बच्चे बकायदा अटैचियां लेकर के गए हैं किताबों की वो पेपर देने के लिए। तो इसलिए बेटा चीजें अचीवेबल हैं, अगर आप तरीके से चलोगे बिल्कुल यहां से आपकी जर्नी स्मूथ हो सकती है। तो कमिंग डाउन टू इंटर, 6 पेपर हैं, सब में आपके 30-30 नंबर के एमसीक्यू आएंगे और एमसीक्यूज को भी हम क्लास में प्रैक्टिस करते हुए चलेंगे। आज तक आईसीएआई ने जितने एमसीक्यूज भी बनाए वो आपकी क्लास में डिस्कस हो जाएंगे। तो इसलिए ये 30 नंबर अचीव करना बिल्कुल पॉसिबल है। और यहाँ पर आपकी राइटिंग स्किल्स को टेस्ट किया ही नहीं जा रहा, बाकी 70 नंबर में डेफिनेटली आपकी राइटिंग स्किल्स टेस्ट होगी, जो होनी भी चाहिए। तो बड़ा इस तरीके से आपका पेपर डिवाइडेड है। और अगर आपका मैथ स्ट्रॉन्ग है तो क्या आप एक सवाल के लिए तैयार हैं? अगर बड़ा 100 में से 70 नंबर का कॉर्पोरेट लॉ है और 100 में से 70 नंबर का सब्जेक्टिव पेपर है, तो सब्जेक्टिव पेपर में कॉर्पोरेट लॉ की वेटेज कितनी होगी? बेटा मैं मान रहा हूं कि इंटर और फाइनल में मैथ्स का सब्जेक्ट नहीं है, पर तुम तो अभी भी पढ़ के आए हो। अगर 100 में से 70 कॉर्पोरेट लॉ है, सब्जेक्टिव पेपर 70 का है, तो सब्जेक्टिव में से कितना पेपर कॉर्पोरेट लॉ का होगा? कितना? 7 7 जा। को इसमें भी कॉन्फिडेंस नहीं बोल रहे हो, हद होगी। चलो जी, तो कंपनी लॉ के वेटेज बेटा रफली आपकी रहेगी 49 मार्क्स की, अदर लॉ रहेगा 21 मार्क्स का, and so will be the case in the MCQ portion as well. मतलब सब्जेक्टिव और एमसीक्यू दोनों में आपको companies act and other law के क्वेश्चन मिक्स एंड मर्ज होकर के मिलेंगे। तो इस तरीके से आपका पेपर आएगा। तो इंस्टीट्यूट ने आपका काम काफी आसान किया है। और फिर भी अगर आपको लगता है इंस्टीट्यूट दयावान नहीं है, इंस्टीट्यूट फिर से साबित करने जा रहा है, because बेटा जो ये 30 नंबर के एमसीक्यूज हैं इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, अभी तक तो नहीं है। क्या होनी चाहिए? अपने दिल से पूछ के बताना, प्रोफेशनल लेवल सीए लेवल का कोर्स लिख रहे हो, 30 नंबर के एमसीक्यूज हैं, नेगेटिव मार्किंग होनी चाहिए? होनी तो चाहिए थी, पर नहीं है तो क्या करें। अब इंस्टीट्यूट दयावान है तो है, तो इसलिए उस दया का बिल्कुल फायदा हम उठाएंगे बेटा। कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए नलायक को पेपर में सारे एमसीक्यूज पूरे जरूर कराना, एमसीक्यूज एटलीस्ट छोड़कर मत आना, जय माता दी एबीसीडी जो तुम्हें लगता हो, जो सवाल नहीं आता उसमें भी कुछ ना कुछ कर जरूर देना, because negative marking नहीं है। तो ध्यान रखना बेटा, कोई नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं रहेगी, कोई रीजनिंग आपको नहीं देना, because OMR sheet के अंदर आपको अपना पेपर फिल करना रहेगा। केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यूज भी आपके पेपर में आएंगे। अब बेटा जब भी मैं केस स्टडी वर्ड लेता हूं ना, कई बच्चों के दिल में ऐसे दुख दुख होने लग जाता, केस स्टडी, केस स्टडी कैसे करेंगे? बेटा केस स्टडी क्या होती है? कुछ भी नहीं, आप बचपन से सारी केस स्टडी सॉल्व करके आए हो, इवन 11th 12th में भी आपने केस स्टडीज को डील किया है। केस स्टडी एग्जैक्टली क्या होती है बेटा? जो एक प्रोविजन आप पढ़ोगे उस पर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आप बनकर एक कहानी के फॉर्म में थोड़ा सा सवाल बन जाता है, ठीक। तो एक कहानी आपके लिए बनाई जाती है। फॉर एग्जाम्पल वो कह देगा एक पर्सन है मिस्टर सलमान, शूज मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, कंपनी बना के अपना बिजनेस उसने उसको ट्रांसफर कर दिया और बाद में कंपनी बंद हो गई और वही उसका सिक्योर्ड क्रेडिटर भी था, तो बताओ पैसा पहले किसको मिलेगा? तो बेटा ये केस स्टडी हो गई।
उसने आपको केस लॉ सीधे लिखने के बजाय क्या कह दिया, उसने आपको एक फैक्ट्स दे दिया और कहा जी अब इसका आंसर करिए। तो इसलिए never be feared of case study. Case studies आपका नॉर्मल प्रोविजन को ही थोड़ा सा कहानी में बुनकर बनाया जाता है और वो जरूरी भी है क्योंकि बेटा सीए बनने के बाद आपको रियल लाइफ में केस स्टडीज ही डील करनी है। अब आज मेरे पास अगर कोई क्लाइंट आएगा, क्लाइंट अपनी प्रॉब्लम लेकर ही तो आएगा ना कि सर मेरे पास ये दिक्कत है, ये इश्यूज मेरे को फेस करने पड़ रहे हैं, बताओ मैं क्या करूं। वो मेरे को ये थोड़ी ना बताएगा कि सर लॉ के इस सेक्शन को मैं पढ़ रहा था, अप्लाई कर रहा था, यहां इस लाइन में दिक्कत आ गई, वो तो मेरा एक्सपर्टीज है। तो इसलिए वो अपनी केस स्टडीज लाएगा, तो उसी की तैयारी हम करेंगे। तो केस स्टडी बेस्ड रहेगा। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो आप ध्यान रखेंगे, लास्ट तक भी मैं आपको रिमाइंड करता रहूंगा कि बेटा ओएमआर शीट में आपको जो सर्कल फिल करने हैं किससे करने होंगे, पेंसिल से। बाकी आपका जो रोल नंबर आएगा जब आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरेंगे उसमें सारी इंस्ट्रक्शंस होंगी, उन इंस्ट्रक्शंस को प्रॉपरली पढ़ लेना कि पेपर से पहले इंस्टीट्यूट अपने कुछ इंस्ट्रक्शंस को चेंज ना कर दे। एज ऑफ now आपको अपनी पेंसिल से ओएमआर शीट फिल करनी है। एंड लास्ट पॉइंट जो बड़ा जरूरी है बेटा, जब आप अपना पेपर लिख देंगे लॉ का, पेपर लिखने के बाद ऑब्वियसली आपकी सब्जेक्टिव की आंसर शीट होगी जो आप एग्जामिनर को देंगे, ओएमआर की आंसर शीट होगी जो आप एग्जामिनर को देंगे, पर एग्जामिनर को एक और चीज आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी, क्या, एमसीक्यू का क्वेश्चन पेपर। तो आपका सब्जेक्टिव का जो क्वेश्चन पेपर है वो तो आप अपने साथ बाहर ला सकते हो, पर एमसीक्यू वाला क्वेश्चन पेपर आपको बाहर लाना अलाउड नहीं है। लेटली कुछ स्टूडेंट्स बाहर लेकर के आए हैं, institute has been very strict regarding this requirement, तो इसलिए एमसीक्यू का क्वेश्चन पेपर आपको बाहर लाना अलाउड नहीं है, वो आपको वहीं एग्जामिनेशन सेंटर पर ही सबमिट करना होगा। वहां पर जो भी इन्विजिलेटर होगा वो भी ये बात आपको रिमाइंड करेगा, पर फिर भी आप ध्यान रखेंगे आपको ये पेपर साथ लेकर नहीं आना। ये रिक्वायरमेंट हो सकता है इंस्टीट्यूट लेटर ऑन रिलैक्स कर दे, पर आपको बेकार बाद में अभी कंफ्यूज नहीं होना है। अभी जो रिक्वायरमेंट है वो यही है कि आप अपने साथ एमसीक्यू का क्वेश्चन पेपर लेकर के नहीं आ सकते। ठीक, बच्चे इतना डर जाते हैं इससे कहीं तो सब्जेक्टिव का भी छोड़ाते हैं, या कोई नहीं रख लो सारा, तो इसलिए एमसीक्यू का बेटा क्वेश्चन पेपर आप साथ कैरी बिल्कुल भी नहीं करेंगे, उस बात का आप खास ध्यान रखिएगा, आपका पूरा पेपर कैंसिल हो सकता है। ठीक, लेटली इंस्टीट्यूट इस रिक्वायरमेंट को लेकर बड़ा स्ट्रिक्ट हुआ है, because बच्चे बाहर ले आते हैं, एमसीक्यूज पब्लिक डोमेन में आ जाते हैं, इंस्टीट्यूट को वो चीज पसंद नहीं है, तो इसलिए वो सब चीजों का आपको ध्यान रखना होगा। तो बड़ा ये आने वाला है हमारा सिलेबस, और ये जो पूरा सिलेबस हमारा आने वाला है इसको अचीव करने के लिए हम क्या क्या टूल्स इस्तेमाल करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो बड़ा इसको अचीव करने के लिए हमारे पास आएंगे यहाँ पर दो किताबें, कॉर्पोरेट एंड अदर लॉज की वॉल्यूम 1 एंड वॉल्यूम 2। तो बड़ा ये बिल्कुल लेटेस्ट आपकी किताबें हैं, this is going to be our volume number 1 जो आप देख पा रहे हो, ये हमारी वॉल्यूम नंबर 2 आएगी। तो ये दो किताबों में आपका पूरा 100 मार्क्स का A to Z सारा का सारा सिलेबस कवर्ड है। इन बुक्स के अंदर जो चीजें मैं थोड़ा सा आपको गाइड कर देता हूं, वैसे तो बुक्स आपको मिलेंगे तो आपको पता चल जाएगा। बेटा आपका 100 मार्क्स की A to Z सारी कवरेज इसमें है। एक सवाल जो कई बार आ जाता है, सर क्या इन किताबों को पढ़ने के बाद मेरे को स्टडी मैट अलग से पढ़ना पड़ेगा? तो बड़ा अगर मेरे से पढ़ने के बाद आपको स्टडी मैट अलग से पढ़ना पड़े, कोई और कंटेंट अलग से पढ़ना पड़े, तो फिर मेरे पढ़ाने का फायदा ही नहीं, फिर आपका कोचिंग लगाने का कोई पर्पस ही नहीं है। आपने जब कोचिंग लगाई है वो इसी पर्पस से लगाई है कि वो सारा होमवर्क मैं आपके लिए करूं, मतलब मैं सिर्फ ये बता दूं बेटा ये पढ़ना है, ऐसे पढ़ना है, आपको खुद से अलग से एफर्ट्स कंटेंट को सर्च करने में ना लगाना पड़े, तो सारा कंटेंट पर कैसे काम होना है वो मेरी जिम्मेवारी है। तो आप निश्चिंत होकर इन बुक से अपनी पढ़ाई करिए, इन बुक से बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, आपका पूरा स्टडी मैट यहां पर कवर्ड है, स्टडी मैट से कुछ ना कुछ ज्यादा ही कवरेज आपको मिलेगी। बेटा इस बुक के अंदर सारी चीजें आपको कलर में हाईलाइट मिलेंगी, कैसे वो कलर कॉम्बिनेशंस का इस्तेमाल हुआ है, जैसे जैसे सिलेबस में आगे बढ़ेंगे I will be guiding you through that.
और आज तक टिल डेट ICAI ने जितने सवाल बनाए हैं, मतलब पिछले 7-8 साल के जितने पेपर्स थे, जितनी RTPs थी, जितनी MTPs थी, जितने स्टडी मटेरियल थे, किसी में भी अगर इंस्टीट्यूट का कोई भी क्वेश्चन आया था, A to Z हर सवाल आपको यहां पर कवर्ड मिलेगा। मतलब कोई सवाल ऐसा नहीं होगा जो आपको इस बुक में कवर्ड ना मिले, इंक्लूडिंग your मई 2024 जो जस्ट अभी लेटेस्ट एड गया उसका क्वेश्चन पेपर, बड़ा उसके सवाल भी आपके इस बुक में कवर्ड हैं, इंक्लूडिंग सितंबर 2024 जो भी अटेम्प्ट आएगा उसकी RTP, क्योंकि जब मैंने बुक फाइनलाइज करी थी तब तक RTP आ चुकी थी, तो उसके सवाल भी आपको इस बुक में कवर्ड मिलेंगे। हाँ, जो इस बुक में कवर्ड नहीं होगा वो नहीं होगा सितंबर का पेपर, जनवरी का पेपर, तो वो जैसे जैसे हमारा बैच आगे बढ़ेगा, बैच के दौरान जो पेपर आ जाएगा वो बैच के साथ हम सॉल्व कर लेंगे, जो बैच के बाद आएगा उसको यूट्यूब वगैरह पर हम शेयर कर दिया करेंगे, वहां से आप लोग प्रैक्टिस कर पाएंगे। But till date each and every content is covered in this. मतलब इसके बाद आपको कोई स्कैनर वैनर करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आप कोई स्कैनर उठाकर देख लेना पड़ा, कोई सवाल ऐसा होगा ही नहीं जो आपको इस बुक में कवर्ड ना मिले। और वो इतनी कॉन्फिडेंस है मैं इसलिए कह पा रहा हूँ, वो मैंने बहुत समय लगा करके उन चीजों को इस बुक में तरीके से कवर किया है, तो that is why I am able to say this. तो अगर आप ये कर जाते हैं कोई सवाल आपके लिए अनटच नहीं रहेगा। पर बेटा हमारा फोकस सवालों पर ज्यादा होना चाहिए या प्रोविजंस पर ज्यादा होना चाहिए? अनडाउटेडली प्रोविजन, क्योंकि एक बार अगर हमने लॉ के प्रोविजंस को तरीके से सीख लिया, फिर चाहे वो सब्जेक्टिव में आ जाए, ऑब्जेक्टिव में आ जाए, कोई नया सवाल बन करके आ जाए, कोई फर्क हमें नहीं पड़ेगा। अगर मैं लॉ का प्रावधान पता है, हम आसानी से चीजों को टैकल कर पाएंगे। फिर भी क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस करेंगे, A to Z जितने सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं सब आपको इस बुक में कवर्ड मिलेंगे। इससे बाहर आपको कोई सवाल एक्स्ट्रा देखने को नहीं मिलेगा, ये मेरी गारंटी आपके लिए है। सर सब्जेक्टिव क्वेश्चन तो बता दिए, what about MCQ? थोड़ा एमसीक्यूज के लिए ये आएगा हमारा थर्ड टूल, जो होगी हमारी एमसीक्यू बुकलेट। तो ये लेटेस्ट एकदम एमसीक्यू बुकलेट है जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपके एमसीक्यूज हैं, stand alone MCQs, case study based MCQ, each and every MCQ you will find in this. आज तक इंस्टीट्यूट ने जितनी आरटीपी में, जितनी एमटीपीज में, जितनी अपनी एमसीक्यू बुकलेट में, जितने सवाल इंस्टीट्यूट ने आज तक कभी भी बनाए हैं, A to Z सब आपको इस बुक में कवर्ड मिलेंगे। ऑब्वियसली मैंने भी अपनी तरफ से इसमें बहुत सारे एमसीक्यूज डाले, पर उन सबका कॉम्बिनेशन आपको मिलेगा। इन नटशेल ये बुकलेट अगर आपने कर ली, एमसीक्यूज की कहीं और से आपको प्रैक्टिस नहीं करनी पड़ेगी। एंड don't worry, ऐसा नहीं है कि मैं क्लास में पढ़ाकर आपको कह दूंगा बेटा एमसीक्यूज खुद से सॉल्व करने, नहीं, हम क्लासेस में साथ साथ भी सॉल्व करते चलेंगे, तो आपकी 80-90% से ज्यादा MCQ booklet with class cover हो जाएगी। तो मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आपका कंटेंट क्लास के दौरान ही कवर्ड हो। बस उसमें आपसे एक्सपेक्टेड ये होगा कि जब हम क्लासेस में सॉल्व कर रहे हैं पूरी पार्टिसिपेशन के साथ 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 उसको सॉल्व करते हुए चले, तो बेटा उसे सारे एमसीक्यूज की तैयारी भी आपकी यहाँ पर हो जाएगी। तो ये बेटा हमारे आए तीन टूल, पर इसके बाद एक लास्ट टूल जो आपको और मिलेगा जिसके साथ हमारी सारे टूल्स कवर अप हो जाएंगे CA inter law के लिए, and that is going to be our CA inter law की कॉम्पैक्ट बुक। तो बेटा ये कॉम्पैक्ट बुक हमारी आती है, ये थोड़ी सी कॉम्पैक्ट बुक है, मतलब पतली सी बुक है। इसमें बेटा आपने जितना भी कवरेज किया होगा अपने पूरे सिलेबस का 100 मार्क्स के लिए, A to Z आपके सारे के सारे प्रावधान जो आपके सिलेबस में हैं, those are compiled in 50 pages.
50। तो आपका पूरा CA inter का जो सिलेबस है वो 50 पेजेस में आपको इस बुक में समराइज्ड मिलेगा। ये बुक बनाने का एजेंडा सिर्फ यही है, आपको ये समझ आ जाए कि सिलेबस इतना भी ज्यादा नहीं है कि उसको हम समा ही ना पाए, वो सिलेबस समाया जा सकता है। एंड बेटा ये बुक सबसे ज्यादा आपके लिए हेल्पफुल होती है पेपर से लास्ट दिन पर, क्योंकि पेपर से पहले लगभग आपको 1.5 दिन की छुट्टी मिलती है और उस 1.5 दिन के हॉलीडे में पूरी बुक को इन डेप्थ वहां से पढ़ पाना कुछ बच्चों के लिए शायद पॉसिबल ना हो। पर बेटा क्या 50 पेजेस पेपर से पहले आप रिवाइज कर सकते हो? बिल्कुल बेटा, इंटर लेवल पर इतना तो हम कर पाएंगे। और अगर आप इन 50 पेजेस को तरीके से रिवाइज कर कर चले गए, पेपर में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि बेटा होता क्या है, हम पूरे साल चीजों को तरीके से पढ़ते हैं, पर लास्ट मिनट में आकर हम इतना पैनिक कर जाते हैं कि उन चीजों को दोबारा से कंपाइल नहीं कर पाते। तो पेपर में यह तो लगता है कि यार ये पढ़ा तो था, इसका कुछ आंसर भी था, पर एग्जैक्ट आंसर क्या था वो याद नहीं आ पाता, क्योंकि वो सिलेबस इतना ज्यादा है। तो इसलिए लास्ट मिनट में अगर आप इसको कंपाइल प्रॉपरली कर कर चले जाएंगे, पेपर में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। तो I tried कि आपका पूरा सिलेबस विद इन 50 पेजेस इस बुक में समराइज्ड है। तो ये बेटा मेरी तरफ से आपके लिए 4 टूल्स होने वाले हैं, इनको आप तरीके से कर जाना, फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ मैं आपको कह रहा हूं, पेपर में आपको कोई भी दिक्कत इसके बाद नहीं आने वाली। कोई और कंटेंट आपको अलग से नहीं करना पड़ेगा। हाँ, अलग से जो करना है वो मैं आपको बता चुका हूं, सितंबर का पेपर, सितंबर की एमटीपी, जनवरी का पेपर, जनवरी की एमटीपी, जो विद टाइम आएंगी उनको हम सॉल्व करते हुए चलेंगे, पर उनके भी मैक्सिमम क्वेश्चन ऑलरेडी आपकी बुक में कवर्ड होंगे। तो ये भी मेरी गारंटी है, तो इसलिए आपको कहीं से कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ये आपका सिलेबस है और यही हमारी जर्नी रहने वाली है अगले लगभग 3 महीने, ये सिलेबस हम कवर करते हुए चलेंगे। कोई सवाल जवाब यहां तक हो तो पूछ लीजिए। बस बहुत है आज के लिए, टफ डे है, काफी हो गया। हाँ जी, कोई सवाल जवाब, एनी क्वेश्चंस, कुछ भी, प्लीज फील फ्री। एंड बेटा हम अपने डिस्कशंस एंड क्लासेस को बड़ा ओपन रखा करेंगे, आपके पास हमेशा पूरा मौका होगा कोई भी सवाल पूछने के लिए। Always be shameless to ask your doubts. कोई भी डाउट है कभी भी है उसको उसी मोमेंट पूछ लेना, कोशिश करके बेटा इसी समय पूछ लेना। कई बच्चे होते हैं सोचते हैं क्लास के बाद पूछेंगे, तो क्यों क्लास के बाद अपना टाइम खोटी करना है। क्लास में जब मैं आपको समय दे रहा हूँ डाउट पूछने का, कोई भी सवाल है इमीडिएटली पूछिए। सवाल बेतुका भी हो सकता है, खराब भी हो सकता है, पर उसका रिपरकशन क्या होगा, शायद बाकी बच्चे थोड़ा सा हंस लेंगे, शायद मैं थोड़ा सा हंस लूंगा, पर आपका डाउट तो रिजॉल्व हो गया, ठीक। तो वो डाउट जिंदगी भर आपको फिर परेशान नहीं करेगा। तो जैसा मर्जी जहां भी आपका डाउट रहे आप बिंदास मेरे से पूछ सकते हैं। फॉर लाइव स्टूडेंट्स, जितने भी बच्चे लाइव एट होम ये क्लास देखेंगे, लाइव एट सेंटर, आपके पास एक चैट विंडो होगी, उसमें आप रियल टाइम बेसिस पर अपने डाउट्स मुझे भेज सकते हैं। कई बार मैं जब प्रोविजन समझा रहा होता हूँ, मेरा फोकस स्क्रीन के ऊपर नहीं होता, स्क्रीन पर अगर मैं देखूंगा तो डेफिनेटली आपको रिवर्ट करूंगा, वरना जैसी प्रोविजन मैं कंप्लीट कर दूंगा उसके बाद मैं आपका डाउट जरूर एड्रेस करूंगा। तो जब मैं समझा रहा हूं उस समय के लिए थोड़ा सा डाउट होल्ड पर रखना, let me complete a particular topic, फिर जो भी आपका डाउट होगा आप उसी समय मेरे से पूछ पाएंगे। I will be definitely happy to resolve it. जितने भी गूगल ड्राइव स्टूडेंट्स ये क्लास देखेंगे, आपको एक इंट्रोडक्टरी वीडियो ऑलरेडी मिल गई होगी, उसमें मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऑलरेडी आपके पास शेयर्ड है, तो आप अपने डाउट्स व्हाट्सएप बेसिस पर भी पूछ पाएंगे। तो इसलिए आप मुझे व्हाट्सएप करिएगा, आपके डाउट्स व्हाट्सएप पर भी रिजॉल्व होंगे। तो don't worry, आपके डाउट्स मेरे लिए बड़े इंपॉर्टेंट है, ये मैं क्लियर कर सकता हूँ बस। और सुनाओ, सब बढ़िया? 2-3 मिनट बातें कर लें या चलें अगले टॉपिक पर, निपटाएं फटाफट से आज का टारगेट। बातें कर लो, पर मेरे से करनी है, आपस में नहीं करनी।
क्या चलिए, बहुत मजा आया आप सबके साथ बातें करके। हाँ जी बेटा, ये क्लासेस आपकी जनवरी 25 अटेम्प्ट को भी बिल्कुल टारगेट करेंगी। अच्छा, कितने बच्चों के यहाँ पर फाउंडेशन में सबसे बताना लॉ में सबसे कम नंबर थे सारे सब्जेक्ट्स में? यही होता है generally, more than 50% of the crowd. कोई नहीं बेटा, इंटर में आपकी स्टोरी अल्ट्रा की रिवर्स हो जाए, मतलब इंटर में आपसे सवाल ये पूछा जाएगा कि बेटा ग्रुप 1 में सबसे ज़्यादा सब्जेक्ट या नंबर के सब्जेक्ट में आप लाए, वहाँ पर आप लॉ का नाम ले पाएँ, ये हमारा टारगेट रहेगा। हाँ जी, एक नॉर्मल सा डाउट है तो नॉर्मली पूछो। चलो, बिग फोर कंपनीज होती हैं, ओके। हाँ, बच्चे टैक्स और ऑडिट में जाते हैं, बिल्कुल। डोमेन्स बहुत सारे होते हैं, पर जनरली जो आर्टिकल्स हायर किए जाते हैं इन्हीं फील्ड में किए जाते हैं। सिलेबस के साथ साथ मैं आपको उनके लिए भी गाइड करता रहूंगा कि बिग फोर सबको पता होगा, बिग फोर किसी को ना आइडिया हो बिग फोर ये क्या होता है? चलो सबको आइडिया। तो बिग फोर बेटा ग्लोबल सबसे बड़ी चार फर्म्स है, नाम क्या क्या है बिग फोर के? Deloitte, KPMG, PwC and EY। EY थोड़ा सा मेरे दिल के नजदीक ज्यादा रहती है because I have personally worked with EY। मैंने सीए करने के बाद या सीए फाइनल के बाद EY में ही काम किया था, लगभग 7-8 महीने तक मेरा वो स्टेंट रहा था EY के साथ। तो वहां पर M&A tax या transaction tax, mergers and acquisition करके एक डिपार्टमेंट होता है, तो there I worked. पर फिर बाद में teaching का ऑप्शन आ गया था तो मैं इधर आ गया, तो इसलिए EY के साथ थोड़े से लिंक्स मेरे ज़्यादा हैं। मेरी wife she is currently working with EY only, तो वो EY के साथ ही है, तो इसलिए EY थोड़ा सा ज़्यादा कनेक्ट है। बाकी तो बिग फोर सारी हैं। सर आपकी शादी हो गई? <laughs> बेटा मेरे बच्चे भी हो चुके हैं। तो my wife is Iti Agarwal, अगर आपने कभी नाम सुना हो तो ठीक। तो उनके अचीवमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, वो जीवन में मतलब बहुत ज़्यादा बेटर चीज़ें अचीव कर चुकी हैं। She was CA, sorry 12th class में India topper, CA inter rank 1, CA final rank 1, CS XG rank 1, CS final rank 3, इस टाइप का उनका एकेडमिक करियर है। Currently she is working with EY international taxation. हाँ अंकुर, मैम की ही बता रहा हूँ, मैम EY में, मैं तो चलो EY छोड़ करके आ चुका हूँ। बहुत बढ़िया सलीम बच्चा, अगर से ग्रेजुएशन लॉ में 50 में से 45 नंबर है, ओके बेटा ग्रेजुएशन ठीक है, क्या क्या ही कहूँगा। मैंने भी अपनी बुक पे अपने ग्रेजुएशन के मार्क्स तो लिखे हैं, शायद मेरे पता नहीं कितने 90 या 97 कितने थे, I don't remember. Graduation में तो नंबर आ जाते हैं, कॉलेज में कौन पढ़ता है सबको पता है। वो आज भी वही चलती है क्या, सुचित्रा पब्लिकेशन क्या आता था वो 10 ईयर्स, शिवदास, हाँ शिवदास, वही पढ़ के बच्चे पास हो जाते थे। हाँ, तो मैं भी हंसराज में था, वहां पे भी मिलती थी ये किताब। हाँ मैं था तो ठीक है, हम भी वही सब पढ़ के पास हुए। चलिए बेटा, बड़ा मजा आया आपसे बातचीत करके। फिर चले अगले टॉपिक पे, निपटाते हैं आज का टारगेट, फिर आप लोगों को बढ़िया सा ब्रेक भी मिल जाएगा। टारगेट क्या था अगला? अरे यार मेरे को बता दिया करो। दो टारगेट थे, एक तो सिलेबस को समझना, एक ओवरव्यू आपको मिल गया आपके पेपर का, लिखने की जरूरत थी नहीं, वो आपकी बुक में सब कवर्ड है, आपको मिल जाएगा। दूसरा टारगेट था क्या? अच्छा, लॉ के रिगार्डिंग कुछ बात। अमन कह रहे सर फाउंडेशन लॉ में अच्छे नंबर कैसे लाएं? ये फाउंडेशन के टीचर को परेशान करो। <laughs> कभी अमन फुर्सत में बात करेंगे, अब अभी तो उस चीज का टाइम नहीं है, कोई नहीं, will discuss it. चलते बेटा अपनी जर्नी पर। चलो थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं, and this is going to be very light discussion. सबसे पहली बात, एक हैंड आउट आप सबको मिला होगा आज क्लास से पहले, किसी बच्चे के पास हैंड आउट नहीं है तो वो बता दे, सबके पास है यहाँ पे? चलो गुड। एंड भाई जितने भी हमारे लाइव वर्चुअल स्टूडेंट्स हैं, आज की इस क्लास में भी हम डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। कुछ देर में मैं एक हैंड आउट इस्तेमाल करूंगा। जितने भी हमारे लाइव एट होम या गूगल ड्राइव स्टूडेंट्स हैं, आपको वो हैंड आउट हमारे Telegram चैनल से मिल जाएगा, तो वहां से आप डाउनलोड कर लेना। तो हमारा Telegram चैनल है ca_law_harshgupta। आप इस पर जाएंगे तो उस पर क्लास से पहले मैंने वो हैंड आउट अपलोड कर दिया है, तो वहां जाकर के आप उस हैंड आउट को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो जितने भी हमारे Google Drive live at home students हैं, ये हैंड आउट बस डाउनलोड करके अभी के लिए अपने पास रखना, we will be using it, इसका इस्तेमाल हम करेंगे। किसी बच्चे के पास नहीं है प्लीज भाई बाहर से कलेक्ट कर लेना। एंड ये हमारा Telegram चैनल है बेटा। आप सबसे भी एक रिक्वेस्ट रहेगी कि जब तक हमारा बैच चलेगा, या मैं कहूं जब तक आपका पेपर नहीं हो जाता, आप इस Telegram चैनल पर मेरे साथ कनेक्टेड रहेंगे, क्योंकि मुझे जितनी भी ऑफिशियल कम्युनिकेशंस आपको देनी होंगी इसी Telegram चैनल के थ्रू आएंगी। तो इसलिए टिल your examination आप इस पर मेरे साथ कनेक्टेड रहना। विद टाइम बहुत सारे रिसोर्सेज होंगे जो मैं आपके साथ शेयर करता रहूंगा। एक बार आपका पेपर हो जाए then you can definitely quit this channel, but till your exam आप मेरे साथ इस चैनल पर कनेक्टेड रहेंगे। किसी बच्चे को आइडिया नहीं तो बेटा Telegram एक ऐप है, ठीक, तो Telegram वो चिट्ठी नहीं आ रही है, ऐप एक ऐप डाउनलोड करके वहां पर चैनल्स होते हैं, आप सर्च करेंगे ca_law_harshgupta, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। कोई भी ऑफिशियल कम्युनिकेशन होगा मैं इसी के थ्रू बताऊंगा। कभी कोई क्लास है नहीं है, क्लास कैंसिल है, कोई इमरजेंसी है, व्हाटएवर, कोई भी अगर ऑफिशियल कम्युनिकेशन है, आपको किसी भी ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन पर रिलाई नहीं करना कि दोस्त ने कह दिया था क्लास कैंसिल नहीं है, मैडम ने ये कह दिया था। जो भी कम्युनिकेशन होगा इस चैनल के थ्रू मैं आपको प्रोवाइड किया करूंगा, ठीक। तो जितनी भी ऑफिशियल कम्युनिकेशन है मेरे थ्रू यहां से आपको मिलेगी, सिर्फ यहीं से आपको सारी बातों का ध्यान रखना है। तो मैं टाइम टू टाइम यहां से आपको इंटीमेट करता रहूंगा। And this is a channel, मतलब this is going to be a one way communication. यहां पर आप मैसेज बैक नहीं कर पाओगे, यहां पर सिर्फ मैं आपको मैसेज कर पाऊंगा, क्योंकि अगर मैंने आपको मैसेज बैक करने का राइट दे दिया तो फिर मेरे मैसेजेस बच्चों तक पहुंच ही नहीं पाएंगे। तो this is a channel, तो जो भी ऑफिशियल कम्युनिकेशन होगी मैं इसके थ्रू आपको प्रोवाइड करता रहूंगा।
अगली क्लास बेटा जब हम स्टार्ट करेंगे तब आपके पास किताबें होनी चाहिए। नेक्स्ट क्लास से हम बुक्स का इस्तेमाल करेंगे, पर कई बच्चों के पास अभी बुक्स नहीं होंगी, वर्चुअल स्टूडेंट के पास किताबें पहुंचेंगी। तो आज की क्लास के बाद जो आपका चैप्टर नंबर 1 है जो हम सबसे पहले पढ़ेंगे, उसका पीडीएफ भी मैं Telegram पर अपलोड कर दूंगा, तो वहां से आप वो चैप्टर अपने पास मीनवाइल डाउनलोड करके उससे अपना काम चला सकते हैं। जैसे आपके पास किताबें आ जाएंगी फिर आपका काम आगे चल जाएगा। तो चैप्टर 1 का पीडीएफ आपको वहां से मिल जाएगा। तो बेटा टिल एग्जाम आप यहाँ पर कनेक्टेड रहना, आपको बहुत सारे रिसोर्सेज मिलेंगे। एंड आप सबके जो भी डाउट्स होंगे, लाइव वाले बच्चों को तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो के थ्रू बताया है, बट आप फेस टू फेस में जितने भी बच्चे यहाँ पर बैठे हैं, आपके डाउट्स पहली प्रायोरिटी आपकी क्या होनी चाहिए कि face to face in person ही आप क्लियर करो। उसमें भी कैसे क्लियर करो बेटा, फेस टू फेस में आपके पास सबसे बेस्ट मौका होगा क्लास के दौरान ही, वो आपका टाइम सबसे ज्यादा बचाएगा कि जैसे ही मैंने कोई टॉपिक पढ़ा है मैं आपको समय दूंगा, कोई डाउट है इंस्टेंटली आप हैंड रेस करके अपने डाउट पूछिए, आपके पास माइक आएगा, आप माइक पर डाउट पूछेंगे। अगर आपको लगता है आपका कंफर्ट जोन नहीं है, ब्रेक में मैं यहीं रहूंगा, जो आपको क्लास के अंदर ब्रेक मिलेगा ब्रेक के दौरान आप डाउट पूछ सकते हैं। क्लास के बाद मैं तो यहीं रहने वाला हूं, आप डाउट पूछ पाएंगे। एंड क्लास से पहले भी जनरली मैं मॉर्निंग में 10-15 मिनट जल्दी आ जाता हूं, तो आप मॉर्निंग में भी मेरे से अपने डाउट्स टेकअप कर सकते हैं। तो ये आपका डाउट टेकअप करने का रहेगा। एंड जितने भी हमारे वर्चुअल स्टूडेंट्स हैं बेटा, आपके पास ऑलरेडी हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आ गया होगा, किसी ने मिस किया तो मैं बता रहा हूँ, this is my contact number 8130024375। ये मेरा पर्सनल कॉन्टैक्ट है बेटा। आपके जो भी क्वेरीज हैं आप मुझे यहाँ पर व्हाट्सएप करेंगे। व्हाट्सएप का रिप्लाई ऑब्वियसली आपको इंस्टेंटली मिले इसकी कोई गारंटी नहीं है, because जैसे अभी मैं क्लास पढ़ा रहा हूँ, अगर आप डाउट कर रहे हैं मैं नहीं रिप्लाई कर पाऊंगा। I will take a time of somewhere around 1 to 2 days। Instantly देखा मैं इंस्टेंटली रिवर्ट करूंगा, पर आप 1 से 2 दिन का गैप रख करके चलिएगा। But don't worry, virtual students के लिए सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि हम कोशिश करके क्लास के अंदर ही सारे डाउट्स केटर करेंगे। पढ़ाते हुए मुझे इतना एक्सपीरियंस हो चुका है कि कहां बच्चे को ज्यादा दिक्कत आएगी, वो मेरे को एक आइडिया रहता है, तो मैं वहां पर ऑलरेडी ज्यादा समय लगाता जाऊंगा। फेस टू फेस में जितने डाउट्स होंगे वो क्लास का ही पार्ट बनेंगे, बट फिर भी I can not deny this fact कि आपकी क्रिएटिविटी है, आपका क्रिएटिव माइंड, आप कोई नया डाउट निकाल कर ला सकते हैं। तो जो भी आपके डाउट्स होंगे आप इस पर पूछेंगे, पर 1 से 2 दिन का समय यहाँ पर लगेगा। और फेस टू फेस बच्चों से मेरी रिक्वेस्ट है, नलायक को अपने डाउट फेस टू फेस ही पूछना। जब आपने फेस टू फेस बैच लगाया वो सबसे बड़ा एडवांटेज है। वो कई बच्चे व्हाट्सएप के थ्रू डाउट पूछते हैं, पर उस केस में आपका ही डाउट डिले होगा, तो इसलिए बेटर रहेगा कि आप इन पर्सन डाउट पूछें। बाकी कोई Google Drive virtual student centre पर क्लास के बाद अगर आ सकते हैं तो you are most welcome, यहाँ पर मैं आपके लिए अवेलेबल रहूंगा। हाँ जी हर्ष, वो उसके रिगार्डिंग भी आपको क्लासेस के दौरान बता दिया जाएगा। चलो बेटा चलते हैं फिर आगे और करते हैं अपनी आगे की जर्नी को स्टार्ट। अब जो डिस्कशन हम करेंगे ये पेपर के लिए बिल्कुल भी रेलिवेंट नहीं होने वाला, जो भी बातें हम सीखने वाले हैं इसमें से एक भी सवाल आपके एग्जाम में नहीं आएगा, तो इसलिए अपने माथे पर से वो प्रेशर हटा देना कि सर जो पढ़ा रहे हैं वो मेरे को याद करना है, और एक ओपन माइंड से अपनी नॉलेज एनहांस करने के लिए उस सारे डिस्कशन का पार्ट बनिएगा। तो अब हम अपनी लॉ की जर्नी स्टार्ट करने जा रहे हैं, और जब हम लॉ की बात करते हैं या लीगल जर्नी की बात करते हैं, लीगली अगर मैं आपसे पूछूं कि हमारे देश में जब लॉ की बात होती है तो हमारे देश में अगर सबसे बड़ी अथॉरिटी कानून के पर्सपेक्टिव से देखी जाए तो आपके हिसाब से हमारे देश में सबसे बड़ी अथॉरिटी किसकी होती होगी?
जो भी आपको लगता है कि जी जब हम लॉ की बात कर रहे हैं, कानून की बात, सबसे बड़ी अथॉरिटी अगर कोई है तो ये है। चलो कुछ कुछ आंसर्स मेरे पास आ रहे हैं, मैं स्क्रीन पर लिखता जाता हूं, आप मुझे बताते भी चलना। एक आंसर मेरे पास यहां पर आया है पार्लियामेंट, कि सर हमारे देश की जो संसद है पार्लियामेंट, वो सबसे बड़ी अथॉरिटी होती है। तो जी पार्लियामेंट सबसे बड़ी अथॉरिटी है, कितने बच्चों का यह मानना है? अच्छा, पार्लियामेंट में क्या क्या आता है? लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट, इन तीनों को मिलाकर के हम हमारे देश की संसद या पार्लियामेंट कहते हैं। और बेटा आपको आइडिया हो तो हमारे देश में कानून भी कौन बनाता है? पार्लियामेंट ही बनाती है। सही में सिंपल है बेटा, कोई भी कानून एक्ट बनने से पहले क्या होता है? बिल। बिल मतलब एक ड्राफ्ट लॉ, उसको कहां कहां पास कराना पड़ता है? लोकसभा, राज्यसभा एंड और क्या बन जाता है? एक्ट। तो लॉ पास भी कौन करती है एक तरह से? तो सबसे बड़ी अथॉरिटी पार्लियामेंट है। कितने बच्चे इस आंसर के साथ हैं? I will say 30% of the class is with parliament की सबसे बड़ी अथॉरिटी पार्लियामेंट है। ओके, और कोई आंसर भी? बाकी बच्चों का क्या जवाब बना फिर? चलो एक दो आंसर और हैं, आप बताना। एक आंसर मेरे पास आया सर गवर्नमेंट, कि सबसे बड़ी अथॉरिटी होती है सरकार की, सरकार जिसकी पावर उसकी। हाँ जी, कितने बच्चे सरकार के साथ हैं? कोई सरकार के साथ? <laughs> हाँ जी, कितने बच्चे गवर्नमेंट के साथ है कि government is the supreme most authority in our country? कोई भी नहीं। एंड बेटा जो बच्चे पार्लियामेंट के साथ थे पर सरकार के साथ नहीं है, इसका मतलब पार्लियामेंट और गवर्नमेंट में अंतर है। कितने बच्चों का मानना है सर पार्लियामेंट और गवर्नमेंट में डिफरेंस है? कितने के नहीं सर एक ही बात है। बाकी की क्या सलाह बनी? बाकी सब किसके साथ हैं? राहुल गांधी के साथ है। अच्छा चलो इसके भी आंसर ढूंढेंगे। चलो एक और आंसर आया मेरे पास, एक आंसर आया जी मेरे पास, सबसे बड़ी अथॉरिटी अगर हमारे देश में कोई है तो वो है Supreme Court, Supreme Court of India. Supreme Court को बेटा कई बार एक और नाम से एड्रेस कर दिया जाता है, कुछ न्यूज़पेपर या न्यूज आर्टिकल्स में आप देख सुनेंगे एपेक्स कोर्ट। एपेक्स मतलब टॉप नॉच, सबसे बड़ी अथॉरिटी, सुप्रीम मोस्ट। तो बेटा supreme most authority is the Supreme Court of India, because वो पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए कानूनों को भी क्वेश्चन कर सकता है। तो कितने बच्चों को मानना है सर सुप्रीम कोर्ट हमारे देश की सबसे बड़ी अथॉरिटी है? एंड सुप्रीम कोर्ट के बजाय जो टॉप नॉच जज होते हैं उनको क्या बोला जाता है? CJ, chief justice of India. ठीक, तो चीफ जस्टिस आप सुनते होंगे, तो चीफ जस्टिस, तो सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ी अथॉरिटी है। फिर से कितने बच्चे सुप्रीम कोर्ट के साथ थे? I will say 10% maybe 5% of the class. चलो ओके, एक दो आंसर्स और हैं, चलो मैं अपनी तरफ से। कितने बच्चे बेटा मोदी जी के साथ हैं कि सबसे बड़ी अथॉरिटी मोदी जी हैं, उनसे बढ़कर तो कौन होगा? और मोदी जी जब मैं बोल रहा तो अमित शाह ये सब उसी में काउंट हो गए। मोदी जी के साथ कितने बच्चे मोदी जी के साथ हैं? तीन ही बच्चे हैं, बाकी मोदी जी के साथ नहीं है? अच्छा साथ है पर इतनी अथॉरिटी थोड़ी ना है, है ना। चलो, और मोदी जी का नाम लिखा है तो फिर एक और नाम लिख ही देते हैं, ऑफेंड रागा, रागा के एड्रेस किया जाता है ना। राहुल गांधी, कितने बच्चे राहुल गांधी के साथ हैं? कितने बच्चे राहुल गांधी के साथ हैं कि सबसे बड़ी अथॉरिटी है? चलो एक साथ है ना। अच्छा नहीं, अरे नहीं नहीं, सोच मैं नहीं सर क्या, <laughs> चलो ठीक है। तो जी पार्लियामेंट एक आंसर आ गया, गवर्नमेंट एक आंसर आ गया, सुप्रीम कोर्ट आ गया, मोदी जी राहुल गांधी जी के साथ। चलो एक और लिख दे जब इतनी टर्म्स लिखी हैं। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, पार्लियामेंट के हिस्सा तो है पर सिर्फ प्रेसिडेंट पार्लियामेंट से अलग हिस्सा निकाल के प्रेसिडेंट सबसे बड़ी अथॉरिटी। कितने बच्चों का ये मानना है? प्रेसिडेंट है कौन करंटली? कितने बच्चे कॉन्फिडेंटली बता सकते हैं प्रेसिडेंट कौन है? और जिसका हैंड रेज नहीं होगा मैं उसी से पूछूंगा। हाँ बेटा कौन है? चलो कोई नहीं, कौन है? Shrimati Draupadi Murmu ji, she is the current president of India. तो कितने बच्चों का मानना है सर प्रेसिडेंट सबसे बड़ी authority, because president is the first citizen of our country. उनके साइन किए बिना तो कोई बिल कानून भी नहीं बन सकता। नहीं, चार पांच बच्चे प्रेसिडेंट के साथ। चलो एक और आंसर मेरे पास आ रहा है और काफी बच्चों ने आंसर दिया था, कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे देश का संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। कितने बच्चों का मानना है सर संविधान हमारे देश की सबसे बड़ी अथॉरिटी है? I say 40 to 50% of the class कि सर संविधान से बढ़कर हमारे देश में कुछ भी नहीं। तो बड़ा मेरा सवाल आपसे बड़ा सिंपल था कि हमारे देश की सबसे सुप्रीम मोस्ट अथॉरिटी कौन सी है? कुछ आंसर मैंने आपके स्क्रीन पर लिखे, parliament, government, prime minister, supreme court, president, constitution. अगर बड़ा इन सब की हम बात करें, इन सब में अगर सबसे बड़ी अथॉरिटी कोई है तो वो क्या है? देखना बेटा, हमारे देश का संविधान। संविधान से बढ़कर हमारे देश में कुछ भी नहीं है, नथिंग। सबसे बड़ी अथॉरिटी अगर हमारे देश की कोई है देश को चलाने के लिए तो बेटा वो है संविधान। संविधान के आगे आकर ये बाकी जितनी भी अथॉरिटीज है उनके सर झुक जाते हैं, झुक जाने चाहिए, क्योंकि हमारे देश में एक पार्लियामेंट होगी, हमारे देश में गवर्नमेंट होगी, हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट होंगे, हाई कोर्ट होंगे, प्रेसिडेंट होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे। ये सब बातें कहां लिखी हैं?
कॉन्स्टिट्यूशन में। ईच एंड एवरी वर्डिंग या जो भी आप ये टर्म्स पढ़ पा रहे हैं, हर कोई अपनी अथॉरिटी कहां से ड्रॉ करता है? संविधान से। संविधान से बढ़कर हमारे देश में बेटा कुछ भी नहीं होता। तो ध्यान रखना, हर किसी इंसान को जो अपनी अथॉरिटी मिलती है काम करने की, कि कैसे काम होगा, कैसे पार्लियामेंट बनेगी, कैसे प्राइम मिनिस्टर काम करेंगे, क्या प्रेसिडेंट काम करेंगे, किसकी क्या अथॉरिटी है, सब चीजें संविधान के अंदर लिखी हुई है। संविधान से बढ़कर हमारे देश में कुछ भी नहीं है। Is this clear to everyone? बड़ा अभी रिसेंटली कुछ इलेक्शंस भी हुए थे, उस पर आपको देखा होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर काफी डिबेट हुई थी। अगर आप थोड़ा बहुत भी पॉलिटिक्स फॉलो करते हो, वो डिबेट इसीलिए हुई थी कि संविधान से बढ़कर बेटा हमारे देश में कुछ भी नहीं होता। हर किसी को संविधान के आगे अपना सर झुकाना ही पड़ेगा। आप अगर संविधान तरीके से जानते हो बेटा, आप इनमें से किसी को भी बाउंड करवा सकते हो, आप सरकार तक को कटघरे में घसीट सकते हो अगर आपको संविधान की नॉलेज है। संविधान से बढ़कर कुछ नहीं। Is that clear to everyone? थोड़ा सबसे बड़ी अथॉरिटी अगर कोई है तो कौन सी? आंसर आना चाहिए सबका, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, उससे बढ़कर कुछ भी नहीं। पर फिर एक सवाल, कॉन्स्टिट्यूशन बनाया किसने? और जिसने बनाया उसकी अथॉरिटी तो कॉन्स्टिट्यूशन से भी बड़ी। संविधान जिसने बनाया, जो संविधान बना रहा है, उसकी अथॉरिटी तो फिर संविधान से भी बड़ी हो गई। तो संविधान बनाया किसने? डॉक्टर BR Ambedkar ji ने। सबने सुना है? तो डॉक्टर BR Ambedkar ji ने जो संविधान बनाया, तो जब हमारा संविधान लिखा गया था, संविधान बनाने के लिए एक ड्राफ्टिंग कमेटी बनी थी। उस ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड कौन थे? Doctor BR Ambedkar ji. पर वो कमेटी होगी, कमेटी ये काम करेगी, उसके head doctor BR Ambedkar ji होंगे। ये सब किसने डिसाइड किया? किसी ने तो सोचा ना कि हाँ एक कमेटी बनाएंगे, उसको संविधान बनाने की जिम्मेदारी देंगे, उसके head doctor BR Ambedkar ji होंगे, उन्होंने फिर संविधान रचा। तो वो अथॉरिटी अल्टीमेटली फ्लो कहां से कर रही है? That is the point is very simple. अगर हम कहते हैं संविधान की अथॉरिटी सबसे बड़ी, तो संविधान से बढ़कर भी बेटा हमारे देश में कुछ है। कौन है? जो संविधान को बनाता है। अब संविधान को कौन बनाता है? तो बेटा संविधान को किसने बनाया, क्या ये बात शायद संविधान में लिखी हुई हो सकती है? शायद हाँ। तो बेटा एक बार संविधान देख लेते हैं कि क्या संविधान में ये बात लिखी है। Let us just check. और बेटा जितनी भी मैं डिस्कशन कर रहा हूं ये आपके पेपर के लिए रेलिवेंट नहीं, मैं पहले भी बता चुका हूं। पर जब आप अपना CA inter clear करके सीए फाइनल में जाएंगे, वहां पर आपको कुछ सेल्फ पेस्ड ऑनलाइन मॉड्यूल्स आते हैं। वहां पर वन ऑफ the paper पहली बार इंस्टीट्यूट ने इंट्रोड्यूस किया है जो डिपेंडेंट है कॉन्स्टिट्यूशन पे। मतलब अगर आप आज की क्लास तरीके से पढ़ोगे, ये मेरी गारंटी है कि जिस दिन आप SPOM का वो पेपर पढ़ोगे उस दिन आपको आज की क्लास पक्का से याद आएगी, because ये सारी बातें आपके वहां पर सिलेबस में जरूर आती है। तो उस पर्सपेक्टिव से थोड़ा ध्यान रखना। ये बेटा हमारे देश का संविधान, और संविधान का मैं कहता हूं एकदम लेटेस्ट अवेलेबल एडिशन। तो बेटा this is the constitution of India, ये हमारे देश का संविधान है। देखते हैं भाई क्या संविधान में लिखा है कि संविधान किसने बनाया। तो ये तो आ जाता है आपका संविधान का इंडेक्स, जहां पर आपको देखने को मिलेगा कि संविधान में क्या क्या लिखा हुआ है। तो बेटा ये हमारे देश का छोटा सा संविधान है, बस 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 बस, ये इंडेक्स चल रहा है बेटा, बस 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 बस, फाइनली। तो बड़ा ये हमारे देश का छोटा सा संविधान है। 395 आर्टिकल्स यहां पर आपको देखने को मिल रहे हैं। एंड में आ जाते हैं कुछ शेड्यूल। तो ये हमारे देश का छोटा सा संविधान है और दुनिया का ये सबसे बड़ा रिटन कॉन्स्टिट्यूशन आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे बड़ा रिटन कॉन्स्टिट्यूशन अगर दुनिया में कोई है तो वो हमारे भारत देश का ही संविधान है। तो बड़ा ये हमारे देश का संविधान आता है। संविधान जैसे ही हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं आफ्टर it index, जहां पर इसका इंडेक्स खत्म होता है, तो बड़ा वहां पर आपको देखने को मिलता है संविधान का एक प्रियम्बल। संविधान का भी एक प्रियम्बल है। जब भी आपको एक कानून भी पढ़ोगे, कोई एक्ट पढ़ोगे, हर कानून के स्टार्टिंग में आपको एक प्रियम्बल देखने को मिलता है। बेटा प्रियम्बल जनरली आपको क्या बताता है? उस कानून का मीनिंग, ऑब्जेक्टिव, स्कोप, कि वो कानून क्यों बनाया जा रहा है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, स्कोप क्या है, ये सब बातें आपको उसके प्रियम्बल से देखने को मिलती है। तो ये हमारे देश का संविधान है। और बेटा ये देश का जो संविधान का प्रियम्बल है, यही आपको बता रहा है कि ये संविधान किसने बनाया है, we the people of India. थोड़ा हमारे देश का जो संविधान है वो हमारे देश के ही लोगों ने बनाया है। तो लोगों ने मिलकर संविधान बनाकर खुद ही को यह संविधान दिया भी है। क्या लिखा है? We the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socially secular, democratic republic and to promote etcetera etcetera. And last में वो कहते हैं and enact and give to ourselves this constitution. तो हम सब मिलकर के संविधान बना रहे हैं और हम सब खुद को यह संविधान प्रदान कर रहे हैं और हम सब इस संविधान के थ्रू बाउंड होंगे। हमारे देश की जनता ने ये बात एग्री करके ये संविधान बनाया। That is why India is a democratic country, to the people, for the people, by the people. तो हम सब ने ये संविधान बनाया बेटा, हम सब इस संविधान की बात से बाउंड होंगे। ये बात हमारे देश का हर इंसान मानता है। सर हमने संविधान बनाया, हमने कैसे बनाया? हमसे तो कोई नहीं पूछने है संविधान किसने बनाया। बेटा हम सब ने संविधान कैसे बनाया? वोटिंग करके सबने बनाया। बिल्कुल बेटा, उसके लिए ना आपको इंडिया का थोड़ा सा पॉलिटिकल सिस्टम समझना पड़ेगा कि हमारे देश का पॉलिटिकल सिस्टम कैसे काम करता है, कैसे हमारे देश के अंदर ये न्याय प्रक्रिया चलती है, कैसे हमारे देश में लॉ की प्रक्रिया चलती है। और जो मैं सिखाने जा रहा हूँ थोड़ा सा ज्यादा फोकस्ड रहना, because इस पूरी डिस्कशन से आप समझ जाओगे कि कोई भी एक्ट हमारे देश में ऑपरेट करता कैसे है। तो बड़ा संविधान सबसे बड़ी अथॉरिटी है, संविधान बनाया है हमारे देश के लोगों ने। अब हमारे देश के लोग वो संविधान बनाते कैसे हैं, उस सिस्टम को एक बार समझने की कोशिश करते हैं। बड़े ध्यान से इस बात को समझना। तो let's suppose बेटा यहां पर आ रहा है हमारा भारत देश, तो let's say ये आ गया हमारा भारत देश, यहां पर हम सब रहते हैं, ठीक। लगभग 125 करोड़ से ज्यादा की आबादी आपको यहां पर देखने को मिलेगी। नया सेंसस होगा तो ये डेटा फिर से रिपीट हो जाएगा। तो ये हमारा भारत देश आ रहा है जहां पर हम सब मिलकर के इकट्ठे रह रहे हैं। करंटली हम सब कहां बैठे हुए हैं भारत देश में? मैप पे लगभग दिल्ली कहां पे आती है? ज्योग्राफी की क्लास थोड़ी ना है, वहां पर आती है सर, वहां पर आती है सर। कहां पर आती है Delhi? Left right top bottom. अरे नालायक हो बेटा, लगभग कहीं यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। दिल्ली बहुत स्मॉल सा प्रदेश आपको देखने को मिलता है, यहां पर बहुत छोटा सा स्टेट आता है। तो इस तरीके से हमारे देश की एक बहुत घनी आबादी है। ये हमारा भारत देश है। अब इस देश को चलाना है और डेमोक्रेटिक वे में चलाना है, और हमें जो भी डिसीजन लेने हैं इस देश के लोगों के हिसाब से लेने हैं, क्योंकि टू the people है, फॉर the people है, बाय the people है। तो हम इस चीज को करें कैसे? क्या बेटा हमारे देश के हर इंसान के पास जाकर इंडिविजुअली पूछकर कोई भी डिसीजन लेना संभव है कि मैं जाऊं, हाँ भाई संविधान में ये बात लिख रहा हूं, ठीक है, ये ठीक है जी, नहीं है ठीक, अच्छा नहीं, पॉसिबल नहीं है बेटा वो चीज। तो इस चीज को प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कैसे किया गया बेटा? हमने अपने देश को डिवाइड किया छोटे छोटे टुकड़ों में। That is, हमने पूरे भारत देश को छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड किया। सर इन छोटे छोटे टुकड़ों को डिवाइड करने का बेसिस क्या होता है? क्या ज्योग्राफी is the basis? नहीं, पॉपुलेशन is the basis. तो पॉपुलेशन के बेसिस पर हमने पूरे भारत देश को छोटे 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 टुकड़ों में डिवाइड किया। और बेटा कोई भी एक पर्टिकुलर टुकड़ा जो यहां पर निकल करके आया, उस टुकड़े को हमने क्या नाम दिया? सीट। हमने कहा ये एक सीट है, और इस टुकड़े में बेटा जितने भी लोग रहते हैं, फॉर एग्जाम्पल इस टुकड़े में जितने भी आपको लोग देखने को मिल गए, 10 20 50 60 लाख 1 2 करोड़, इन सब लोगों को हमने एक जिम्मेवारी दी और हमने कहा जी देखिए ये एक सीट है और इस टुकड़े के जितने भी लोग हैं इन सब लोगों को मिलकर अपना एक रिप्रेजेंटेटिव यहां पर करना पड़ेगा इलेक्ट। तो बेटा इस टुकड़े के जितने भी लोग हैं वो आपस में एक रिप्रेजेंटेटिव करेंगे इलेक्ट, और ये जो रिप्रेजेंटेटिव आएगा ये इस टुकड़े के सारे लोगों का रिप्रेजेंटेटिव है। मतलब जो भी बात ये रिप्रेजेंटेटिव बोलेगा वो बात इस टुकड़े के लोग बोल रहे हैं, हम ये मान करके चलेंगे। और बेटा ये रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट कैसे होगा? वोटिंग के थ्रू। मतलब इस टुकड़े के लोग एक वोटिंग प्रक्रिया का पार्ट बनेंगे, इलेक्शन प्रोसेस में भागीदारी करेंगे और वोट करके बताएंगे कि हमें रिप्रेजेंट कौन सा इंसान सबसे अच्छे तरीके से कर सकता है, जिसको भी मेजोरिटी वोट मिलेंगे ये यहां पर रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट हो जाएगा। और इस रिप्रेजेंटेटिव को बेटा नाम क्या दिया जाएगा? क्या नाम देंगे? देखना बेटा, इस रिप्रेजेंटेटिव को नाम दिया जाता है MP। What do you mean by MP? Member of parliament. और हमने अपने देश के ऐसे कितने टुकड़े किए, कितने एमपीज आपको देखने को मिलते हैं जो लोग इलेक्ट करते हैं? देखना बेटा, हमने अपने देश के ऐसे टुकड़े कर रखे हैं 545। और इन 545 टुकड़ों का क्या मतलब है कि हमारे देश की जनता कितने रिप्रेजेंटेटिव्स भेज रही है? 545। और जो बात ये 545 लोग बोलेंगे वो बात हमारे पूरे देश की जनता बोल रही है, ये माना जाएगा। और इन सबको कलेक्टिवली बोला जाता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और बेटा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इन 545 को एक नाम क्या दे दिया जाता है? Which house?
लोकसभा। इसको क्या बोला जाता है? लोकसभा या हाउस ऑफ पीपल। बेटा इसका नाम लोकसभा या हाउस ऑफ पीपल क्यों है? क्योंकि इस लोकसभा में जितने भी एमपीज बैठे हैं उनका चयन डायरेक्टली किसने किया है? लोगों ने, लोक ने, that is लोगों ने या पीपल ने मिल करके डायरेक्टली उनको इलेक्ट किया है। तो इस तरीके से ये हमारे देश की लोकसभा बनी। और बेटा लोकसभा में कितनी सीटें हैं? 545। कोई डाउट ना रह जाए तो जस्ट फॉर your knowledge मैं बताता हूं। बेटा लोकसभा में as per our constitution maximum possible seats हो सकती हैं 552, that is the maximum possible allowed. पर कुछ एरियाज की पॉपुलेशन इतनी कम है कि उन्हें अभी एक एमपी एलोकेट करना पॉसिबल नहीं है। तो करंटली जो सीट्स हैं वो कितनी है? 545। 545 जो सीट है उसमें से बेटा दो मेंबर्स होते हैं नॉमिनेटेड, जिनको नॉमिनेट करके अपॉइंट किया जाता है। तो फाइनली जो इलेक्शन होता है, इलेक्शन कितनी सीट्स पर होता है? 543। मतलब अगर आपने रिसेंट लोकसभा के इलेक्शंस फॉलो किए थे, वहां पर जो फाइट हुई थी वो 543 सीट्स के लिए हुई थी, because वहीं पर इलेक्शन प्रक्रिया की जाती है। अपनी डिस्कशन को आसान बनाने के लिए हम मान लेते हैं बेटा लोकसभा में लगभग कितनी सीट है? 550। तो ये मान लेते हैं अपनी डिस्कशन के लिए। तो हमने पूरे भारत देश को बेटा छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड किया और टुकड़ों में डिवाइड करके यहां पर 550 टुकड़े कर दिए और इन 550 टुकड़ों के लोगों को सीट्स पर एक रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट किया और इसको नाम दे दिया लोकसभा। बेटा आप सबको पता होगा लोकसभा जैसी एक और सभा है, राज्यसभा। लोकसभा का मतलब होता है आपका हाउस ऑफ पीपल। राज्यसभा का एक और नाम क्या हो जाता है? Council of states. तो इसको हम कहते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट्स। तो बेटा राज्यसभा आती है, जैसे लोकसभा में लगभग 550 सीटें हैं, तो क्या बेटा राज्यसभा में भी सीटें होती हैं? होती हैं। लोकसभा के बेटा मेंबर्स को एमपी बोला जाता है। राज्यसभा के मेंबर्स को, राज्यसभा के मेंबर को क्या बोलते हैं? अच्छा नालायक को मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्यों बोल रहे हैं लोकसभा के एमपीज को? क्योंकि लोकसभा किसका पार्ट है? पार्लियामेंट का। तो ये किसके मेंबर बन रहे हैं? राज्यसभा किसका पार्ट है? पार्लियामेंट का। तो इसके जो लोग हैं वो भी किसके मेंबर बन रहे हैं? तो इनको भी क्या बोलेंगे? एमपी ही। ध्यान रखना ये भी एमपी ही कहलाते हैं, एमएलए एमएलए जो आप बोल रहे हैं वो नहीं होते। तो लोकसभा के मेंबर भी एमपी होते हैं, राज्यसभा के मेंबर भी एमपी ही होते हैं। और राज्यसभा में हमारे देश में कितनी सीट्स हैं बेटा? 250 मैक्सिमम पॉसिबल है। करंटली the seats are 245, जिसमें से 12 मेंबर नॉमिनेटेड होते हैं, तो रिमेनिंग पर वोटिंग होती है। अपनी डिस्कशन को आसान बनाने के लिए मान लेते हैं लगभग 250 सीट आपको राज्यसभा में देखने को मिलती है। तो लोकसभा में बेटा 550 के करीब सीट्स हैं एंड 250 के करीब सीट राज्यसभा में, और लगभग ये 800 लोग मिलकर हमारे देश की जनता के रिप्रेजेंटेटिव हैं। और ये पूरे देश के बिहाफ पर सारे के सारे डिसीजंस लेते हैं कि हमारा देश कैसे चलना चाहिए। And that is how we say कि हमारा देश जो है वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, because हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स जाकर के हमारी आवाज आगे बढ़ाते हैं। और बेटा अगर ये रिप्रेजेंटेटिव हमारी आवाज अच्छे से आगे ना बढ़ाएं तो तो क्या हम इनको बदल सकते हैं? कितने टाइम के बाद? 5 साल के बाद। तो हर 5 साल के एंड पर हमें मौका मिलेगा कि हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को अगर चाहें तो चेंज कर सकते हैं। That is the power of democracy given to us. तो हम लोग इस तरीके से बेटा वोट करके अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं जो हमारी आवाज को आगे लेकर के जाएगा। और क्या इन रिप्रेजेंटेटिव को देश की जनता को अच्छे से रिप्रेजेंट करना चाहिए? क्या उनका ध्यान रखना चाहिए? क्या ऐसा होता है? पता नहीं, शायद नहीं। पर इनका अल्टीमेट एजेंडा वही होता है बेटा कि ये पूरे देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और पूरे देश की आवाज बन रहे हैं। अब सवाल उठा सर, लोकसभा तो समझ में आ गया, 550 एमपीज है, राज्यसभा में 250 एमपी है, तो ये ऐसे दो हाउसेस क्यों बने? क्या लोकसभा और राज्यसभा में कुछ डिफरेंस होता है? क्या डिफरेंस होता है लोकसभा और राज्यसभा में? कोई अंतर? राज्यसभा पर्टिकुलर स्टेट के लिए होता है। कौन से स्टेट के लिए राज्यसभा? हर स्टेट के लिए होता है। और लोकसभा तो हर स्टेट मिलाकर इंडिया नहीं है। Isn't India a union of states? It is. Article 1 में लिखी हुई चीज तो। अच्छा, अगर सर लोकसभा के मेंबर्स के पास वोटिंग राइट होता है, कोई भी बिल पास होता है, राज्यसभा के पास नहीं। बच्चा अगर सर लोकसभा के मेंबर्स के पास ना किसी भी बिल पे वोटिंग राइट होता है, राज्यसभा का मेंबर सिर्फ पार्टिसिपेट कर सकता है, उसके पास अथॉरिटी उतनी नहीं होती। ये कहना चाह रहे हो? कितने बच्चे इस बात से एग्री करते हैं? पर अगर आपने कभी भी ये बात पढ़ी है या सुनी है, ये ठीक तो है, पर this is half truth. Half truth क्यों? कि भाई हमारे देश में जब आप और थोड़े से डिस्कशन में आगे जाओगे, जितने भी बिल पास होते हैं, जो बिल कानून बनते हैं, वो बिल होते हैं दो प्रकार के, या तो वो होता है एक मनी बिल या वो होता है ऑर्डिनरी बिल। जो मनी बिल होता है वहां पर जो आपने बात कही वो सही है कि लोकसभा के पास वोटिंग राइट है, राज्यसभा सिर्फ अपनी रिकमेंडेशन देती है जो लोकसभा के लिए मानना बाइंडिंग नहीं होता। पर जितने नॉन मनी या ऑर्डिनरी बिल होते हैं वहां पर बेटा दोनों के पास बराबर का अधिकार है। अगर राज्यसभा ने मना कर दिया तो वो बिल पास नहीं होगा। तो वो बात आधी कुछ हद तक ठीक है। दोनों में जो बेसिक डिफरेंस आता है क्या आता है बेटा? चलो नाम से ही समझते हैं। लोकसभा मतलब हाउस ऑफ पीपल, यहां पर एमपी है, इनका चयन कौन करते होंगे? लोग। क्या डायरेक्टली वोट करके इनको इलेक्ट किया जाता होगा? Definitely yes. Sir what about Rajya Sabha? Rajya Sabha is council of states, इसमें भी एमपी है, पर क्या इनको लोग डायरेक्टली चुन रहे हैं? नहीं बेटा, इनको चुना जाता है इनडायरेक्टली। इनडायरेक्टली किसके थ्रू? स्टेट्स के थ्रू। मतलब स्टेट में जिसकी पावर है उसका रिप्रेजेंटेटिव उठ के कहां जाएगा? राज्यसभा में। और बेटा ये लोकसभा, राज्यसभा पर प्लस प्रेसिडेंट, इसको हम क्या बोलते हैं? हमारे देश की पार्लियामेंट। और क्या बेटा पार्लियामेंट ने ही हमारे देश का संविधान बनाया? क्या पार्लियामेंट ने संविधान बनाया? क्या बात थोड़ी सी अटपटी लग रही है? पार्लियामेंट ही संविधान बना रही है, फिर संविधान में ही लिखा है पार्लियामेंट क्या होगी।
पर बेटा हुआ ऐसा ही था क्योंकि हमारा देश किसी से आजाद हुआ था, किससे? ब्रिटिशर्स से। जब ब्रिटिशर्स आए उन्होंने, या ब्रिटिशर्स जब गए, उन्होंने एक इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास किया था और उन्होंने कहा था जी हम एक संसद या पार्लियामेंट बनाकर जा रहे हैं और इसी पार्लियामेंट को हम अपने देश की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बोलेंगे। उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की एक ड्राफ्टिंग कमेटी थी जिसके head doctor BR Ambedkar ji को बनाया गया। उन्होंने संविधान बनाकर उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने पेश किया और फिर उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने उसे पास किया। मतलब क्या देश आजाद होने और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली द्वारा संविधान बनने में थोड़ा सा टाइम आ गया? यस, क्योंकि बेटा देश आजाद कब हुआ था? कब हुआ था? पूरी डेट बताओ ना लायको। अरे डूब मोर अगर इसका भी आंसर नहीं दे रहे हो। देश आजाद कब हुआ था? 15 अगस्त 1947, 1947। और बेटा संविधान जाकर के हमारे देश में लागू कब हुआ था? हाँ, आप कह रहे सर देश आजाद हो गया था 15 अगस्त 1947, अंग्रेज गए, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाकर चले गए अपनी तरफ से और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को पावर दे दी कि आप संविधान रचिए। उन्होंने संविधान रचकर संविधान लागू कब कर दिया था? चलो बेटा 26 जनवरी 1950, and that became our Republic Day. और ये इतना बड़ा दिन है हमारे देश के लिए क्योंकि इस दिन हमारे देश में संविधान लागू हुआ था। इस दिन को रिपब्लिक डे के तौर पर मनाया जाता है, it is a national holiday. तो संविधान का हमारे देश में लागू होना एक इतना बड़ा इवेंट है because पूरा देश संविधान के थ्रू चलता है। एक और डेट कुछ बच्चे बोल रहे थे, तो जस्ट फॉर the clarity, बड़ा संविधान लागू तो इस दिन से हुआ था पर संविधान बन के थोड़ा सा पहले रेडी हो गया था और कुछ प्रावधान पहले ही फोर्स में आ गए थे, एंड that date was 26 नवंबर 1949। यही आपको संविधान के प्रीएम्बल में भी डेट देखने को मिल जाएगी। तो इस दिन रेडी हो गया था पर लागू फाइनली हुआ था आपका 26 जनवरी 1950 एंड उस दिन कॉन्स्टिट्यूशन बना। और जब ये कॉन्स्टिट्यूशन बन गया तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली खत्म हो गई और आगे से फिर क्या चलने लग गई? पार्लियामेंट। मतलब पार्लियामेंट ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, उसी ने संविधान बनाया और संविधान बनाने के बाद कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का काम खत्म, अब नॉर्मल पार्लियामेंट की तरह आगे काम किया जाएगा। Is this clear to everyone? तो हमने पार्लियामेंट बनाई, पार्लियामेंट ने संविधान देश को दिया और इस तरीके से हम उस संविधान के थ्रू गवर्न्ड है। But the point is sir, ये बात तो चलो समझ में आ गई कि हम सब संविधान कैसे बना रहे हैं। एक छोटा सा पॉइंट जहां पर इंटरेस्टिंग है सर, लोकसभा आपने कहा, राज्यसभा आपने कहा, पर वो डिफरेंस समझ में नहीं आया। एक बच्चा पूछ रहा है, लोकसभा तो बेटा आपका हाउस ऑफ पीपल है, वहां पर लोग डायरेक्टली इलेक्शंस के थ्रू लोगों को चुनते हैं, 550 के करीब सीट्स हैं, जैसा कि अभी हमने किया। बेटा इस साल इलेक्शंस हुए थे इंडिया में, अरे लोकसभा के थे, राज्यसभा के थे, दोनों के थे। अभी जो इलेक्शन हुए लोकसभा के थे, राज्यसभा के थे, दोनों के थे। कितने बच्चे कह रहे सिर्फ लोकसभा के थे? कितने नहीं सर दोनों के थे।
बेटा अभी जो इलेक्शंस हुए थे वो सिर्फ किसके थे? लोकसभा के, क्योंकि वो 543 सीट्स पर फाइट हुई थी, 400 पार था, आया कितने थे? 240 के आसपास। ठीक, वो जादुई आंकड़ा मेरे ख्याल 543 डिवाइडेड बाय 2 कितना बनता है? 271.5। तो वो जादुई आंकड़ा कौन सा होता है? 272, क्योंकि जी मेजोरिटी सीट्स चाहिए तो 543 डिवाइडेड बाय 2 272 आने चाहिए। तो न्यूज वाले इस तरीके से वो जादुई आंकड़ा निकालते हैं, हाँ जी ये जादुई आंकड़ा है, ये पास कर गए नहीं कर गए, देखते हैं जी कैसे पार होगा। तो इस तरीके से वो आंकड़ा निकला था। तो जो इलेक्शन या वो पूरी डिबेट हुई थी वो लोकसभा के लिए हुई थी। राज्यसभा के इलेक्शन हम होते ही नहीं है, मतलब हम राज्यसभा के इलेक्शन में डायरेक्टली पार्टिसिपेट ही नहीं करते, because Rajya Sabha के जो एमपीज हैं वो कहां से इलेक्ट होकर आ रहे हैं? राज्यों से। राज्यों से मतलब स्टेट से। पर बेटा उनको इलेक्ट हम ही करते हैं इनडायरेक्टली। कैसे? कि बेटा हमारा जो देश है वो चलता है फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट पर। फेडरल सिस्टम मतलब हमारे देश में आपको सेंटर लेवल पर इंडिया की तो एक सरकार देखने को मिलती है, पर क्या हर स्टेट की अलग अलग सरकार भी है? यस। तो बेटा हमारा जो देश है वो सेंटर और स्टेट के आपस में संबंधों से मिलकर के बना है। तो इंडिया लेवल पर तो कानून बनते ही हैं, पर इंडिया में बेटा स्टेट लेवल पर आपको अलग से सरकार देखनी पड़ती है। तो जैसे सेंटर लेवल पर पार्लियामेंट होती है, स्टेट लेवल पर क्या होती है बेटा? स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। तो हर स्टेट की एक लेजिस्लेटिव असेंबली, जैसे इंडिया के लिए पार्लियामेंट मतलब संसद और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब विधानसभा, या कुछ कुछ स्टेट्स में विधान परिषद भी हम कह देते हैं, जैसे कि बिहार यूपी में आपको तो विधानसभा या विधान परिषद आपको स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली देखने को मिलती है। तो हर स्टेट की अपनी भी एक सरकार है, जैसे कि दिल्ली की एक अलग सरकार है, अरे क्या यूपी की अलग सरकार है? दिल्ली में किसकी सरकार है? केजरीवाल आम आदमी पार्टी की। यूपी में योगी जी की, बीजेपी की। हरियाणा में खट्टर जी तो एमपी चले गए <laughs> स्टेट से उठाकर उनको सेंटर में ले, खट्टर जी तो पुराने हो गए। Nayab Singh Saini ji is the current chief minister of Haryana, तो सरकार तो बीजेपी की ही है। ठीक, तो हर स्टेट की भी बेटा अपनी एक सरकार होती है, तो आपको हर स्टेट में अलग अलग टाइप से सरकार देखने को मिलती है। तो क्या ये जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है बेटा, इसमें भी कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स बैठे होते हैं? बिल्कुल। इन रिप्रेजेंटेटिव्स को बेटा इलेक्ट कौन करती है? पब्लिक। मतलब ये जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर हैं इनको हम वोटिंग के थ्रू इलेक्ट करते हैं, और इन मेंबर्स को बेटा क्या बोला जाता होगा? मेंबर ऑफ, अरे member of legislative assembly, that is MLA। तो जो कुछ बच्चे एमएलए बोल रहे थे, एमएलए क्या होते हैं बेटा? वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर होते हैं। तो सर इसका क्या यह मतलब है कि हम दो बार वोटिंग करते हैं?
सेंटर के लिए अलग, और हमारे रिस्पेक्टिव स्टेट का जब इलेक्शन होता है अलग, कैसा होता है? बिल्कुल। फॉर एग्जाम्पल बेटा, आपने इस साल कितने बच्चों ने वोट डाला था, वोट के लिए एलिजिबल थे? कितने बच्चे अच्छा अभी वोट के लिए एलिजिबल ही नहीं हुए, तो अभी भी माइनर हैं थोड़े थोड़े। चलो तो बेटा आपने इस साल अगर वोट डाला था, वो आपने किसी स्टेट के लिए डाला था या इंडिया के एमपी के लिए डाला था? एमपी। पर बेटा दिल्ली में अगले साल इलेक्शन है, हरियाणा में इस साल के एंड पे भी इलेक्शंस हैं। ये जो इलेक्शन हरियाणा में होंगे, दिल्ली में अगले साल होंगे, ये इंडिया के लिए हो रहे हैं या उस स्टेट के लिए हो रहे हैं? उस स्टेट लेजिस्लेटिव के लिए। और उसमें जब आप वोट डालोगे तो आप एमपी चुन रहे हो या आप एमएलए चुन रहे हो? एमएलए। और बेटा कुछ स्टेट में एमएलए को एमएलसी भी बोल दिया जाता है, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है बेटा? जनरली विधानसभा का एक ही हाउस होता है, पर कुछ स्टेट्स इतने बड़े हैं वहां पर आपको दो हाउस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यूपी एंड बिहार। तो उसमें हम MLC, member of legislative council बोल देते हैं, तो वहां पर हम एमएलए या एमएलसीज का चयन करते हैं। तो बेटा आज आपके लिए एक सवाल, अगर आप ये सारे डिस्कशन का पार्ट है बेटा, अगर किसी भी पार्टी को लोकसभा में मेजोरिटी चाहिए तो क्या वो डायरेक्टली लोगों को अप्रोच करके लोकसभा में मेजोरिटी जीतने की कोशिश करेगी? बिल्कुल। पर अगर मेरी पार्टी है, मेरे को चाहिए जी राज्यसभा में भी मेरी मेजोरिटी हो, मैं क्या करूं? मेरे को चाहिए राज्यसभा में सबसे ज्यादा एमपीज मेरे बैठे हों ताकि कोई भी बिल पास कराने में दिक्कत ना आए, तो मैं क्या करूं? क्या मैं राज्यसभा में डायरेक्टली एमपीज को इलेक्ट करवा पाऊंगा? नहीं। राज्यसभा में मेजोरिटी के लिए मुझे धीरे धीरे करके क्या करना पड़ेगा? स्टेट्स को जीतना पड़ेगा, क्योंकि जैसे जैसे मैं स्टेट्स को जीतता जाऊंगा और स्टेट्स में मेरी मेजोरिटी आती जाएगी तो वो स्टेट रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर राज्यसभा में अपना एमपी भेज देगा। तो बड़ा आज बीजेपी लोकसभा में मेजोरिटी रखती थी, खो चुकी है, कोई नहीं, पर अगर बीजेपी को राज्यसभा में मेजोरिटी चाहिए, बीजेपी को क्या करना पड़ेगा? सारे स्टेट इलेक्शन धीरे धीरे जीतने पड़ेंगे। और बड़ा स्टेट इलेक्शन अगर वो जीत गए तो राज्यसभा में भी उनके एमपीज पहुंच जाएंगे। तो that is how you achieve that. तो ध्यान रखना, हमारा देश इस तरीके से फेडरल स्ट्रक्चर पर काम करता है। सेंटर में पार्लियामेंट है, स्टेट में स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली काम यहां पर कर रही है। अरे बनी कुछ बात, अरे कुछ कुछ समझ में? तो बड़ा इस तरीके से आप वो मेजोरिटी अचीव करते हो। सर बीजेपी लोकसभा में मेजोरिटी ले जाए, मेजोरिटी स्टेट्स में भी अपनी सरकार बना जाए, तो क्या राज्यसभा में भी उसकी मेजोरिटी पहुंच जाएगी? तो उससे होगा क्या? बिल तो इजीली पास हो जाएंगे। क्या बिल पास कराने में कोई भी दिक्कत आएगी? नहीं, क्योंकि चाहे मनी बिल हो चाहे ऑर्डिनरी बिल हो, क्या किसी से कुछ पूछना है? अपनी सरकार है जी, लोकसभा में करा लेंगे पास, राज्यसभा में जो करना है करेंगे, कर लो क्या करोगे, सरकार ही अपनी है। जब देश की जनता चाहती है कि हम ही चलाएं तो हम जैसे चला रहे चलाने दो। पर बड़ा इसको दूसरा बड़ा इंपैक्ट क्या होता है बेटा, हमारे देश की सबसे बड़ी अथॉरिटी क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन। बनाया तो हमने, पर अल्टीमेटली क्या है? पर क्या कॉन्स्टिट्यूशन भी बदला जा सकता है?
मतलब जो संविधान 1950 में बना था वो आज तक ऐसे का ऐसा ही है या उसमें ओवर the time changes हुए हैं? मतलब कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड हो सकता है, पर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा? अब सर कॉन्स्टिट्यूशन को अगर बदलना है तो कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बदलेगा, ये बात भी कहां लिखी होगी? बेटा वो भी कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिखी है। और संविधान ने बता रखा है कि आपको अगर मेरे को कभी भी फ्यूचर में बदलना हुआ तो मेरे को बदलने के ना अलग अलग तरीके हैं। अब बेटा संविधान जो ऑल्टर या अमेंड होता है ना, उसके अलग अलग प्रक्रियाएं होती हैं। संविधान के कुछ प्रावधान तो अमेंड हो सकते हैं सिंपल लोकसभा और राज्यसभा की सिंपल मेजोरिटी के साथ, कुछ बातें चेंज हो सकती हैं लोकसभा एंड राज्यसभा की स्पेशल मेजोरिटी के साथ। पर जो संविधान की सबसे इंपॉर्टेंट बातें हैं उनको अगर आपको बदलना है तो आपको क्या चाहिए? लोकसभा की भी स्पेशल मेजोरिटी, राज्यसभा की भी स्पेशल मेजोरिटी और मेजोरिटी स्टेट्स का अप्रूवल, तब जाकर संविधान की बातें बदली जा सकती हैं। तो बेटा जो ये बीजेपी की 400 पार की डिबेट उठी थी, अगर आपने थोड़ी बहुत भी फॉलो करी हो तो कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर क्वेश्चनिंग क्यों आ गई थी? क्योंकि अगर लोकसभा में इतनी ज्यादा मेजोरिटी ले गए, राज्यसभा में जीत गए और बेटा सारे स्टेट्स की मेजोरिटी में उनकी सरकार आ गई, क्या उनके लिए संविधान बदलना पॉसिबल हो सकता है? बिल्कुल। That is why वो सब डिबेट। मैं ये नहीं समझा रहा कि ये सही है या गलत वो करना चाह रहे थे, नहीं, वो हमारा डिस्कशन का पार्ट नहीं है। आपको वो लीगल प्रोसीजर समझना होगा कि ये डिबेट क्यों हो रही है। अब आप सीए में आ गए, आप ऐसे नहीं हो सकते क्या ठीक है कुछ करेंगे 400 से कुछ हो जाएगा, नहीं, आपको वो जानना होगा ऐसा होगा क्यों, ऐसा होगा कैसे। तो this is how बेटा हमारा पूरा पॉलिटिकल सिस्टम वर्क करता है। अगर आप लॉ पढ़ना चाह रहे हैं, ये सब चीजें आपके लिए बड़ी क्लियर होनी चाहिए। I hope this is clear to everyone. चलिए तो बड़ा पार्लियामेंट सबको क्लियर है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, ये सारी बातें यहां पर आपके लिए हो गई हैं क्लियर। तो this is how the government practically work. इस पर एक छोटी सी वीडियो भी आ रही है, अगर आप देखना चाहेंगे इलेक्शन प्रोसेस की देख लें। अच्छा ठीक है, टाइम पास हो जाएगा सर, बहुत देर हो गई सुनते सुनते। चलो ये वीडियो जो है बेटा थोड़ी सी पुरानी है, बट इससे आपको इलेक्शन की प्रक्रिया समझ में आ जाएगी। तो it is a little outdated, कुछ पुराने एग्जाम्पल्स यहाँ पर आएंगे, बट आपका काम इससे चल जाएगा, तो इससे इलेक्शन प्रोसेस आपको फिर भी समझ में आ जाएगा।
हम में से कई लोगों को इलेक्शन के बेसिक चीज़ों की, जो कि एक वोटर को पता होनी चाहिए, उनकी पूरी जानकारी नहीं है। आज हम इन्हीं चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो कि एक एलिजिबल वोटर को वोट देने से पहले ज़रूर पता होनी चाहिए। जैसे जिस इलेक्शन में हम वोट देने जा रहे हैं उसका प्रोसेस क्या है। इलेक्शन प्रोसेस को जानने से पहले हम बेसिकली समझ लेते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के स्ट्रक्चर के बारे में। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी भारत का संविधान फेडरल सिस्टम को फॉलो करता है। फेडरल सिस्टम के अकॉर्डिंग इंडिया में दो टाइप की गवर्नमेंट होती है, central government and state government. पहले बात करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की। इंडियन पार्लियामेंट मतलब भारतीय संसद। Parliament of India is supreme legislative body of Republic of India. मतलब parliament of India two houses से मिलकर बनता है, Rajya Sabha upper house and Lok Sabha lower house. Parliament अपने इन दो हाउसेज की मदद से लॉ यानी कानून बनाता है और लॉज पार्लियामेंट से पास होने के बाद प्रेसिडेंट के द्वारा उसको पूरे देश में लागू कर दिया जाता है।
जैसा मैंने कहा वीडियो थोड़ी सी आउटडेटेड है, तो ये हमारे पुराने प्रेसिडेंट आ रहे हैं, अब तो प्रेसिडेंट हमारी द्रौपदी मुर्मू जी हैं, ठीक। ये कौन है?
रामनाथ कोविंद जी, ठीक। तो अब द्रौपदी मुर्मू आ गई, sorry।
According to the constitution of India, Rajya Sabha में मैक्सिमम 250 मेंबर्स हो सकते हैं and current laws and provision के हिसाब से इसमें 245 मेंबर्स हैं। एंड वहीं लोकसभा में मैक्सिमम 552 मेंबर्स हो सकते हैं एंड करंटली इसमें 545 सीट्स हैं।
क्या ये सीट्स मैक्सिमम पॉसिबल 552 है, करंटली 545, क्या बेटा 552 बढ़ सकती है कभी भी? ध्यान रखना बेटा, अगले सेंट्रल इलेक्शन तक मोस्ट प्रोबेबली बढ़ जाएगी। हमारे संविधान में लिखा है कि 2026 के अंदर एक सेंसस होगा, जिसके बाद दोबारा से पॉपुलेशन काउंट करेंगे, उसके बाद इन सीट्स को शायद रीशफल किया जाएगा, तो उसके आके आपको लोकसभा की सीट्स ऑल्टर होते हुए दिख जाए 2026 के बाद। तो करंटली 545 है, but they can be altered later on.
ये सारे मेंबर्स संसद भवन यानी the house of parliament जो कि दिल्ली में है उसमें मीटिंग करते हैं एंड लॉज से रिलेटेड डिस्कशन करते हैं। ये मीटिंग्स प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के अंडर होती है, जिनके पास इस मीटिंग को बुलाने और रद्द करने के राइट्स होते हैं। तो ये हमने समझा कि बेसिकली पार्लियामेंट होती क्या है, बट हमारा मेन फोकस है कि ये जो पार्लियामेंट मेंबर्स है इनका चुनाव कैसे होता है। तो इस टॉपिक से हम आ जाते हैं हमारे मेन टॉपिक पर, types of elections in India. तो बेसिकली 3 टाइप्स के इलेक्शंस होते हैं, जनरल इलेक्शंस यानी Lok Sabha elections, Rajya Sabha elections and state assembly elections. Lok Sabha elections की बात करें तो इसके इलेक्शंस हर 5 साल में होते हैं एंड इसके मेंबर्स को डायरेक्टली वोटिंग करके भारत के लोगों द्वारा चुना जाता है। इस पर्पज के लिए जैसा मैंने बताया कि करंटली 545 सीट्स हैं, जिसमें से 2 सीट्स एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नॉमिनेट करते हैं, तो बची सिर्फ 543 सीट्स जिनके लिए वोटिंग होती है। तो इन सीट्स को हर एक स्टेट को अलग अलग एरिया में डिवाइड करके नंबर ऑफ सीट्स एलोकेट कर दी जाती हैं एंड हर एक स्टेट की लोकसभा सीट्स फिक्स्ड होती हैं जो कि पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग डिवाइड की गई हैं। फॉर एग्जाम्पल 2014 जनरल इलेक्शन में दिल्ली में 7 लोकसभा सीट्स थी एंड यूपी में सबसे ज़्यादा 80 सीट्स थी, क्यों यूपी की पॉपुलेशन सारी स्टेट में सबसे ज़्यादा है। अब इन सब सीट्स के अकॉर्डिंग हर एक एरिया से उस सीट के लिए कैंडिडेट्स खड़े होते हैं जो कि अलग अलग पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। वोटिंग होने के बाद जो भी पार्टी 50% से ज़्यादा सीट्स जीत जाती है उस पार्टी की सरकार बन जाती है। मतलब 543 सीट्स में से एक पार्टी को मेजोरिटी यानी बहुमत से जीतने के लिए 50% से ज़्यादा सीट्स चाहिए होती हैं, जो कि होती है 272। फॉर एग्जाम्पल 2014 में बीजेपी ने लोकसभा में 282 सीट्स जीती थी एंड एनडीए से मिलकर टोटल 363 सीट्स, जिससे उनकी पार्टी
अब आपके लिए एक सवाल बड़ा, 2014 में बीजेपी के पास मेजोरिटी आ गई थी, 19 में भी आ गई थी, अगले इलेक्शन 5 साल बाद कब हुए? 2024 में। क्या मेजोरिटी आ पाई? 272 चाहिए थी बेटा, सीट्स आई 240। अब बीजेपी क्या करे, क्योंकि मेजोरिटी तो आई नहीं। लोकसभा में अगर सरकार बनानी मेजोरिटी चाहिए तो 272 चाहिए थी, पर बीजेपी के पास तो उतनी है ही नहीं, तो बीजेपी क्या करे बेटा? क्या अलायंस करना पड़ेगा, क्या गठबंधन करना पड़ेगा? कभी सुनाओ तो क्या बेटा बीजेपी ने गठबंधन किया किसके साथ? जो दो सबसे मेन प्लेयर्स उस गठबंधन में आए, कौन कौन आए, नाम सुना होगा। आजकल तो आप लोग मीम्स बड़े फॉलो करते होगे, मीम्स की जनरेशन है। तो नीतीश कुमार बिहार एंड एंड चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश। ठीक, तो ये दो स्टेट्स या ये दो पार्टीज ऐसी थी, इनकी पार्टीज के पास उतनी सीट्स थी कि बीजेपी इन तीनों के साथ या दोनों के साथ मिलकर के वो 272 का आंकड़ा हासिल कर पाई। और इसलिए इस साल का जब बजट आया, कितने बच्चों ने बजट सुना था या थोड़ा बहुत भी फॉलो किया? चलो, तो बड़ा उस बजट में अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान दिया हो फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच पे, क्या बिहार और आंध्र प्रदेश को लेकर काफी अनाउंसमेंट्स हुई थी? क्यों हुई थी? कि बड़ा सरकार उन पर टिकी है। अगर आज नीतीश कुमार या चंद्रबाबू नायडू अपना सपोर्ट खींच ले, क्या बीजेपी की सरकार गिर जाएगी? क्योंकि उनके पास वो 272 नहीं है। अब समझ में आ रहे हैं पॉलिटिकल मसाला कैसे काम करता है। बड़ा ये वो रीजन है कि उनका कोएलिशन साथ में चलना बड़ा जरूरी है, उनको तो पटाकर रखना पड़ेगा भैया, क्योंकि अगर नीतीश जी या चंद्रबाबू नायडू जी ये नाराज हो गए तो सरकार के ऊपर दिक्कत आ जाएगी, तो पूरी सरकार यहाँ पर गिर सकती है। चलो एनीवेज देखते हैं थोड़ा सा और आगे।
थी। उस
वो नॉमिनेटेड होते हैं बेटा, नॉमिनेटेड मतलब आप ये मान लो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं, तो ये दो सीट्स तो उसी पार्टी की हो जाती है जो अल्टीमेटली लोकसभा के अंदर मेजोरिटी रखती है, because president उन्हीं के होते हैं तो वही उनको अपॉइंट कर देते हैं। तो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन नॉमिनेट करने के लिए, उनको पावर देने के लिए सीट्स नॉमिनेटेड है। राज्यसभा में 12 सीट्स नॉमिनेटेड होती हैं। नॉमिनेटेड मतलब उन पर इलेक्शन नहीं होता, प्रेसिडेंट नॉमिनेट करके अपॉइंट करते हैं। राज्यसभा में जनरली जो लोग आर्ट कल्चर में बड़ा अच्छा काम करते हैं उन्हें अपॉइंट किया जाता है। वीडियो में आगे मेंशन है, देखोगे आप।
विनिंग पार्टी का लीडर होता है वो प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर दिया जाता है। ये लोकसभा मेंबर्स जो मेजोरिटी में हैं वो वोटिंग करके प्राइम मिनिस्टर सिलेक्ट करते हैं। आने वाले लोकसभा इलेक्शंस अप्रैल एंड मई 2019 में होंगे। अब बात करते हैं अपर हाउस की यानी राज्यसभा की। राज्यसभा का इलेक्शन सिस्टम लोकसभा से बिल्कुल डिफरेंट होता है, क्योंकि जैसे लोकसभा के मेंबर्स को डायरेक्टली वोटिंग करके इलेक्ट किया जाता है, राज्यसभा के मेंबर्स को इनडायरेक्टली पब्लिक इलेक्ट करती है, जिसमें एमएलएज वोट करके राज्यसभा के मेंबर्स को चूज करते हैं। राज्यसभा में 250 मेंबर्स होते हैं, जिसमें से 238 मेंबर्स को अलग अलग स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज के एमएलएज इलेक्ट करते हैं और बाकी 12 मेंबर्स को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करते हैं। कंडीशन ये है कि इन 12 लोगों को आर्ट, साइंस, लिटरेचर या सोशल सर्विस में स्पेशल नॉलेज एंड एक्सपीरियंस होना चाहिए। For example Sachin Tendulkar and actress Rekha को 2012 में इसके अंडर नॉमिनेट किया गया था। हर एक स्टेट की राज्यसभा सीट्स फिक्स्ड होती हैं। एक स्टेट कितने राज्यसभा मेंबर्स भेज सकती है ये उसकी पॉपुलेशन पर डिपेंड करता है। हर राज्यसभा मेंबर 6 साल तक के कार्यकाल में रहता है और इसमें 1/3 सीट्स के इलेक्शन
अब एक और इंटरेस्टिंग बात, सेंटर आपने कभी भी पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स देखी हो क्या? वहां पर आम आदमी पार्टी के नेता कभी देखने को मिलते हैं? नहीं देखने को मिलते। राघव चड्ढा की इंडेक्सेशन की स्पीच नहीं सुनी? वो दिल्ली के असेंबली में दी थी या पार्लियामेंट में दी थी? पर बेटा पार्लियामेंट में लोकसभा में आम आदमी पार्टी की एक भी सीट नहीं है, तो वो अपनी स्पीच कौन सी सभा में देते हैं? राज्यसभा। क्योंकि राज्यसभा के एमपीज कहां से इलेक्ट होकर जाते हैं? और क्या स्टेट्स में आम आदमी पार्टी है? दिल्ली में भी है और अब तो पंजाब में भी है। तो वो राज्यसभा में तो अपनी आवाज भेज सकते हैं, पर अगर लोकसभा में अपनी आवाज भेजनी है तो उन्हें लोकसभा की सीट जीतनी पड़ेगी। बनने कुछ बात? चलो
में होते हैं। तो राज्यसभा के इलेक्शंस के लिए एमएलएज यानी विधानसभा के मेंबर्स एसटीवी सिस्टम यानी सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के जरिए राज्यसभा के मेंबर्स को चुनते हैं। ये एसटीवी सिस्टम थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, अगर हम इसको अभी समझेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा।
एक चीज बस और ऐड कर देता हूं, राज्यसभा में बेटा जो एमपीज होते हैं उनका टेन्योर 5 साल नहीं होता, उनका टेन्योर होता है 6 साल। हर 2-2 साल के गैप पर 1/3 1/3 1/3 मेंबर्स को रोटेट किया जाता है। तो हर 2 साल के बाद 1/3 मेंबर बदलेंगे, फिर 1/3, फिर 1/3। तो एक पर्टिकुलर एमपी 6 साल के लिए राज्यसभा पर सर्व करता है।
हम इसे छोड़ देते हैं और हम चलते हैं अपने अगले पार्ट पर, जो है विधानसभा इलेक्शंस यानी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली। तो विधानसभा इलेक्शंस मतलब एक स्टेट में विधानसभा के मेंबर्स यानी एमएलएज को जनता वोटिंग करके इलेक्ट करती है। लोकसभा की तरह हर एक स्टेट की विधानसभा सीट्स भी फिक्स्ड होती हैं। अलग अलग पार्टीज के कैंडिडेट्स एक पर्टिकुलर स्टेट के अलग अलग एरियाज में इन एमएलएज की सीट्स के लिए चुनाव लड़ते हैं। इसके इलेक्शंस भी लोकसभा की तरह हर 5 साल में होते हैं, बस डिफरेंस ये है कि इसमें अलग अलग स्टेट्स के इलेक्शंस अलग अलग टाइम पर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी रिसेंटली सिर्फ छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम, राजस्थान एंड तेलंगाना के विधानसभा इलेक्शंस हुए थे। ऐसे ही अलग अलग टाइम पर हर एक स्टेट के 5 साल के टाइम पीरियड के अंदर विधानसभा इलेक्शंस होते रहते हैं। तो सिंपली इलेक्शन के बाद जो भी पार्टी 50% से ज़्यादा सीट जीत जाती है उनकी पार्टी मेजोरिटी यानी बहुमत से जीत जाती है। और
एंड बेटा सेंटर पे जो बीजेपी जैसे जीती तो उनका जो रिप्रेजेंटेटिव वो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। स्टेट लेवल पर क्या बन जाते हैं? Chief minister. Centre में जैसे प्रेसिडेंट होते हैं, स्टेट लेवल पर क्या होते हैं? स्टेट लेवल पर क्या होते हैं? गवर्नर। तो जैसे सेंटर का सिस्टम चलता है वैसा ही स्टेट का सिस्टम है। तो ध्यान रखना, सेंटर पर पार्लियामेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है। स्टेट्स में आपको state legislative assembly, chief minister देखने को मिल जाएंगे, गवर्नर देखने को मिल जाएंगे। Is clear to everyone? अरे बेटा इलेक्शन का एक बेसिक प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। बस जो लास्ट सवाल आपके लिए यहां पर आता है वो ये आता है कि बेटा आपने यहां पर पार्लियामेंट क्या होती है ये समझ लिया। एक बार सारी बातों को अगर समअप कर लें, हमारे देश का सबसे बड़ा या सबसे बड़ी अथॉरिटी कौन सी है? कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने, जिसने संविधान बनाकर अल्टीमेटली पार्लियामेंट का गठन कर दिया। तो सेंटर लेवल पर आपको पार्लियामेंट देखने को मिल जाती है। पार्लियामेंट में कौन कौन आते हैं? Lok Sabha, Rajya Sabha and president. Lok Sabha के तो मेंबर्स को हम डायरेक्टली चुनते हैं, राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं वो कहां से इलेक्ट होते हैं? स्टेट्स के थ्रू, जिसके लिए हम स्टेट्स में किनको इलेक्ट करते हैं? एमएलए। तो वो फिर राज्यसभा में अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजते हैं। अब एक सवाल यहां पर जो पेंडिंग था बेटा, पार्लियामेंट तो हमने समझ लिया और पार्लियामेंट की फाइट भी समझ ली कि हम लोकसभा में भी जीतने की कोशिश करते हैं, राज्यसभा में भी इनडायरेक्टली आएंगे। पर उसके बाद बेटा एक टर्म हमने सीखी थी, गवर्नमेंट। क्या पार्लियामेंट और गवर्नमेंट में कुछ अंतर है? क्योंकि बेटा ये सारी फाइट किस चीज के लिए हो रही है? सरकार बनाने के लिए। Is there any difference between parliament and government? और बेटा ये डिफरेंस तरीके से समझ लेना, वरना पूरे सिलेबस में मैं सिर्फ चिल्लाता ही रह जाऊंगा कि बेटा ये काम पार्लियामेंट ने किया है, ये काम गवर्नमेंट ने किया है। अगर आपने डिफरेंस नहीं सीखा तो पूरे सिलेबस में आप वो बाइफर्केशन और पूरी जिंदगी भर आप लॉ के अंदर वो दिक्कत पाओगे। थोड़ा क्या पार्लियामेंट और सरकार में कुछ अंतर है? कितने बच्चों को पता है क्या अंतर है?
दो बच्चे, तीन, चार, कितने बच्चों को लगता है या आज तक लगता था कि सर ये टर्म सेम है, इंटरचेंजेबली इस्तेमाल हो सकती हैं पार्लियामेंट एंड गवर्नमेंट? बाकी क्या सलाह नहीं है? हाँ जी, कोई बताना चाहेगा पार्लियामेंट और गवर्नमेंट का डिफरेंस? बताओ बेटा, बोलो। हाँ यार माइक मंगवा दो यार। अरे विपिन भैया माइक है? हैंड माइक नहीं है? क्या बात है, अगली क्लास में लेकर आना। चलो आप बोलो वहीं से, बोल पाओगे? चलो बोलो, I will repeat आप जो बोलोगे। पार्लियामेंट के अंदर लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट आ गए, ठीक है। उनका मेन गोल है लॉ या एक्ट को पास करना, ठीक है, ठीक है। तो वो गवर्नमेंट बनेगी कैसे, वो मिनिस्ट्रीज कैसे बनेगी, उसमें कौन होंगे, वो कैसे डिसाइड होगा? हाँ वो आप बच्चे ने कहा सर पार्लियामेंट में लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट आ रहे हैं, ठीक है। सरकार में वो बच्चा कह रहा है सर सरकार में ना काफी सारी मिनिस्ट्रीज आ जाती है, जैसे ministry of finance, ministry of corporate affair, पर वो मिनिस्ट्रीज में मिनिस्टर्स होते हैं, जैसे फाइनेंस मिनिस्टर हमारे देश में कौन है? तो बेटा वो मिनिस्टर्स कहां से चुने जाएंगे, कैसे इलेक्ट होंगे, कहां से? तो आप कह रहे हो जो पार्लियामेंट में रूलिंग पार्टी है उसके जो एमपीज हैं उनमें से मंत्री चुने जाएंगे, is that correct? बड़ा आपके लिए एक सवाल, जब आप पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग देखते हो, पार्लियामेंट में सिर्फ रूलिंग पार्टी होती है, ऑपोजिशन भी होती है? सिर्फ मोदी जी हैं या राहुल गांधी जी भी हैं? तो बीजेपी की let's suppose हम मान लेते हैं मेजोरिटी सीट्स हैं कि लोकसभा में बीजेपी के 280 एमपी हैं, तो बड़ा क्या बीजेपी की ही सरकार देश में बनेगी? तो बेटा जो सरकार बनेगी उसमें क्या बीजेपी के 280 के 280 एमपीज को सरकार बोला जाएगा? क्या बीजेपी के जो 280 है, are you getting my question? सवाल समझ में आ रहा है? तो जितने भी बीजेपी के लोकसभा में 280 लोग बैठे हैं, क्या ये सब सरकार कहलाएंगे या सरकार इनमें से कुछ लोग बनाएंगे? कितने बच्चे का मानना है सर इनमें से कुछ लोग सरकार बनाएंगे? कितने का नहीं सर सारे सरकार कहलाएंगे? कितने का सर सवाल ही समझ में नहीं आया? अगर सवाल समझ में नहीं आया रिपीट the question, answer तो रोक लेंगे, पहले सवाल समझना जरूरी है। सवाल सबको समझ में आ गया? चलो पहले तो एक बार बच्चे के लिए जोरदार ताली हो जाए। अरे क्या हो गया, don't feel shy. ये पीछे पास कर दोगे प्लीज भाई, पहुंच जाए। चलो जो उन्होंने कहा बेटा बिल्कुल सही कहा, उन्होंने क्या कहा, उनकी बात समझ में आई? अरे समझ में आई? चलो आई तो आई, नहीं आई तो नहीं आई, हम समझेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। क्या वो नहीं चाहिएगा ब्रेक? हाँ तो जाओ फिर।
किसी का कोई डाउट है तो I am here, you can come and ask. President nominate करते हैं। लाइव स्टूडेंट्स अगर आपका भी कोई डाउट है तो I am here, you can ask. And भाई अंकुर, गिरीश, आप सबके मैसेजेस मेरे पास आ रहे हैं। Prerna, Chhavi, Dev, thank you Aman, wishing you all the success for your journey.
हाँ जी बच्चों करें स्टार्ट? अरे करें स्टार्ट। अरे कैसे होगा भाई, अभी तुम्हारी एनर्जी अभी से इतनी डाउन है। कितने बजे तक क्लास है? अच्छा इसके बाद 10:30 से 2:15 टैक्स, फिर 2:30 से 5:30 बस, फिर अकाउंट्स 5:30 बजे फ्री हो जाओगे। फाउंडेशन में कितना एट अ स्ट्रेच पढ़ा करते थे आप लोग? मैक्सिमम एक दिन में कितना पढ़े हो? मतलब क्लासेस की बात कर रहा हूँ मैं, सेल्फ स्टडी नहीं, क्लासेस एट अ स्ट्रेच कितनी देखी होगी एक दिन में? 4 घंटे, 5 घंटे, 6 घंटे भी किसी ने करी क्लासेस? यहाँ पर आते टाइम ऑलमोस्ट एकदम से डबल हो गया। 4 घंटे अगर फाउंडेशन में पढ़ते थे, यहाँ तो बेयर मिनिमम आपका स्टडी ड्यूरेशन कितना है सर? ना हमसे मैथ्स के क्वेश्चन मत पूछा करो आप। 3 आवर्स मल्टीप्लाई बाय 3 कितना हो गया? 9 आवर्स। तो बेटा बेयर मिनिमम आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, तो इतना तो इंटर में एक्सपेक्टेड है। टफ लग रहा है थोड़ा सा? नहीं हो जाएगा मैनेज अगर आप तरीके से चलते जाओगे, क्योंकि इंटर क्लियर करने के बाद क्या होगा?
बेटा आर्टिकलशिप होगी और आर्टिकलशिप के साथ साथ पढ़ाई होगी। मतलब सुबह सुबह आप क्लास देख रहे हो, फिर ऑफिस भाग रहे हो, ऑफिस में प्रिंसिपल को भी पता है कि बच्चा लेट क्यों है, फिर भी पूछेगा लेट क्यों हो गए। फिर शाम के आने का कोई समय नहीं होता। मतलब अगर आप अच्छे फॉर्म में काम करते हो बेटा, सुबह बुलाने का समय तो है, पर इंडियन कॉर्पोरेट्स की सबसे बुरी आदत यही है कि वहां पे वापसी जाने का कोई समय नहीं है। आपके कॉन्ट्रैक्ट में तो लिख देंगे कि हाँ सुबह 9 या 10 बजे आना है, शाम को 6-7 बजे तक फ्री, पर जनरली 7-8 तो बेयर मिनिमम आपका बचेगा। और रिटर्न विटर्न सीजन का टाइम हो तो बेटा 2-2 3-3 बजे भी रात के आपको काम करना पड़ सकता है। तो ठीक है, उम्र है, इसमें आपको लर्निंग का पॉइंट है, पार्ट है, सीखते रहना चाहिए। चलिए coming down to our discussion. तो ब्रेक पर जाने से पहले कुछ कुछ बातें सीखी थी, फटाफट से एक बार ब्रशअप कर लेते हैं। सुप्रीम मोस्ट अथॉरिटी आ गई थी कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर फिर हमने एक टर्म सीखी पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में कौन कौन आते हैं? लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट। पर हम एक सवाल पर अटक गए थे, सर क्या पार्लियामेंट और गवर्नमेंट में कुछ डिफरेंस है? तो बिल्कुल है। जैसा मैंने बताया था बेटा, पार्लियामेंट में तो आपकी लगभग 450 सीट्स आ रही है, वहां पर आपको हर पार्टी के कुछ ना कुछ कैंडिडेट्स देखने को मिलेंगे जो अपनी रिस्पेक्टिव सीट पर जीत कर आए, जैसे बीजेपी के 240, कांग्रेस के 99 एंड सो ऑन। तो हर पार्टी के कुछ ना कुछ लोग आपको वहां पर बैठे हुए दिखते हैं। तो वहां पर रूलिंग पार्टी भी होती है, ऑपोजिशन पार्टी भी, पर सरकार जो बनाने को मिलता है, सरकार बनाते हैं रूलिंग पार्टी के लोग। हाँ जी, धन्यवाद। जनहित में जारी, बच्चे ने बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी है। रोड पर दो बाइक्स अगर किसी आप में से किसी की पार्कड है तो प्लीज उन्हें अंदर गली में शिफ्ट कर देना, वरना टो हो जाएगी। पता चला 5:30 बजे के बाद जा रहे हैं और बाइक भी नहीं है। तो अगर किसी की बाइक है तो please take care of it. चलिए, तो बड़ा अगर हम सरकार की बात करें, हमने जाना कि बीजेपी रूलिंग पार्टी करंटली है, 450 में से 240 सीट्स उनके पास है, तो बीजेपी के 240 एमपी हैं। तो क्योंकि ये मेजोरिटी में है और बाकी पार्टीज के साथ कोएलिशन इनका बन गया, तो अब इन्हें सरकार बनाने का आमंत्रण दिया जाता है कि आइए जी आप सरकार बनाइए। और बेटा जब ये सरकार बनाएंगे तो सरकार में क्या बीजेपी के सारे के सारे 240 एमपीज या फिर नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू जी उनकी पार्टीज के सारे के सारे एमपी सरकार में आते हैं? The answer is no. सरकार में बेटा इनमें से कुछ लोग चुन करके आए जाएंगे। तो सवाल उठता है सर सरकार एग्जैक्टली है क्या और सरकार बनाने का ये लफड़ा क्या है? तो बेटा हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम तो समझ लिया, पर अब जो हमारा भारत देश है इसको डे टू डे बेसिस पर तरीके से चलाने के लिए हमें यहां पर काफी सारे लोगों को जिम्मेवारी सौंपनी पड़ेगी कि आपकी जिम्मेवारी है हमारा देश सही से चलता है या नहीं। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें कंपनी सही से चलानी होती है तो बेटा कंपनी में हमें क्या करना पड़ेगा? क्या कंपनी में परचेस भी सही तरीके से देखनी पड़ेगी? यस, सेल्स भी देखनी है, एडवर्टाइजमेंट मार्केटिंग भी देखनी है, ह्यूमन रिसोर्स भी देखना है कि हमारे पास अवेलेबल हो, टेक्नोलॉजी भी देखनी है। तो हम कंपनीज को अलग अलग डिपार्टमेंट्स में डिवाइड करके काम करते हैं। लाइकवाइज अब हमें जब अपना भारत देश चलाना है तो हमारा देश सही से चले या नहीं, हमें अपने देश के अलग अलग विभाजन या डिपार्टमेंट्स या हम कह सकते हैं मिनिस्ट्रीज बनानी पड़ेंगी। उन मिनिस्ट्रीज का काम क्या होगा? वो हमारे देश के उस पर्टिकुलर फंक्शन का ध्यान रखेंगे। बेटा क्या ऐसी कुछ मिनिस्ट्रीज का एग्जांपल आप बता सकते हो जो हमारे देश में है? अरे नालायक हूं, कोई मिनिस्ट्री है? एक बेटा है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। क्या बेटा फाइनेंस हमारे देश का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है कि बेटा देश के पास पैसा कहां से आएगा, देश का पैसा कहां कहां खर्च होगा। Just give me second. तो बेटा देश का पैसा कहां कहां खर्च होगा, पैसा कहां से आएगा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो इसके लिए हमने बना दी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। क्या बेटा हमारे देश पर कभी भी बाहर से अटैक हो सकता है? अगर देश को सही से चलाना है, क्या देश को बाहर की फोर्सेस से बचा कर रखना पड़ेगा? यस। तो बेटा उसके लिए हमने क्या बना दी? Ministry of defence. तो बेटा डिफेंस हमारे देश का एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, तो उसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस बना दी। और कौन से इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं बेटा? हमारे देश में कंपनीज एलएलपी सही से काम कर रही हैं या नहीं, because यहां से हमें बहुत मोटा रिवेन्यू आएगा, इसके लिए हमने क्या बना दी? Ministry of corporate affairs. तो बेटा इस तरीके से हमने अपने देश की अलग अलग डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्रीज बनाई और हर मिनिस्ट्री को जिम्मेवारी सौंपी कि आप हमारे देश के इस फंक्शन का कंट्रोल सही से करेंगे। और बेटा जितनी भी ये मिनिस्ट्रीज काम करती हैं ये हमारे देश को सही से चलाती हैं। तो बेटा किसी भी मिनिस्ट्री में आपको कौन देखने को मिलता है? हाँ जी, कोई भी मिनिस्ट्री सही से काम कर रही है या नहीं, तो उस मिनिस्ट्री को चलाता कौन है? एक तो होता है बेटा उस मिनिस्ट्री का रिस्पेक्टिव मिनिस्टर, और दूसरे होते हैं वहां पर ब्यूरोक्रेसी के लोग जो कैसे क्लियर होकर आते हैं, जो यूपीएससी का वो एग्जाम क्लियर करते हैं, आईएएस, आईआरएस, और उनको यहां पर किया जाता है अपॉइंट। तो बेटा जो यूपीएससी क्लियर कर कर इस मिनिस्ट्री को संभाल रहा है, फॉर एग्जांपल वो secretary, under secretary, joint secretary, उन पदों पर अपॉइंट हो रहा है, क्या उसका टेन्योर 5 साल का या जीवन भर है? क्योंकि वहां पर आप अपनी स्किल से जाकर के अपॉइंट हुए हो, अब लाइफ टाइम वहां काम करोगे। पर ये जो मिनिस्टर है क्या ये 5 साल बाद बदला जा सकता है? बिल्कुल। तो बेटा किसी भी मिनिस्ट्री में आपको ये सब ब्यूरोक्रेसी के लोग या ये मिनिस्टर देखने को मिलते हैं। बेटा किसी भी मिनिस्ट्री का जो रिस्पेक्टिव मिनिस्टर है उसका सिलेक्शन कहां से होगा? इन 240 एमपी से। मतलब जिसकी सरकार है, जिसकी मेजोरिटी है, वो डिसाइड करेगा कि हमारे देश को चलाने के लिए जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं उन मिनिस्ट्रीज में पर्टिकुलर ये मिनिस्ट्री हमें कौन से मंत्री को देनी है या कौन से एमपी को देनी है। और बेटा वो जितने भी एमपीज हैं उनमें से जो जो लोग अब मिनिस्टर बनेंगे वो मंत्री पद की शपथ लेंगे। कहने का मतलब क्या है, एक बार अगर कोई भी पार्टी मेजोरिटी सीट जीत जाती है फिर बेटा क्या पार्टी में इंटरनल एक और फाइट चलेगी? चलेगी। क्या फाइट चलेगी? हर एमपी क्या चाहेगा कि उसे मंत्री पद मिले, वो किसी ना किसी मिनिस्ट्री का मिनिस्टर बने, क्योंकि बेटा जब वो मिनिस्टर बनेगा तो क्या हर मिनिस्ट्री को अपनी मिनिस्ट्री चलाने के लिए कुछ पैसे मिलते होंगे? तब क्या उसके अंदर कुछ कट आ सकता होगा? तब क्या कुछ मैनिपुलेशन पॉसिबल है? तभी है। तो बेटा ये एक इंटरनल फाइट स्टार्ट होगी। और अब की बार बेटा बीजेपी के लिए वो फाइट और ज्यादा टफ है। क्यों टफ है? क्योंकि क्या उन्हें नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू उनकी पार्टीज को भी शायद कुछ कुछ मिनिस्ट्रीज ऑफर करनी पड़ सकती हैं। क्या वो मिनिस्ट्रीज की डिमांड कर सकते हैं, करना चाहें? यस। तो बेटा हमारे देश को सही से चलाने के लिए हम अलग अलग मिनिस्ट्रीज बनाते हैं। इन मिनिस्ट्रीज में एमपी अपॉइंट होते हैं, ये एमपी लोकसभा राज्यसभा कहीं से भी चुनकर आ सकते हैं। और बेटा ये सारे जो मिनिस्टर्स हमारे देश की मिनिस्ट्रीज में बनकर के आते हैं, इन सब मिनिस्टर्स को कलेक्टिवली हम क्या नाम दे देते हैं? Council of ministers.
इनको हम क्या बोलते हैं? Council of ministers. और बेटा क्या ये मंत्री हमारे देश के उस फंक्शन के लिए जिम्मेवार होंगे? बिल्कुल होंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर इस बजट में मिडिल क्लास के ऊपर बहुत ज्यादा बर्डन डाला गया तो क्या निर्मला सीतारमन जी को जवाब देना पड़ेगा? देना पड़ेगा, because आप मंत्री हो जी, आप ये काम चला रहे हो, अगर यहां पर कुछ गड़बड़ी हुई है आप सीधे जिम्मेवार हो। तो बड़ा इस तरीके से ये मंत्री अपॉइंट किए जाते हैं। और बड़ा ये सारे मंत्री अपना काम सही से कर रहे हैं नहीं, Nirmala Sitharaman ji, ministry of defence Rajnath Singh ji, जितने भी ये लोग हैं ये अपना काम सही से करते हैं नहीं। हमारे संविधान ने इन सब मंत्रियों के ऊपर भी एक मंत्री अपॉइंट कर दिया और उस मंत्री को हम क्या बोलते हैं? Prime minister. And बेटा that is why हमारे देश में prime minister is such a big post, because हमारा जो पूरा देश चल रहा है, पूरे देश को चलाने के लिए जो इंडिविजुअल ये मंत्री जिम्मेवार हैं, ये सारे के सारे मंत्री भी अल्टीमेटली लायबल किसको या आंसरेबल किसको हैं? प्राइम मिनिस्टर को, because वो टॉप नॉच मिनिस्टर हैं। और ये सारे मंत्री प्राइम मिनिस्टर मिलकर बनाते हैं हमारे देश की council of ministers. Is this clear everyone? तो बड़ा आपने कभी कोई सुना होगा ना कि ये मंत्रालय पीएमओ ऑफिस को चिट्ठी भेजेगा, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को जिम्मेवार है। तो ध्यान रखना प्राइम मिनिस्टर सबसे सुप्रीम मिनिस्टर है, because वो सारे के सारे मंत्रियों की शपथ देख रहे हैं, उनका कामकाज देख रहे हैं। तो बड़ा मैं कह सकता हूं कि ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है, जिसमें आपके सारे मंत्री आ रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं, प्लस साथ में यहां पर आप प्रेसिडेंट एक और बार काउंट कर लीजिए, तो ये council of ministers plus president को ही क्या बोला जाता है हमारे देश की सेंट्रल गवर्नमेंट। तो क्या बेटा पार्लियामेंट और गवर्नमेंट में कुछ अंतर हुआ? क्या अंतर हुआ? पार्लियामेंट में तो बेटा सारी पार्टीज आएंगी जिनके कैंडिडेट सिलेक्टेड। अगर कोई आपसे पूछ ले जी पार्लियामेंट में क्या आता है, आप क्या बोलोगे क्या क्या आता है? लोकसभा, राज्यसभा एंड, और लोकसभा में सिर्फ रूलिंग पार्टी है, ऑपोजिशन भी, सारी जो जो अपनी सीट पे जीत के आए हैं वो वहां पर अपॉइंटेड है। पर बेटा सरकार में क्या क्या आता है? अगर कोई पूछ ले what do you mean by government, तो गवर्नमेंट का मतलब क्या है? Council of minister plus president. और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में आते हैं सारे के सारे मिनिस्टर, जिसमें एक प्राइम मिनिस्टर है और रिस्पेक्टिव मिनिस्ट्रीज के minister. Is this clear to everyone? और बेटा कभी भी आप कंफ्यूज हो जाओ कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कौन है, करंटली प्राइम मिनिस्टर कौन है, चलो तो इसलिए कोई डिबेट या कोई कंफ्यूजन कभी भी ना रहे तो हमारी सरकार की एक ऑफिशियल वेबसाइट है, गूगल पर जाकर अगर आप लिखेंगे india.gov.in, तो this is the official website of government of India. यहां पर आपको सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएंगे कि हमारी सरकार कौन है, सरकार में कौन कौन लोग आते हैं। तो इसमें अगर आप जाएंगे बेटा यहां पर आपको कॉन्स्टिट्यूशन भी मिल जाएगा। अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ने का मन है, कभी भी रेफर करने का मन हुआ, यहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram पर भी मैं शेयर कर दूंगा, वहां से भी आप एक्सेस कर पाएंगे। पर यहां से आपको यह पता चल जाएगा जी करंटली इंडियन गवर्नमेंट में कौन कौन लोग कैसे काम कर रहे हैं, that is who is who. For example currently हमारे प्रेसिडेंट कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी, तो उनकी जानकारी यहां पर आ गई, तो ये प्रेसिडेंट आ गए। वाइस प्रेसिडेंट, इनको शायद आपने देखा होगा, देखा कभी? नहीं देखा? पहली बार देखा है?
टीवी न्यूज फॉलो नहीं करते। जगदीप धनखड़ जी जो हमारे देश के बेटा वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, वो राज्यसभा के चेयरमैन भी होते हैं। तो राज्यसभा की जब प्रोसीडिंग्स होती हैं, यही वहां पर चेयरमैन के पद पर नियुक्त होते हैं। तो शायद आपने कभी राज्यसभा की प्रोसीडिंग्स में इनको देखा हो कि डांट रहे हैं किसी को। अभी जया बच्चन जी के साथ एक डिबेट चल रही थी, उसमें भी इनकी फोटो आई थी। अरे कुछ कुछ याद है? हाँ सर ये ठीक है, अपना मीम्स वगैरह से रील से कनेक्ट करके बताओ, जल्दी कनेक्ट हो जाता है फिर। चलो तो बेटा यही थे वो। तो ये हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट हैं। प्राइम मिनिस्टर हमारे यहां पर कौन आ गए? चलो फोटो तो नहीं आ रही पर मोदी जी आ गए। एंड ये आ गए बेटा हमारे देश की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। यहां पर आपको पता चल जाएगा कि हमारे देश में कितनी मिनिस्ट्रीज हैं और किसी भी मिनिस्ट्री को कौन सा मिनिस्टर संभाल रहा है। फॉर एग्जाम्पल बेटा प्राइम मिनिस्टर तो हमारे आगे श्री नरेंद्र मोदी जी, और नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं मैं प्राइम मिनिस्टर भी हूं और इंडिविजुअली मैं खुद से एक मिनिस्ट्री भी संभाल रहा हूं। कौन सी ministry? Ministry of personnel, public grievances and pension. साथ में बेटा हर मिनिस्ट्री में कुछ डिपार्टमेंट्स भी होते हैं, तो उन्होंने कुछ मिनिस्ट्रीज के दो डिपार्टमेंट का कारोबार भी संभाल रखा है, department of atomic energy and department of space. फिर आगे बेटा कुछ और मिनिस्टर्स, मिनिस्टर ऑफ डिफेंस आपके आगे Rajnath Singh ji, minister of home affairs and cooperation आगे आपके अमित शाह, जेपी नड्डा जी शायद आपने नाम सुना होगा, ये पहले दिल्ली के बीजेपी के अध्यक्ष थे, अब ये भी सेंटर में मिनिस्ट्री का काम संभाल रहे हैं। तो ministry of health, family and chemical fertiliser इनके पास है। नितिन गडकरी जी ये तो बड़े फेमस रहते ही हैं, नेशनल हाईवेज वगैरह बनाने की जब भी बात आती है इन्हीं की फोटो आपको देखने को मिलती है, क्योंकि ये उसके मंत्री हैं, इनकी जिम्मेवारी है। शिवराज सिंह चौहान जी, इससे पहले ये एमपी मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर थे, पर इस इलेक्शन में मोदी जी इनको वहां से उठा करके अब सेंटर में ले गए हैं। मतलब अब ये वहां पे स्टेट में संबंधित नहीं है, अब ये सेंटर का कारोबार संभाल रहे हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर इनको दे दिया गया। और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस किसके पास है? Nirmala Sitharaman ji. Ministry of corporate affairs जो हमारी मिनिस्ट्री होगी वो भी ध्यान रखना निर्मला सीतारमन जी ही संभालती है, ठीक। तो ministry of finance as well as ministry of corporate affairs, ये दोनों मिनिस्ट्री के जो रिस्पेक्टिव मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी ही हैं, तो उनको इस चीज की जिम्मेवारी दी गई। बाकी तो ये सब भी आ रहे हैं। मनोहर लाल खट्टर जी, ये हरियाणा के चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, पर हरियाणा में इनकी इमेज थोड़ी सी खराब थी, मतलब इलेक्शंस में हारने के चांसेस ज्यादा थे, और मोदी जी के अच्छे दोस्त भी हैं, तो ये इनको सेंटर में ले गए। उन्होंने कहा जी आप हटो स्टेट से, सेंटर में मेरे साथ आ जाओ। लाइकवाइज अखिलेश यादव, बेटा वो भी पहले स्टेट में एमएलए हुआ करते थे, पर इन इलेक्शन में वो भी कहां चले गए हैं? पार्लियामेंट में। तो इस समय पार्लियामेंट में क्या आपको अखिलेश यादव भी देखने को मिल जाते हैं? यस, क्योंकि वो एमएलए का पद छोड़ के एमपी के पद पे फाइट करके वहां पहुंच गए हैं, तो वो सेंटर में जाकर के अपनी आवाज उठा रहे हैं। तो that is how this works. तो ये सब आपको देखने को मिल जाएंगे, ये सब आ रहे हैं। जैसे अभी बांग्लादेश में जो सब हुआ, तो बांग्लादेश में शेख हसीना, आपको आइडिया होगा, इंडिया I है, तो बड़ा इंटरव्यूज या कौन उनके लिए आंसरेबल है? जयशंकर जी, because ये कौन है? Minister of external affairs. जब भी इंडिया का बाहर की किसी कंट्री के साथ कोई भी डिबेट होना है, इनकी आंसरेबिलिटी है। तो इस तरीके से हमने अपने देश के अलग अलग विभाजन कर दिए, अलग अलग फंक्शंस के लिए एक रिस्पेक्टिव मिनिस्टर को अपॉइंट कर दिया कि जी आपकी जिम्मेवारी आती है, और इन्हीं को हम अपने देश के क्या बोलते हैं?
सरकार। और यहीं तक पहुंचने के लिए सारी फाइट होती है कि हमारी पार्टी जीते, मेजोरिटी में आए, फिर पार्टी में हमें वो मंत्री पद की शपथ मिल पाए, हम मंत्री बन पाए। तो this is how this works. तो इसको हम कह देते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। तो finally the question for you is कि बेटा सेंट्रल गवर्नमेंट अगर आपसे कोई पूछ ले तो सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन कौन आ जाता है? Council of ministers plus president. तो उसको हम कह देते हैं हमारे देश की सरकार। एक और छोटा सा पॉइंट, कई बार बेटा कुछ लोग काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को एक और टर्म दे देते हैं कैबिनेट, सुना है वर्ड? पर ध्यान रखना दोनों टर्म्स बिल्कुल डिक्टो सेम नहीं होती, दोनों में थोड़ा सा अंतर होता है। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं उसमें तीन तरीके के मंत्री आते हैं, एक तो नॉर्मल मिनिस्टर, एक आपका आ जाता है मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट, एंड एक आपका आ जाता है डिप्टी मिनिस्टर। तो जो कैबिनेट होती है उसमें तीनों काउंट नहीं होते, उसमें सिर्फ पहले वाला जो केस है ना मेन मिनिस्टर्स, उनको काउंट किया जाता है जिनको हम कैबिनेट मिनिस्टर्स कहते हैं। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर थोड़ा सा एक वाइडर टर्म है in comparison to cabinet, but anyways this is the government, ये हमारे देश को चलाने के लिए जिम्मेवार है। तो ये सब लोग हैं, ये आ गई हमारे देश की सरकार। अरे बनी कुछ बात। तो is the difference between parliament and central government clear to everyone? और बेटा अगर पूरे कंपनीज एक्ट में कभी भी वर्ड सेंट्रल गवर्नमेंट आ गया, हम कंपनीज एक्ट पढ़ेंगे और वर्ड सेंट्रल गवर्नमेंट आया, तो उसका मतलब क्या होगा? सेंट्रल गवर्नमेंट की कौन सी ministry? Ministry of corporate affairs. क्या एमसीए और सेंट्रल गवर्नमेंट अलग अलग है या एमसीए सेंट्रल गवर्नमेंट का ही एक पार्ट है? लाइकवाइज अगर आपने इनकम टैक्स में कभी भी वर्ड सेंट्रल गवर्नमेंट पढ़ा, उसका मतलब क्या है? Ministry of finance. I hope this is clear to everyone. तो बड़ा किसी भी रिस्पेक्टिव एक्ट में जब आप सीजी या सेंट्रल गवर्नमेंट वर्ड पढ़ोगे, वो उसकी रिस्पेक्टिव मिनिस्ट्री को एड्रेस कर रहा है। Is this clear to everyone? अरे बहनी कुछ बात। चलिए तो बड़ा this is all about your constitution, parliament and central government. And the last question for you is, हमारे देश में कानून कौन बनाता है, पार्लियामेंट या गवर्नमेंट? या एक ही बात है? हमारे देश में कानून कौन बनाता है, पार्लियामेंट या गवर्नमेंट? पार्लियामेंट। क्योंकि बेटा किसी भी कानून को बनने के लिए क्या होता है, एक बिल। बिल पास कहां से होता है? लोकसभा से, राज्यसभा से, प्रेसिडेंट, जो क्या है हमारे देश की। फिर सरकार क्या करेगी? फिर सरकार क्या करेगी? उस बिल के हिसाब से क्या, या उस एक्ट के हिसाब से हमारे देश को चलाएगी। फॉर एग्जाम्पल, हमारे देश के लोगों पर कितना इनकम टैक्स लगाना है, क्या स्लैब रखनी है, क्या यह चीज एक एक्ट से डिसाइड होती है? यस। वो एक्ट पास कहां से करवाना पड़ेगा? पार्लियामेंट से। एक बार अगर पार्लियामेंट ने अपनी हां कर दी, अब क्या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस उस एक्ट के हिसाब से लोगों से टैक्स वसूलेगी? तो बेटा वो कानून बना रही है और सरकार उस कानून को चला रही है। तो मैं क्या कह सकता हूं बेटा, हमारा देश जो है लीगल या पॉलिटिकल सिस्टम की अगर हम बात करें तो वो तीन पिलर्स पर टिका हुआ है। तीन पिलर्स कौन से? एक तो बेटा पिलर है जो कानून बनाता है, that is जब भी कानून की बात आती है हमारे देश में तीन ऑर्गन्स काम करते हैं। एक है वो जो कानून बनाता है, जिसको हम कहते हैं लेजिस्लेटिव ऑर्गन।
लेजिस्लेटिव ऑर्गन हमारे देश का कौन हो गया? आंसर आना चाहिए। कौन कानून बनाता है? पार्लियामेंट। और पार्लियामेंट में कौन कौन आता है? लोकसभा, राज्यसभा प्लस। और बेटा एक बार अगर वो कानून बन गया तो उस कानून को चलाना, यह जिम्मेवारी किसकी होती है? Central government. और सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन कौन आते हैं? Council of ministers plus. और बेटा उस कानून को इंटरप्रेट करने में अगर कभी भी दिक्कत आ जाए तो एक तीसरा और आखिरी पिलर हमारे देश में और काम करता है क्या? जुडिशरी, जिसमें आते हैं हमारे देश के कोर्ट्स, जो उस कानून को सही से चलाने में, इंटरप्रेट करने में हमारी मदद करते हैं। तो बेटा इन तीन पिलर्स पर हमारे पूरे देश का लीगल स्ट्रक्चर टिका है। एक कानून बनाएगा, दूसरे उस कानून के हिसाब से देश को चलाएगा, और उसमें कहीं भी कोई दिक्कत आते हैं तो कोर्ट्स बैठे हैं जो हमारा ध्यान रखेंगे। Is this clear to everyone? तो बेटा these are the three organs of our legal system. किसी भी कानून को पढ़ने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि कानून बन कहां से रहा है, उसको चला कौन रहा है, और उसकी इंटरप्रिटेशन में या कोई भी इशू आ जाए तो हमें किसके पास जाना है। तो बेटा these three organs works in our nation. तो बेटा हम कंपनीज एक्ट के साथ अपनी जर्नी स्टार्ट करेंगे। पूरे सिलेबस में अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटा कंपनीज एक्ट किसने बनाया, ये सेक्शन किसने बनाया, सेक्शन में ये बात किसने लिखी, तो आपका आंसर हमेशा क्या होना चाहिए? अरे आंसर क्या होना चाहिए? पार्लियामेंट। हमेशा आपका आंसर होना चाहिए पार्लियामेंट। पर मैं कहूं जी कंपनीज एक्ट को चलाना है, ये नोटिफिकेशन लानी है, ये काम करना है, तो इसको चलाने की जिम्मेवारी किसकी होगी? सेंटर। और सेंट्रल गवर्नमेंट में भी किसकी? Ministry of corporate affair. मतलब पूरे कंपनीज एक्ट में कहीं भी सीजी लिख दें या एमसीए लिख दें, is it one and the same thing? बिल्कुल। तो ध्यान रखना बेटा, पार्लियामेंट कानून बनाती है और सेंट्रल गवर्नमेंट कानून चलाती है। मतलब सर अभी एकदम लेटेस्ट कुछ बजट आया, आपको पता हो तो बजट भी क्या एक बिल के फॉर्म में आता है? यस बेटा, बजट के लिए भी क्या बनता है? एक फाइनेंस बिल। और क्या निर्मला सीतारमन जी उस बिल के हिसाब से सीधा देश के लोगों पे टैक्स लगा सकती हैं या पहले उन्हें उसको पार्लियामेंट से पास करवाना पड़ेगा? तो बेटा एज अ मंत्री ये उनकी जिम्मेवारी है कि देश से टैक्स का कलेक्शन अच्छा हो, तो वो अपनी नॉलेज के हिसाब से एक बिल बनाती हैं। उनके पास जो भी आईएएस आईआरएस ऑफिसर्स हैं उनसे कंसल्ट करके एक बिल ड्राफ्ट किया जाता है, उस बिल को पार्लियामेंट के आगे पेश किया जाता है, लोकसभा से पास करवाएंगे, राज्यसभा से पास करवाएंगे, प्रेसिडेंट साइन करेंगे, फिर वो क्या बन जाएगा? Finance act. और तब जाकर के क्या वो फिर उसके हिसाब से अपने देश के अंदर टैक्स लगा पाएंगी? यस, क्योंकि वो मंत्री हैं, उनका काम है देश को इस कानून के हिसाब से चलाना, पर कानून बनाना उनका काम नहीं, बनाने के लिए तो पार्लियामेंट की हाँ लेनी पड़ेगी। और बेटा पार्लियामेंट में अगर लोकसभा में भी बीजेपी की मेजोरिटी और राज्यसभा में भी, क्या कानून बनाना उनके लिए आसान हो जाएगा? पर अगर लोकसभा में बीजेपी की मेजोरिटी है राज्यसभा में नहीं, तब क्या थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है? यस, तो बेटा वो फ्लेक्सिबिलिटी की सारी बातें हो जाती हैं। लेटेस्ट एकदम जो बजट आया था उसकी कुछ डिबेट्स भी मैं आपको दिखा देता हूं, देखना चाहोगे? कितने बच्चों ने बजट देखा था?
थोड़ा थोड़ा। कितने बच्चों ने अच्छा बजट स्पीच सुनी थी? मैं थोड़ा सा क्वेश्चन, कितने बच्चों ने बजट रील्स के थ्रू देखा है? हाँ ये ठीक है। <laughs> चलो, तो तुम्हारा रील्स वाली जनरेशन है तो रील्स ही दिखा देते तुम्हें। तो कुछ कुछ डिबेट्स, ये एकदम बेटा लेटेस्ट बजट आया था, एकदम रिसेंट जो बजट आपका आया है। और बेटा इस साल आपको बता दूं, इस साल दो बार बजट आए थे। वैसे तो हमारे देश में हमेशा बजट 1 फरवरी को आता है, पर इस साल बजट दो बार क्यों आया? क्योंकि इलेक्शंस थे। जिस भी साल में इलेक्शन होते हैं दो बार बजट आता है, इंटरिम एंड फाइनल। तो अभी फाइनल आया था और ये है फाइनेंस बिल।
For those opting for the new tax regime. First, the standard deduction for salaried
बेटा संसद टीवी है, मतलब निर्मला सीतारमन जी इस समय कहां पे बोल रही हैं? संसद, that is parliament. तो पार्लियामेंट में वो अपना बिल पेश करके पूरी पार्लियामेंट से कह रही है, देखो जी मैं ये करना चाहती हूं, कृपया आप लोग अपनी मेजोरिटी से मेरे इस बिल को एक्ट बना दीजिए ताकि मैं ये काम कर पाऊं। तो वो पार्लियामेंट से बकायदा इजाजत मांग रही हैं। ये जो बोल रही हैं वो बातें शायद अभी आपको उतनी अच्छी समझ में ना आए क्योंकि आपने टेक्स्ट नहीं पढ़ा, पर जब आप टेक्स्ट पढ़ जाओगे ये पूरी स्पीच आपको वर्ड बाय वर्ड समझ में आएंगे।
employees is proposed to be increased from 50,000 to 75,000 rupees. In the new tax regime, the tax rate structure is proposed
ये सब कौन बैठे हैं बेटा? ये सब कौन बैठे हैं? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट? सारे एमपीज। क्या इसमें सिर्फ बीजेपी के या ऑपोजिशन के भी हैं? सब लोग बैठे, सबके सामने बजट पेश किया जा रहा है।
to be revised as follows. 0 to 3 lakh rupees, nil. 3 to 7 lakh rupees, 5%. 7 to 10 lakh rupees, 10%. 10 to 12 lakh rupees, 15%. 12 to 15 lakh rupees, 20%, and above 15 lakh rupees, 30%. As a result of these changes, a salaried employee in the new tax regime stands to save up to 17,500 rupees in income tax.
अरे कुछ कुछ समझ में। चलो, तो ये बेटा इन्होंने पार्लियामेंट में एज अ मंत्री एक बिल पेश किया। बेटा जब भी ये बिल पेश करेंगी या तो उस बिल को पास कराना आसान होगा अगर रूलिंग पार्टी और ऑपोजिशन पार्टी दोनों को वो बिल समझ में आए। पर बेटा क्या ऑपोजिशन पार्टी इन बिल्स को इतना इजीली सपोर्ट करती होगी? तो बेटा राहुल गांधी का रिएक्शन देखना चाहोगे? हाँ कहोगे तो दिखाऊंगा, वरना छोड़ो। चलो उनका रिएक्शन देख लो।
सर, मिडिल क्लास जो है वो शायद इस बजट से पहले प्रधानमंत्री को सपोर्ट करता था। जब प्रधानमंत्री ने कोविड के समय उनसे थाली बजवाई थी तो उन्होंने दबा कर थाली बजाई, धड़ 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 थाली बजा थाली बजा बजाई। उसके बाद प्रधानमंत्री ने उसी मिडिल क्लास से कहा मोबाइल फोन की लाइट जलाओ। पूरे हिंदुस्तान में मिडिल क्लास ने मोबाइल फोन की लाइट जला दी। अब इस बजट में आपने उसी मिडिल क्लास के एक छुरा पीठ में मारा, दूसरा छुरा छाती में।
एक इधर मारा और एक इधर मारा। इंडेक्सेशन जो आपने कैंसिल की वो पीठ में छुरा था, और जो कैपिटल गेन्स टैक्स आपने बढ़ाया वो छाती में छुरा था। आपने long term capital gains tax को 10% से 12.5% किया और शॉर्ट टर्म को 15 से 20%।
ये टर्म्स बेटा आपके लिए शायद थोड़ी सी अभी नहीं लग रही होंगी, इंडेक्सेशन, LTCG, STCG, कुछ बच्चों ने शायद पढ़ा होगा, पर मैक्सिमम बच्चे अभी पढ़ेंगे, बट don't worry, एक बार जैसे आप अपनी टैक्स की जर्नी यहाँ पर खत्म कर जाएंगे, सारी टर्म्स से बिल्कुल फैमिलियर हो जाएंगे, उसके बाद ये सारी न्यूज़ समझना आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा। ये भी बड़ी वायरल हुई थी राहुल गांधी की मीडिया को लेकर, ये भी शायद आपने अपनी रील्स में देखी होगी,
सर आपने एक और चक्रव्यूह बना दिया है सर।
नो,
मीडिया वालों को सर आपने पिंजरे में बंद कर दिया सर, उनको बाहर निकाल दीजिए प्लीज।
देखा था?
एक हाँ, बेचारे नहीं है वे, बेचारे शब्द मत बोलो उनके लिए।
सर बेचारे सर, बेचारे सर मीडिया वाले हैं सर। सर नॉन बेचारे मीडिया वाले हैं सर।
ये बेटा ओम बिरला जी हैं, लोकसभा के स्पीकर है।
नॉन बेचारे सर, not बेचारे मीडिया वाले हैं सर। सर not बेचारे
एक मिनट, आप मैं बैठा हूँ ना, वो आप आसन पे बात कर रहे हो तो आसन को बात करने दो। नहीं नो नो, मैं बताऊंगा।
तो बेटा he is Om Birla ji, Lok Sabha के स्पीकर या चेयरमैन आप कह सकते हैं ये हैं।
सर, not.
एंड जगदीप धनखड़ जी वो आपको राज्यसभा में देखने को मिल जाएंगे। तो जब भी उनकी फोटो है मतलब ये प्रोसीडिंग राज्यसभा की है, जब भी इनकी फोटो है तो समझ जाना चर्चा भी लोकसभा में चल रही है, तो उससे आपको बाइफर्केशन करने में थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। बाकी तो बेटा इतनी स्पीचेस है। चलो अमित शाह जी की ओर देख लो, ये तो गुस्सा कर रहे हैं वैसे।
वर्षा, एक मिनट, अब सुनो भाई, मैंने ध्यान से आपको सुना है, सुनिए जरा, इस तरह से नहीं चलेगा, ये सदन है।
Don't No, don't please. No, I will not allow. The facts and figures and details are being imparted.
अच्छा राज्यसभा में है, क्यों? Jagdeep Dhankhar जी थे इसलिए, चलो आइडेंटिफाई कर पा रहे हो। बाकी तो बड़ा इतनी सारी स्पीचेस है इनकी, क्या क्या बोला जाए। मनमोहन सिंह जी की भी हैं पुराने टाइम के, छोड़ो अब तो क्या। चलो लास्ट दिखा देता हूँ मैं, मनमोहन सिंह जी की याद आ जाएगी, थोड़ी सी शेरो शायरी वाला माहौल उन्होंने बनाया हुआ है। ये भी बहुत वायरल हुई थी, शायद आपने कभी देखी हो।
आप उर्दू जबान समझते हैं बहुत अच्छी तरह से, और शेरों में बहुत बड़ी ताकत होती है अपनी बात को आसानी से, सहजता से कहने की। आज एक शेर पूछ करके मैं आपसे जवाब पूछना चाहती हूँ। तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता कि काफिला क्यों लूटा। तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता कि काफिला क्यों लूटा। हमें रहज़नों से गिरा नहीं, तेरी रहबरी का ख्याल है।
और भाई इन सबको इलेक्ट करके किसने भेजा है?
माना कि तेरी दीद के काबिल नहीं हूँ मैं।
हमने ही भेजा है।
माना कि तेरी दीद के काबिल नहीं हूँ मैं, तू मेरा शौक तो देख, मेरा इंतजार।
तो भाई ये सब हमारे मुद्दे हैं जो ये पार्लियामेंट में उठा रहे हैं, क्योंकि हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, इस टाइप के आपको बहुत स्पीचेस देखने को मिल जाएंगी। स्मृति ईरानी की भी स्पीचेस आपने देखी होंगी, देखनी है? अब स्मृति ईरानी क्या है? हाँ जी, क्या पार्लियामेंट में है? वो अपनी सीट पे बेटा अमेठी में इलेक्शन हार गई थी अब की बार का। तो इससे पहले तो वो थी, एमपी भी थी और मंत्री भी थी, मतलब एमपी के साथ उनको मंत्री पद भी दिया गया था, बट अब की बार वो अपना इलेक्शन हार गई अमेठी की सीट पर। एंड इस बार थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्या हुआ, अमेठी की सीट पर बेटा इनको हराया किसने? राहुल गांधी ने नहीं, राहुल गांधी के पीए ने। राहुल गांधी ने अब की बार अपनी सीट पर, अमेठी की सीट पर अपने पीए को खड़ा किया था और उनसे फाइट हुई थी, उनसे she has lost. पर क्या बेटा बीजेपी अगर चाहे, आपके लिए एक सवाल, अगर आप सारी डिस्कशन समझ पाए हो और आपको पॉलिटिक्स समझ में आ रही है, क्या बीजेपी किसी तरीके से अभी भी स्मृति ईरानी जी को कोई मंत्री पद दे सकती है? अगर हां तो कैसे? कैसे? नॉमिनेट करके, नॉमिनेटेड मेंबर, चलो एक वे, और कोई रास्ता? बीजेपी चाह रही है कि मैं स्मृति ईरानी जी को अभी भी मंत्री के पद पर रखूं, क्या कोई तरीका है? बहुत अच्छे बेटा, लोकसभा में तो वो अपनी सीट पर इलेक्शन हार गई, पर क्या बीजेपी राज्यसभा के थ्रू उनको इंट्रोड्यूस करवा सकती है? क्योंकि किसी ना किसी स्टेट में तो बीजेपी की सरकार है, उस स्टेट की जो सीट राज्यसभा में है, क्या वहां पर स्मृति ईरानी को लाया जा सकता है? और राज्यसभा से ला करके क्या फिर उन्हें मंत्री पद बनाया जा सकता है? बिल्कुल, तो बड़ा ऐसा हो सकता है, पॉसिबल है। जैसे निर्मला सीतारमन जी को भी वहीं से लाया जाता है। वो इलेक्शंस, कई मंत्री ऐसे होते हैं जो इलेक्शंस लड़ते ही नहीं है, उनको इलेक्शंस लड़ना पसंद नहीं है, या इलेक्शंस लड़ते हैं हार जाते हैं, फिर भी अगर मंत्री पद उनको देना है, हम राज्यसभा का एक रास्ता है उसके थ्रू उनको ले आएंगे। तो that is how politics work and I guess अब आपको ये थोड़ा पॉलिटिकल सिस्टम समझ में आने लग गया, तो इसमें जिंदगी में दोबारा दिक्कत मत पाना। तो अगर सारी बातों को हम समअप कर दें तो बड़ा हमारे देश का सबसे सुप्रीमोस्ट अथॉरिटी कौन सी है? सबका आंसर आना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन है बेटा लॉ बनाने की पावर किसको दिया? That is legislative organ. हमारी सोसाइटी का कौन सा है? पार्लियामेंट। बेटा कानून चलाने की पावर किसके पास है? गवर्नमेंट के पास। और बेटा कानून को इंटरप्रेट करने में अगर कोई भी दिक्कत आ जाए तो जुडिशरी हमारे लिए बैठी है, और इन तीन ऑर्गन्स पर हमारा पूरा लीगल स्ट्रक्चर काम करता है। बेटा आप में से किसी बच्चे ने सीए फाउंडेशन नए सिलेबस में किया हो तो इनमें से कुछ बातें तो बेटा आपके फाउंडेशन में होंगी, तो आंसर क्यों नहीं आ रहे थे? फाउंडेशन में इससे पहले चैप्टर नहीं था, नए सिलेबस में इंट्रोड्यूस हुआ था बेसिक्स ऑफ the law, वहां पर ये सारी बातें थी। लायक हो थी या नहीं थी?
5 नंबर का था, नंबर की बात थोड़ी ना हो रही, सिलेबस में था वो बात हो रही है, 5 नंबर का था। ऐसे बेटा अगर सारे चैप्टर 5-5 नंबर के होंगे फिर सर सारी 5-5 के छोड़ दो सारे नालायक। हाँ जी चलो कोई नहीं, एनीवेज आगे से कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए बेटा, ये पॉइंट्स आपके बेसिक्स हमेशा क्लियर होने चाहिए, चाहे आप कोई भी कानून पढ़ो। और बेटा हमारे देश में कानून बनाने की पावर पार्लियामेंट है। अगर कोई पूछे ये कैसे डिसाइड हुआ, कहां लिखा है, कहां लिखा है पार्लियामेंट कानून बनाएगी, किधर लिखा है? कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है? लिखा होगा, देखना आपके पास एक हैंडआउट है, क्या वहां लिखा है? सबसे पहला पेज ही पढ़ना, सबसे पहले पेज पे कुछ बात लिखी होगी उसको पढ़ना, पढ़ो पढ़ो उस पूरे पेज को, पेज नंबर 1 खुद से रीड करो। बेटा कोई भी लाइव स्टूडेंट है, आपके पास ये हैंडआउट Telegram के थ्रू आ जाएगा। ये हैंडआउट पेपर के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए आपके बुक्स के साथ नहीं भेजा गया, आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ जी, बनी कुछ बात? अरे कुछ लिखा है क्या कॉन्स्टिट्यूशन में? तो बेटा ये कॉन्स्टिट्यूशन आ रहा है, जैसे जब भी आप कोई एक्ट पढ़ते हो बेटा, एक्ट में तो होते हैं सेक्शंस, तो एक्ट को अलग अलग पैराग्राफ में डिवाइड कर दिया जाता है, हर पैराग्राफ को सेक्शन नंबर दे दिया जाता है। लाइकवाइज आपका कॉन्स्टिट्यूशन भी अलग अलग पैराग्राफ्स में डिवाइडेड है, बस कॉन्स्टिट्यूशन में हम सेक्शन ना बोलकर उसको क्या बोल देते हैं, आर्टिकल। तो बेटा संविधान को थोड़ा सा ज्यादा रिस्पेक्ट देने के लिए वहां पर हम सेक्शन ना बोलकर आर्टिकल बोलते हैं। तो बेटा हमारे संविधान का एक आर्टिकल 245 है, और अगर हम आर्टिकल 245 पढ़े तो ये हमें सिखाता है कि हमारे संविधान ने कानून बनाने की पावर किसको दी है। तो अगर हम इसको रीड करें तो बड़ा आर्टिकल 245 का यहां पर एक क्लॉज 1 आ रहा है, ये आपको समझा रहा है subject to the provisions of this constitution parliament may make laws for the whole or any part of the territory of India. तो बेटा अगर इंडिया के लिए कोई भी कानून बनाने की बात आएगी तो कानून बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास। पर बेटा एक और इंटरेस्टिंग बात, इस आर्टिकल ने कानून बनाने की पावर सिर्फ पार्लियामेंट के लिए रिजर्व रखी है या और किसी को भी दे दी? मतलब अगर कोई पूछे कानून कौन बना सकता है हमारे देश में, तो सिर्फ पार्लियामेंट बना सकती है, कोई और भी बना सकता है? बेटा कोई और भी बना सकता है, क्योंकि पार्लियामेंट के साथ साथ कानून बनाने की पावर किसको दे दी गई है? लेजिस्लेचर ऑफ अ स्टेट, मतलब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली। पर पार्लियामेंट जो कानून बनाएगी बेटा वो किसी स्टेट के लिए होगा या इंडिया के लिए होगा? पर जब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली कानून बनाएगी वो पूरे इंडिया के लिए होगा या उसके रिस्पेक्टिव स्टेट के लिए होगा? तो देखना बेटा नॉर्मली कहने में आ जाता है कि कानून बनाने की पावर सिर्फ पार्लियामेंट के पास है, पर क्या पार्लियामेंट के साथ साथ हर स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली अपने स्टेट्स के लिए अलग से कानून बना सकती हैं? बिल्कुल। Is this clear everyone? और बेटा सेंटर में पार्लियामेंट ने कानून बना दिया तो उसको चलाएगी कौन? Central government. Central government में कौन आएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन आएगा? Council of ministers plus president. Likewise state legislative assembly कानून बना तो देगी, पर बेटा कानून बनाने के बाद उसको चलाएगी कौन? State government. और स्टेट गवर्नमेंट में भी कौन आते होंगे?
Council of ministers. जैसे बेटा सेंटर में मिनिस्टर्स है, क्या स्टेट में भी मंत्री होते हैं? बिल्कुल। और बेटा उन कानूनों को इंटरप्रेट करने में कोई भी दिक्कत आ जाए तो आपकी हेल्प कौन करेगा? जुडिशरी। तो बेटा अगर आप पेज नंबर 4 पर आएंगे, यही तीनों बातें आपको देखने को मिलेंगी कि हमारे देश के लीगल स्ट्रक्चर में तीन ऑर्गन्स काम करते हैं। Legislative is the one that makes law, और सेंटर लेवल पर कानून बनाने की पावर है पार्लियामेंट के पास, स्टेट लेवल पर कानून बनाने की पावर है स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली के पास। दूसरा ऑर्गन आता है बेटा एग्जीक्यूटिव, जो कानून को इंप्लीमेंट करता है या एग्जीक्यूट करता है। सेंटर लेवल पर यह काम कौन करते हैं? President plus council of minister. और स्टेट लेवल पर कौन करते हैं? Governor plus council of ministers. And lastly बेटा कानून को इंटरप्रेट करने में दिक्कत आ जाए तो कौन है? जुडिशरी, जिसमें कौन आ जाते हैं? कोर्ट्स। सेंटर के लिए केस करना तो कौन से कोर्ट में जाना है, और स्टेट के अगेंस्ट केस करना तो कौन से कोर्ट में जाना है? ऐसा कोई भी कानून नहीं है नालायकों। हमारे देश में कोर्ट्स सेंटर और स्टेट्स के अलग अलग नहीं है, ध्यान रखना, अलग अलग नहीं है। कोर्ट्स हमारे देश का जो जुडिशरी सिस्टम है वो अलग अलग डिवाइड नहीं किया गया कि सेंटर का केस वहां होगा, स्टेट का केस यहां होगा, नहीं। जुडिशरी एक सिंपल स्ट्रक्चर से चलती है। टॉप नॉच आता है सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, उसके नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स वगैरह आपके आ जाते हैं, वो सब कॉमन है, मतलब वो हमारे सरकार के हिसाब से बाइफर्केटेड नहीं है। I hope this point is clear to everyone. अरे बनी कुछ बात, अरे बस क्लास खत्म होने वाली है तो अब तो थोड़ी सी एनर्जी दिखा दो, अब तो खुशी हो रही होगी। Yes sir. तो फाइनली सॉरी, संविधान ने बेटा आर्टिकल 245 के हिसाब से कानून बनाने की पावर किसको दी है? एक तो पार्लियामेंट को और दूसरा स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। पार्लियामेंट में बेटा मैं क्या कह सकता हूं कि आजकल मोदी जी की चलती है, क्या हम कह सकते हैं? काइंड ऑफ, क्योंकि मेजोरिटी उनकी है, चलो मान लेते हैं। मतलब अगर पूरे इंडिया के लिए कोई कानून बनाना हो तो क्या बेटा मोदी जी और उनके मंत्री वो कानून पार्लियामेंट के थ्रू बनवाएंगे? यस। और बेटा अगर किसी स्टेट के लिए कानून बनवाना हो तो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। फॉर एग्जांपल अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी में बेटा कानून कौन बनवाएंगे? योगी जी। योगी जी और उनके मंत्री एक बिल लाएंगे, स्टेट से पास करवाएंगे, फिर वो एक्ट बनेगा और स्टेट में वो कानून लागू होगा। तो बेटा अगर हम बात करें सेंटर की, तो अभी हमारे देश का एक बजट आया। बजट बेटा किसी स्टेट का अलग था या निर्मला सीतारमन जी पूरे इंडिया के लिए एक ही लेकर के आई? एक ही लेकर के आई। तो बेटा जब हमने बजट की बात करी, बजट को हम नाम देते हैं फाइनेंस बिल। और बेटा जो बजट उन्होंने फाइनेंस बिल वो फाइनल हो गया, वो एक्ट बनेगा। अरे फाइनेंस बिल क्या एक्ट बनेगा? और बेटा बिल से एक्ट बनने में भी क्या उसमें कुछ चेंजेस हो सकते हैं? और अब की बार हुए हैं। जब आप टेक्स्ट पढ़ोगे आप सीखोगे कि उन्होंने जब 23 जुलाई को जब बजट स्पीच में बोला था उसमें कुछ बातों में बदलाव किए हैं। जैसे अगर आपने इंडेक्सेशन कितने बच्चों ने थोड़ा बहुत फॉलो किया था, उन्होंने उस चीज को फिर से रेक्टिफाई कर दिया। उन्होंने कहा आप दोनों चॉइसेस में दे रही हूं, तो वो सारी चीजें आप सीखोगे। That is bill से एक्ट बनने की जर्नी में चेंजेस आते हैं। But the point is Nirmala Sitharaman ji ने यहां पर ये जो कानून बनाया ये पूरे इंडिया का एक ही है, मतलब ये कानून पार्लियामेंट बना रही है और इसके थ्रू वो लगाती है हमारे देश के लोगों पर इनकम टैक्स। बेटा लगभग अगर हम बात करें मोटा मोटा स्लैब लैब सब बोलते हैं, नॉर्मली अगर आप अच्छा खासा कमाते हो तो आपको अपनी कमाई का लगभग कितना प्रतिशत टैक्स के फॉर्म में सरकार को देना पड़ता है? लगभग ध्यान रखना बेटा, लगभग 30%, ठीक। बाकी सब आप इनकम टैक्स में सीखोगे, स्लैब का सिस्टम एंड ऑल, पर अभी के लिए मान लेते हैं 30% आप अपनी कमाई सरकार को देते हो। तो निर्मला सीतारमन जी कह रहे हैं देखो भाई, अगर सीए बनने के बाद आप साल का 1 करोड़ रुपया छापते हो, मेरे को मोटा मोटा कितना रुपया टैक्स चाहिए, बस ज्यादा नहीं, 30 लाख मेरे को दे देना, 70 लाख आपका। प्रिजम्पशन के लिए, इजीनेस के लिए बात कर रहे हैं। 30 लाख उन्होंने टैक्स के तौर पर आपसे ले लिया, हम उनको 30 लाख रुपए टैक्स क्यों दें? टैक्स क्यों ले रही हैं वो, क्यों दें? क्या बेटा हम टैक्स पे करने को बाउंड है? नहीं करेंगे तो क्या होगा? हम लगाते रहो, नहीं करते कर लो, क्या करोगे? मैं तो नहीं दे रहा, तो क्या होगा? वो कह रही जी क्यों नहीं पे करोगे? आप कह रहे जी डेमोक्रेसी है, to the people, for the people, by the people, तो I am the people, I am not paying tax, democratic country, can we say so? नहीं, क्यों बेटा? इसी कंट्री में एक कानून है, कानून बनाया किसने? पार्लियामेंट ने। पार्लियामेंट को कानून बनाने की पावर मिली संविधान से। संविधान बनाने की अथॉरिटी किसने दी है? हम सब ने। तो हम सब ने उनको वो पावर दे रखी है कि वो कानून बनाकर हम पर टैक्स लगा सकती हैं, और अगर हम वो टैक्स पे ना करें और वो कानून का टैक्स ना पे करने के लिए आप पर फाइन लग सकता है, आपको जेल में डाला जा सकता है, तो क्या वो भी आपको ओबे करना पड़ेगा? तो आप ही ने एज अ डेमोक्रेटिक कंट्री अपने लिए डिसाइड किया हुआ है कि आप टैक्स पे करोगे, तो 30 लाख तो आपको पे करना है, because इससे देश का इंफ्रास्ट्रक्चर चलेगा। तो आपने कहा जी चलो ठीक है, जब संविधान ने पावर दी है, इन्होंने हम पर टैक्स लगाया, 30 लाख रुपए टैक्स ले लिया। आप बेटा दिल्ली में बैठे हो और इस केजरीवाल जी let suppose jail से बाहर आ गए, जेल में गए, आपको आइडिया होगा। जेल से बाहर आने के बाद let suppose UP का एग्जांपल ले लेते हैं, योगी जी का। कोई बच्चा यहां पर यूपी से आया हो या यूपी से बिलोंग करता हो? चलो काफी बच्चे हैं। बड़ा यूपी में योगी जी हैं, निर्मला सीतारमन जी ने एक बिल पास किया और आप पर 30% टैक्स लगाकर 30 लाख रुपए का टैक्स ले लिया। आपने वो 30 लाख का इनकम टैक्स पे किया, 70 लाख आपके पास थे, आपने सोचा चलो इससे मैं कुछ करूंगा, और पता चला अगले दिन यूपी में योगी जी भी एक बिल लिया, यूपी इनकम टैक्स एक्ट 2024, और उन्होंने यूपी की स्टेट लेजिस्लेटिव से ये कानून पास करा दिया, और वो कह रहे नहीं ज्यादा नहीं, 30% मेरे को भी दे देना। इजीनेस के लिए अगर आपने 1 करोड़ कमाया था, 30 लाख आप सेंटर को दे देना, 30 लाख आप मुझे दे देना, बाकी बचा वो आपका। आप कह रहे हो जी खर्चा करेंगे, उस पर थोड़ा सा जीएसटी दे देना बस, वो बाकी बात है। पर वो कह रहे हैं जी मेरे को भी इनकम टैक्स चाहिए, क्या बेटा वो आप पर इनकम टैक्स लगा सकते हैं? क्यों? वो कह रहे हैं जी मेरा जो कानून है वो सिर्फ यूपी के लिए है, मैं दिल्ली हरियाणा इन लोगों को टारगेट नहीं कर रहा, पर यूपी के लोगों के लिए कानून बनाने की पावर संविधान ने मुझे दी है। आर्टिकल 245 में लिखा है।
कि पार्लियामेंट इंडिया के लिए कानून बनाएगी और स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली स्टेट के लिए। तो आपने निर्मला ताई को सेंटर के हिसाब से 30 लाख रुपए का टैक्स दिया था, तब योगी ताऊ को भी 30 लाख रुपए का टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है, क्या वैसा कर सकते हैं? बेटा आपने जितना सिर्फ आर्टिकल 245 पढ़ा, क्या वो ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। क्यों बेटा, संविधान ने कानून बनाने की पावर सेंटर को भी दे रखी है और सेंटर वाला पूरे इंडिया के लिए कानून बना रहा है, पर क्या स्टेट वाला स्टेट के लिए कानून बना सकता है? पर बेटा अगर हर टॉपिक पर सेंटर और स्टेट दोनों लोग कानून बनाने लग गए तो क्या देश की जनता के लिए आफत हो जाएगी? तो इसलिए बेटा संविधान ने अगला काम क्या किया, क्या हमें सेंटर और स्टेट की जो ये कानून बनाने की पावर है, इस पावर को डिवाइड करना पड़ेगा? ये सब आपने सीखा होगा। मतलब क्या हमें यह कहना पड़ेगा कि सेंटर इन टॉपिक्स पर आप कानून बना लेना और स्टेट इन टॉपिक्स पर आप, क्या ऐसा करना चाहिए? बड़ा ऐसा ही हमारे देश के संविधान ने किया। उन्होंने कहा पार्लियामेंट तेरे पास भी कानून बनाने की पावर है, स्टेट तेरे पास भी कानून बनाने की पावर है, पर पार्लियामेंट तो इन मुद्दों पर कानून बनाई हो और स्टेट तो इन टॉपिक्स पर कानून बनाई हो, और वो बात लिख दी इसी से अगले आर्टिकल में। तो अगर आप पेज नंबर 2 पर आ जाएंगे तो आपको एक आर्टिकल 246 देखने को मिल रहा है। इसको एक बार पढ़ते हैं, जैसे मैं पढ़ाऊं मेरे साथ साथ रीड करना। बेटा आर्टिकल 246 का क्लॉज 1 यहां पर आ रहा है, ये क्या कह रहा है? Notwithstanding anything in clause 2 and 3, Parliament has exclusive power to make laws with respect to any of the matters enumerated in list 1 in the 7th schedule. बेटा क्या कॉन्स्टिट्यूशन के एंड में काफी सारे स्केड्यूल्स थे, उसमें से एक स्केड्यूल आता है स्केड्यूल नंबर 7, उसमें आती है एक लिस्ट नंबर 1, जिस लिस्ट को हम एक और नाम क्या दे देते हैं, और बेटा जो भी मैटर्स यूनियन लिस्ट में लिखे हुए हैं उन मैटर्स पर कानून बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास। और बेटा इनकम टैक्स वाला मैटर आपके हिसाब से कहां लिखा होगा? यूनियन लिस्ट में। तो इसलिए उस पर कानून बनाने की पावर किसके पास है? निर्मला सीतारमन के पास। क्या योगी जी ऐसा कर पाएंगे? तो योगी जी नाराज हो गए, फिर मैं किस पे कानून बनाऊंगा, पावर तो दे दी, मैं कौन से मुद्दों पे कानून बनाऊं? तो बेटा अगर पार्लियामेंट यूनियन लिस्ट के मुद्दों पर कानून बनाती है तो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली कौन से मुद्दों पर कानून बनाएंगे जो कहां लिखे होंगे? State list. और वो बात लिखी है बेटा क्लॉज नंबर 3 में। क्या कहा इसने? Subject to clause 1 and 2, the legislature of any state has exclusive power to make laws for such state or any part thereof with respect to any of the matters enumerated in list 2 in the 7th schedule, that is state list. बड़ा बचपन में सीखा होगा। तो यूनियन लिस्ट के मैटर्स पर कानून कौन बनाएगी? पार्लियामेंट। और स्टेट लिस्ट के मैटर्स पर कानून कौन बनाएगी? स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। फॉर एग्जांपल जीएसटी वो एक अलग है। कोई एग्जाम्पल बेटा, इंडिया की पुलिस एक है या दिल्ली और हरियाणा की पुलिस अलग अलग है? अलग अलग क्यों है? अब बेटा आपका दिमाग चलना चाहिए। अलग अलग क्यों है? क्योंकि पुलिस से संबंधित कानून बनाने की बात यूनियन लिस्ट में लिखी होगी या स्टेट में, इसलिए बेटा हर स्टेट में आपकी पुलिस बदल जाती है, because वो मैटर लिखा ही कहां है? स्टेट लिस्ट में। बेटा दिल्ली में जुआ खेलना अलाउड है, पुलिस पकड़ कर ले जाएगी, पर गोवा में जाकर कसीनो में खेल सकते हो? क्यों? क्योंकि गैम्बलिंग ये मैटर यूनियन लिस्ट का है या स्टेट लिस्ट का है? स्टेट लिस्ट का। तो दिल्ली ने बैन कर रखा है, हरियाणा ने बैन कर रखा है, पर इंडिया में गोवा एंड सिक्किम, सिर्फ ये दो स्टेट ऐसे हैं उन्होंने गैम्बलिंग को लीगल कर रखा है, वहां आप खेल सकते हो, because ये वाली बात कहां लिखी हुई है आपकी स्टेट लिस्ट में। तो इसलिए आपको कोई भी कानून पढ़ने या समझने से पहले ये देखना चाहिए कि वो मैटर यूनियन लिस्ट का है या स्टेट का। अगर वो यूनियन का है तो कानून कौन बनाएगी? अरे आंसर आना चाहिए सबका, कानून कौन बनाएगा? पार्लियामेंट। और अगर वो स्टेट लिस्ट का मैटर है तो, और बेटा बचपन में आपने एक और बात सीखी होगी कि एक तीसरी लिस्ट भी होती है जिसको हम कहते हैं कॉन्करेंट लिस्ट। और कॉन्करेंट लिस्ट के मुद्दों पर कानून बनाने की पावर किसके पास है? दोनों के पास, parliament as well as state. और अगर दोनों ने ही बाई चांस कानून बना दिया और उनमें क्लैश आ गया, फिर किसका कानून आपके हिसाब से प्रिवेल करता होगा? पार्लियामेंट का कानून प्रिवेल करेगा। For example topics like marriage, divorce, वो सब बेटा आपके कॉन्करेंट लिस्ट में लिखे हुए हैं, वहां पर दोनों के पास पावर है कानून बनाने की। पढ़ लीजिए point number second, sorry state, वो तो छोड़ ही नहीं रहे। अरे बन रही है कुछ बात, अरे तुम्हारी बात बन रही है नहीं बन रही है? कोशिश में लगे रहो, चलो बन जाएगी, कोई नहीं। चलिए, तो अगर सारे डिस्कशन को समाप्त करें बेटा, आर्टिकल 245 ने कानून बनाने की power parliament as well as state legislative assembly को दी, पर 246 ने उनकी पावर्स को बाइफरकेट किया। उन्होंने कहा जी हम तीन लिस्ट बना रहे हैं और उन लिस्ट में जो जो मैटर्स होंगे उन पर बनेगा कानून। फॉर एग्जाम्पल पहली आई आपकी यूनियन लिस्ट। यूनियन लिस्ट में बेटा कानून बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास। स्टेट लिस्ट में स्टेट के पास, और कंकरेंट लिस्ट में दोनों के पास। तो बेटा इनकम टैक्स ये मैटर कहां पर लिखा होगा आपके हिसाब से? Union list. That is why income tax हमारे देश का एक ही है। पर बेटा अगर हम बात करते हैं गैम्बलिंग की, वो हर स्टेट का अलग अलग है, तो हर स्टेट का अलग गैम्बलिंग कानून आपको देखने को मिल जाता है, because वो स्टेट लिस्ट का मैटर है। Is clear everyone? बेटा इनकम टैक्स आपने अभी तक पढ़ा तो नहीं है, पर कितने बच्चों को ये बात पता है या कभी सुनी है कि हमारे देश में एग्रीकल्चर इनकम पर इनकम टैक्स नहीं लगता? सबको ही पता है, क्या बात है, चलो बढ़िया। तो बेटा जब आप इनकम टैक्स पढ़ोगे, इनकम टैक्स एक्ट में एक सेक्शन नंबर 10 आएगा जो आपको एग्जम्प्ट इनकम के बारे में बताता है। वहां पर यह बात लिखी हुई है कि एग्रीकल्चर इनकम पर हमारे देश में टैक्स नहीं लगता। बेटा क्या मोदी जी चाहें तो उस पर टैक्स लगा सकते हैं?
हाँ सरकार है, बिल लाएंगे, इनकम टैक्स एक्ट अमेंड करेंगे और लगा देंगे। बेटा वो चाह कर भी ऐसा कर ही नहीं सकते, नहीं कर सकते। मतलब आज अगर निर्मला सीतारमन जी चाहें, वो एग्रीकल्चर को इनकम टैक्स से टच कर ही नहीं सकती। शायद आप दिमाग लगा पा रहे हो ऐसा क्यों? मतलब वो चाह कर भी, मतलब उन्होंने इनकम टैक्स में जो एग्रीकल्चर इनकम को एग्जेम्प्ट किया है, उन्होंने कोई फेवर नहीं किया, उनके पास वो पावर ही नहीं है। क्यों नहीं है? चलो देख लेते हैं। तो बेटा पार्लियामेंट को कौन से मुद्दों पर कानून बनाने की पावर मिली है? Union list. Union list हमारे संविधान के एंड में कुछ स्केड्यूल्स आते हैं, कौन से स्केड्यूल में आती है? स्केड्यूल नंबर, चलो एक बार जाकर देखते हैं। ये छोटा सा हमारा संविधान है, आपके नोट्स में नहीं होगा, मैं स्क्रीन पर लगा रहा हूं, वहां देखिएगा। चलिए बेटा, तो अगर आप संविधान के बिल्कुल लास्ट में आएंगे बेटा, वहां पर आपको एक 7th schedule देखने को मिलेगा। ये जो 7th schedule है ये अपनी अथॉरिटी ड्रॉ कर रहा है आर्टिकल 246 से, जो जस्ट अभी आपने रीड किया। इसमें आती है लिस्ट नंबर 1 यूनियन लिस्ट। यहां पर आपको मैटर्स देखने को मिल रहे हैं जैसे कि डिफेंस, कि इंडिया की आर्मी एक है, ठीक, पुलिस की बात नहीं, आर्मी एक है, because वो मैटर आपका लिखा हुआ है यूनियन लिस्ट में। नेवल, मिलिट्री, एयर फोर्सेस आपको देखने को मिलेगा, ये सब बातें यहां पर आ रही है, एटॉमिक एनर्जी एंड ऑल। मैं सीधा लेकर के आता हूं आपको। तो बेटा यूनियन लिस्ट की अगर हम बात करें, यहां पर टोटल एंट्रीज आपकी आती हैं 97। तो लास्ट एंट्री नंबर यहां पर जो आपका आता है वो आता है 97। तो टोटल 97 एंट्रीज हैं। अगर इन 97 मुद्दों पर कानून बनाने की बातें आएंगी बेटा, इन पर कानून हमेशा कौन बनाएगी? अरे आंसर आना चाहिए, कौन बनाएगी? पार्लियामेंट। इन 97 में से बेटा एक एंट्री आपकी आ जाती है, let me just show you, entry number 82, पढ़ना एक बार। मतलब संविधान क्या कह रहा है कि देख पार्लियामेंट, यूनियन लिस्ट पे तू कानून बनाएगी और क्या तू इनकम पर टैक्स लगा सकती है, पर कौन सी इनकम को टच नहीं कर सकती, उस पर तू चाहकर भी टैक्स नहीं लगा सकती। तो बेटा क्या निर्मला जी या निर्मला सीतारमन जी चाहकर भी टैक्स लगा पाएंगी? The answer is no, क्योंकि ये उनकी अथॉरिटी में ही नहीं है। और बेटा अगर उन्होंने टैक्स लगा दिया तो, अगर मैं तो कानून बना दिया, कर लो क्या करोगे? पार्लियामेंट में बिल लाई, पार्लियामेंट से पास करा लिया, एक्ट बना दिया, क्या करोगे? एज अ सीए या एज अ लॉयर या लीगल एक्सपर्ट आप क्या ओपिनियन देंगे?
क्या बेटा आप सरकार को ही कटघरे में घसीट कर लेकर जा सकते हो? तो बेटा आप सरकार पे ही केस कर दोगे और आप कहोगे सरकार तूने जो ये कानून बनाया है ये कानून है एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल, हमारे संविधान के अगेंस्ट, और क्या वो कानून को फिर रद्द किया जाएगा? जो मैं समझाना चाह रहा हूं बस ये समझाना चाह रहा हूं बेटा, जिंदगी में आप जब भी कोई कानून पढ़ोगे क्या उस कानून को ब्लाइंडली फॉलो करना है या हम उस कानून को भी क्वेश्चन कर सकते हैं? तो बेटा क्वेश्चन कब कर सकते हैं? जब आपको यह पता हो कि कानून की अथॉरिटी फ्लो कहां से हो रही है। तो ध्यान रखना, अगर वो लगा देंगे तो हम सीधा केस फाइल करेंगे, कोई ना कोई जाकर के केस फाइल करेगा और सीधा जाकर के उस कानून को रद्द किया जाएगा, because it will be an anti constitutional law. अरे बनी कुछ बात? और बेटा ऐसा कई बार हुआ भी है, सरकार के बहुत सारे कानून हैं जिनको रद्द किया जाता है। कुछ एग्जाम्पल्स, फॉर एग्जाम्पल एक बार महाराष्ट्र में हुआ था। महाराष्ट्र में आपने नाम सुना होगा, बाला साहब ठाकरे जी हुआ करते थे, सुना कभी? सरकार मूवी भी उन पर बनी थी अमिताभ बच्चन की। तो बेटा बाला साहब ठाकरे हुआ करते थे, उनकी जब डेथ हुई थी तो उनकी डेथ पर महाराष्ट्र को बंद किया गया था। तो एक लड़की ने, मतलब आप ही के एज की लड़की होगी, उन्होंने सिर्फ अपने Social Media Facebook अकाउंट पर लिखा था कि हमारे देश में इतने सारे लीडर्स की डेथ होती है तो सिर्फ इन्हीं की डेथ पर महाराष्ट्र बंद क्यों? और बड़ा लीगली उन्हें उठाकर जेल में डाल दिया गया था, लीगली, क्योंकि हमारे देश में कानून था और उसमें लिखा था कि अगर आप Social Media प्लेटफॉर्म पर किसी को भी डिफेम करते हो आपको जेल हो सकती है। और उस कानून का नाम था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट, उसमें एक सेक्शन होता था, उस सेक्शन का इस्तेमाल करके उन लड़कियों को उठाकर जेल में डाल दिया गया। क्या बेटा ये ठीक लग रहा है? ठीक क्यों नहीं लग रहा? क्या अपनी बातों को एक्सप्रेस करना, क्या हमारा संविधान हमें कुछ अधिकार देता है? क्या उसमें कुछ फंडामेंटल राइट आते हैं? फंडामेंटल राइट टू स्पीक या स्पीच, तो उन्होंने क्या बेटा अपने सिर्फ उस फंडामेंटल राइट का ही इस्तेमाल किया था? बिल्कुल। तब बेटा 21 साल की दिल्ली यूनिवर्सिटी में उस समय एक स्टूडेंट पढ़ा करती थी, श्रेया सिंघल, उन्होंने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट केस किया कि आपने जो ये कानून इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट में लिखा है ये एकदम गलत है, ये हमारे फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट है। और बेटा तब सुप्रीम कोर्ट ने वो सेक्शन बाकायदा उस कानून से डिलीट करवाया था। तो इसलिए जो मैं समझाना चाह रहा हूं बस ये कि बेटा किसी भी कानून को ब्लाइंडली फॉलो करना आपके लिए मैंडेटरी नहीं होता, आप उस कानून की अथॉरिटी को भी क्वेश्चन कर सकते हो, प्रोवाइडेड आपको पता हो कि वो कानून कैसे फ्लो हुआ है और क्या वो तरीका सही था या नहीं। अरे are you getting my point? और बेटा अगर एग्रीकल्चर इनकम पर कोई स्टेट टैक्स लगाना चाहे क्या वो लगा सकता है? वो लगा सकता है, क्योंकि एग्रीकल्चर इनकम पर टैक्स लगाने की पावर कहां है? स्टेट लिस्ट में। तो जब लोग ये कहते हैं ना एग्रीकल्चर पर टैक्स ही नहीं है, वो गलत बोलते हैं, वो पूरी बात नहीं देखते। वो इसलिए नहीं है क्योंकि वो चाहकर भी सेंटर तो लगा नहीं सकती, पर कुछ कुछ स्टेट्स कई बार उस पर इंपोज कर देते हैं। तो बड़ा इस तरीके से आपकी स्टेट लिस्ट आ रही है। स्टेट लिस्ट में आपको 66 एंट्रीज देखने को मिलती हैं। तो इन 66 पॉइंट्स के ऊपर जब भी कानून बनाने की बात आएगी, कानून बनाएगी स्टेट। एंड फाइनली आ जाती है बेटा आपकी कॉन्करेंट लिस्ट। इसमें जितने भी मैटर्स लिखे हैं इन पर दोनों को कानून बनाने की पावर है। क्लैश के केस में पार्लियामेंट का कानून करेगा प्रिवेल। एंड यहां पर आपकी लास्ट एंट्री नंबर आ जाती है 47।
तो that is how our constitution works. तो भाई हमने दो आर्टिकल पढ़े, सारी बातों को रिपीट कर लेते हैं। तो पार्लियामेंट और स्टेट दोनों कानून बना सकते हैं, ये बात संविधान के कौन से आर्टिकल में लिखी है? 245। पर फिर 246 ने इनकी पावर्स को किया बाइफरकेट और कहा जी अगर आप दोनों ही हर मुद्दे पर कानून बनाने लगोगे तो बड़ी दिक्कत आ जाएगी, तो इसलिए पार्लियामेंट आप स्टेट सॉरी यूनियन लिस्ट के मैटर्स पर कानून बनाना, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली आप स्टेट लिस्ट पर, एंड फाइनली कॉन्करेंट लिस्ट। बस आपके लिए लास्ट सवाल, तो बड़ा योगी जी अभी भी अड़े हुए हैं। योगी जी कह रहे हैं मैं तो यूपी इनकम टैक्स लेकर के आऊंगा क्योंकि मेरे स्टेट को इस समय रेवेन्यू चाहिए, पैसे की कमी है, मेरे को टैक्स चाहिए, तो मैं तो लगा रहा हूं। हमने कहा जी कैसे लगा दोगे, एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है, केस हो जाएगा। वो कह रहे हैं एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। हमने कहा जी कैसे नहीं है? वो कह रहे जी देखो आर्टिकल 246 ने कहा है ना कि मैं सिर्फ स्टेट लिस्ट के मैटर्स पर कानून बनाऊंगा। हमने कहा हाँ। पर वो कह रहे हैं जी आर्टिकल 245 ने तो मुझे कहीं भी किसी भी मुद्दे पर कानून बनाने की पावर दे रखी है। मैं जो बात कह रहा हूं कुछ कुछ समझ में आ रही है? मतलब वो कह रहे हैं संविधान के ही दो आर्टिकल है। मैंने कहा जी योगी जी दो आर्टिकल संविधान के हैं। वो कह रहे हैं 246 कह रहा है कि मैं सिर्फ इन वाले मैटर्स पर कानून बना सकता हूं, पर 245 तो ऐसा कुछ बोल ही नहीं रहा। वो तो कह रहा है मैं कानून बना सकता हूं, तो मैं 246 का इस्तेमाल ना करके मैं सिर्फ 245 के हिसाब से यूपी इनकम टैक्स लगा दूंगा। क्या उनकी बात ठीक है? कितने बच्चों को लग रहा है गलत है, कितने को लग रहा है ठीक है, कितने को लग रहा है गलत तो है पर उनको गलत साबित कैसे करें ये थोड़ा समझ नहीं आ रहा। चलो साबित करेंगे नेक्स्ट क्लास में। Take care, bye bye. हाँ 10:30 बज गए। आदित्य don't worry, आप बस पढ़ाई करते जाओ, सबको मैं गाइड करूंगा। Live at home, Google Drive, जितने भी सब मेरे ही स्टूडेंट्स हैं, आप सबकी जिम्मेवारी मेरी है। बस जैसे जैसे पढ़ाऊँ आप पढ़ते जाना। एंड बेटा नेक्स्ट क्लास में please do carry the books. अगर आप बुक्स नहीं लाएंगे तो चैप्टर 1 का पीडीएफ मैं Telegram पर शेयर कर दूंगा, उसका प्रिंट आउट जरूर लेकर के आना, because अगली क्लास से मैं बुक का इस्तेमाल करना स्टार्ट करना होगा। तो do carry the book with you. Books यहाँ पर आ चुकी हैं, तो अगर आप कलेक्ट करना चाहेंगे आपको बुक्स मिल जाएंगी। अगर आपके पास बुक्स अभी नहीं है, अगर आपने बैच के लिए एनरोलमेंट नहीं किया तो आपको बुक्स वो नहीं प्रोवाइड करेंगे। उस केस में आप पीडीएफ से वो प्रिंट आउट जरूर निकलवा लेना ताकि क्लास समझने में आपको दिक्कत ना आए। कोई डाउट अगर आपका है तो मैं यहीं पे हूं, वरना guys do enjoy your break, क्योंकि 15 मिनट में फिर आपकी टैक्स की क्लास भी है। हाँ तो ज्यादा समय आपके पास नहीं है। किसी का कोई डाउट है तो I am here. Bye bye Girish.
हाँ एंड बेटा जिनका पेमेंट हो गया प्लीज आप बुक कलेक्ट कर भी लेना, ठीक, अभी आपको बुक मिल जाएंगी तो प्लीज आप अपनी बुक्स कलेक्ट कर लेना। चलिए लाइव स्टूडेंट्स, आपका कोई डाउट मेरी स्क्रीन पर नहीं है, इन केस कोई डाउट रह गया होगा तो आप नेक्स्ट क्लास में पूछ लेना। नेक्स्ट क्लास हमारी कल ही रहेगी, कल सुबह मिलते हैं आपसे। Take care, bye bye. Sorry.